एपिसोड की स्टार्टिंग एक वेडिंग के लोकेशन से हो रही थी, जहां पे काफी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और ये सब लोग एक बहुत ही बड़ी वेडिंग अटेंड करने के लिए आए थे। ये वेडिंग और किसी की नहीं बल्कि फैंगलैंग और जायोकी की थी। जायोकी यहाँ पे बहुत ही सुंदर सी ब्राइड बन के एंट्री लेती है, फैंगलैंग उसका वेट करता है। इनके बीच में पुराने सारे मूवमेंट्स को दिखाया जाता है कि सीजन फर्स्ट में इनकी मुलाकात कैसे हुई, आपस में झगड़े कैसे हुए, इन लोगों के बीच में प्यार कैसे हुआ और आखिरकार ये दोनों आज शादी वाले दिन पे एक साथ में है। इन दोनों की शादी हो जाती है, दोनों बहुत खुश थे। जायोकी के पास में उसका एक छोटा सा टॉर्टोइज भी था। फर्स्ट सीजन के अंदर हमने इसे कुबरी कहा था, लेकिन इसके अंदर इसका नाम चेंज कर दिया गया है, शाबू कर दिया गया है। तभी यहाँ पे एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी हो जाती है, पूरा वक्त रुक जाता है, सब कुछ फ्रीज हो जाता है और एकदम से ऐसा होता है कि जायोकी को उसके प्लेनेट के अंदर से वापस से बुला लिया गया है। जबकि फर्स्ट सीजन के अंदर ये एकदम चीजें क्लियर थी कि जायोकी को परमानेंट एग्जीक्यूटिव बना के अर्थ पे भेज दिया गया था, तो आखिर सेकंड सीजन में उसे क्यों ऊपर बुलाया गया, इसके पीछे भी कुछ रीजंस थे। और अब जायोकी पहुंच चुकी थी अपने कैपटाउन प्लेनेट के अंदर, जहां पे वो अपने एलियन फॉर्म के अंदर तो नहीं बट हाँ थोड़ी बहुत एलियन जैसी लग रही थी। साथ ही में शाबू भी था, जो कि आपस के अंदर ही बात करते हैं कि आखिर इन्होंने गलती क्या करी है, इनके साथ में कुछ तो गलत हुआ है और कहीं ना कहीं इनके प्लेनेट के जितने भी एलियंस है वो कहीं जायोकी की मेमोरी को इरेज ना कर दे या फिर कोई पनिशमेंट ना दे दे किसी ह्यूमन से शादी करने के चक्कर में। तो इसीलिए जायोकी अपनी सारी मेमोरी को इकट्ठी करके अपनी रिंग के अंदर डाल देती है। गाइस ये वही ज़फायर वाला रिंग था जिसके पीछे फर्स्ट सीजन के अंदर बहुत लफड़े हुए थे। खैर उस रिंग के अंदर जायोकी अपनी सारी मेमोरीज डाल देती है। अब यहाँ पे जितने भी एलियंस थे वो सारे मिलकर डिसाइड करते हैं कि जायोकी एक ह्यूमन के साथ में रह रही थी जिसके अंदर हार्मोनल काफी सारी पावर्स हैं, ऐसी पावर्स जिसके चक्कर में हमारे प्लेनेट को बहुत ज्यादा नुकसान हो चुका है और आगे भी हो सकता है अगर जायोकी ने यहाँ पे आके हमला कर दिया या फिर ह्यूमंस ने आके यहाँ पे हमला कर दिया तो हमें जायोकी को सही स्टेप लेने के लिए भेजना पड़ेगा। हम वापस से जायोकी को ही भेजेंगे, लेकिन इस बार उसे एज अ पनिशमेंट उसकी सारी मेमोरीज को इरेज करना पड़ेगा। इस चक्कर के अंदर अब जायोकी को लिटा दिया जाता है, उसकी सारी मेमोरीज इरेज कर दी जाती है और उसके दिमाग में ये डाल दिया जाता है कि फैंग लैंग अर्थ की लॉ के अकॉर्डिंग तुम्हारा पति है, लेकिन वो बहुत ही बुरा इंसान है, उसने तुम्हें बुली किया, जबरदस्ती शादी करी और अब तुम्हें उससे कुछ हार्मोन्स इकट्ठे करने हैं जो कि हमारे प्लेनेट के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। इसी के साथ में जायोकी के साथ में जो टॉर्टोइज रहता था यानी कि कुबरी, खैर उसका नाम अब शाबू है, उसे एक लड़की के अंदर बदल दिया गया था, यानी कि वो अब एक इंसानी फॉर्म के अंदर आ गई थी। अब जब जायोकी होश के अंदर आती है तो हमें जायोकी बिल्कुल बदली हुई लगती है, क्योंकि अब उसे फैंग लैंग और इंसानी दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता था कि आखिर वहाँ के लोग कैसे होते हैं, वो कितने अच्छे होते हैं या फिर उसके रिलेशंस किस किस के साथ में थे, उसे कुछ भी याद नहीं था। वो बस शाबू के इंसान बनने पे खुश हो रही थी। शाबू पूछती है कि अरे तुम्हारे हाथ में ये क्या चीज है, जहाँ पे जायोकी कहती है कि इंसानों का दिया हुआ कोई तो प्रोडक्ट होगा, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता, मुझे तो एक बहुत ही बड़ा असाइनमेंट दिया है कि मुझे पृथ्वी पे जाके अब फैंगलैंग नाम के आदमी से जो कि मेरा पति है उससे हार्मोन्स इकट्ठे करने हैं, बस मैं वो काम करूंगी और वापस आ जाऊंगी। शाबू और ये दोनों खुशी खुशी अपने स्पेसशिप के अंदर बैठ जाते हैं, लेकिन स्पेसशिप के अंदर थोड़ी बहुत गड़बड़ी हो जाती है, इनका स्पेसशिप किसी चीज से टकरा जाता है और ये दोनों ही बाहर की तरफ गिर जाते हैं। हालांकि दोनों को मर जाना चाहिए था स्पेसशिप में, फिर भी ये दोनों मरती नहीं है बल्कि स्पेस के अंदर ही उड़ती रहती है और दोनों ही अर्थ पे आ जाती है, बट अलग अलग हो जाती है। जिसके बाद अब हमें यहाँ पे फैंगलैंग दिखाया जाता है, बहुत ही स्मार्ट, बहुत ही हैंडसम हंग लड़का। वो इस वक्त अपनी कंपनी की किसी लॉन्च की तरफ जा ही रहा था। साथ ही में हमें डॉक्टर हान भी दिखाया जाता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद ये डॉक्टर हान बदल दिया गया है, जो कि फर्स्ट सीजन में थोड़ा सा अलग था, इस सीजन में मुझे थोड़ा सा अलग दिखाई दे रहा है। इधर से जायो की ऊपर से नीचे गिर रही थी, लेकिन तभी उसे याद आता है कि वो अर्थ पे आ गई है, उसके पास में तो पावर्स है, तो वो खुद की पावर्स का इस्तेमाल करती है और आराम से नीचे लैंड करने वाली थी, लेकिन तभी उसका गाउन जो कि था वो एक खंबे के अंदर अटक जाता है और जायोकी सीधा हवा में लटक रही थी। उसे नीचे एक आदमी दिखाई देता है। अब इस वक्त तक जायोकी को नहीं पता था कि यही फैंगलैंग है। सीधा जायोकी उसके ऊपर जाके गिरती है क्योंकि फैंगलैंग ने उसके बचने के लिए एक नीचे मैट्रेस बिछा दिया था। जैसे वो फैंगलैंग के ऊपर गिरती है तो फैंगलैंग के दिल की धड़कनें काफी तेज हो जाती है, उसे थोड़ा सा अट्रैक्शन होता है और उसमें से निकलने वाले हार्मोन्स जायोकी की रिंग के अंदर कलेक्ट हो जाते हैं। एकदम से फैंगलैंग होश में आता है, लड़की को हटाता है, जायोकी भी हट जाती है। तभी यहाँ पे मिस्टर हान को लगता है कि इन दोनों का तो कोई मूवमेंट चल रहा है, तो वो सर का नाम यानी कि फैंगलैंग लेके कि आप आइए मैं आगे आगे चलता हूँ, वो चला जाता है। तो जायोकी को पता चलता है कि अच्छा इसका नाम फैंगलैंग है, यानी कि ये मेरा हस्बैंड है, मुझे इसे सारे हार्मोन्स कलेक्ट करने हैं। तो वो भी फैंगलैंग के पीछे पीछे चली जाती है, जहाँ पे हमें पता चलता है कि इस वक्त एक बहुत ही बड़ा प्रोडक्ट लॉन्च हुआ था जहाँ पे काफी सारी लड़कियां थी। फैंगलैंग इस वक्त काफी सारी लड़कियों का रोल मॉडल था और काफी सारी लड़कियां उसे चीयर करने के लिए यहाँ पे आई हुई थी। फैंगलैंग यहाँ पे अपना इंटरव्यू देता है, साथ ही में उसका इंटरव्यू में बस हमेशा यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप अकेले हैं, आप सिंगल हैं, आप अपने रिलेशनशिप स्टेटस के बारे में क्या कहना चाहेंगे। जहां पे इस वक्त फैंगलैंग कहता है कि वो सिंगल है, अभी तक उसका रिलेशनशिप स्टेटस बिल्कुल सिंगल ही रहेगा, आगे भी जाके उसे कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसे बस अपने काम में इंटरेस्ट है। ये सारी बातें जायो की सुनती है तो वो कहती है कि आखिर ये अपने रिलेशन से मुकर क्यों रहा है, इसकी तो मेरे साथ में शादी हो गई है, ये ऐसा क्यों बिहेव कर रहा है कि जैसे ये मुझे जानता ही नहीं है। अभी देखो अभी जाके मैं इसकी खैर लेती हूँ। वो जाके सीधी स्टेज पे माइक लेती है और सबके सामने बोल देती है कि ये मेरा हस्बैंड है, मैं इसकी वाइफ हूँ, हम दोनों एक रिलेशनशिप में है और ये झूठ बोल रहा है कि सिंगल है। जितनी देर में तो पीछे काफी सारी लड़कियां आ जाती है और सब चिल्ला चिल्ला के बोलती है कि हाँ फैंगलैंग तो मेरा हस्बैंड है, मैं इसकी वाइफ हूँ, ये वो बहुत सारा नाटक हो जाता है। फैंगलैंग वापस से अपने हाथ में माइक लेता है और कहता है कि हाँ मुझे पता है तुम मेरी बहुत अच्छी फैन हो, तुम आगे जाके और काम करना, हो सकता है तुम्हें मेरी कंपनी के अंदर मौका मिल जाए काम करने के लिए। और फिर ये इवेंट यहीं पे खत्म हो जाता है और जायो की सोच में पड़ जाती है कि आखिर फैंगलैंग ये क्या कह रहा है, सारे लोग कैसे भूल सकते हैं कि मैं इसकी वाइफ हूँ। तो फैंगलैंग को कहती है कि तुम ज्यादा बनने की कोशिश मत करो, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ, आखिर तुम ऐसे कैसे कर सकते हो। फैंगलैंग उसे पर्सनली भी कहता है कि कोई बात नहीं, तुम अच्छा करना, आगे जाके तुम्हारा फ्यूचर बहुत ब्राइट हो जाएगा। जिसके बाद सीन यहाँ पे फैंग की स्टेप मॉम के ऊपर शिफ्ट होता है। फर्स्ट सीजन के अंदर पूरे सीजन के अंदर उसकी स्टेप मॉम को बहुत ज्यादा बुरा दिखाया गया, लेकिन आखिरी एपिसोड के अंदर दिखाया गया कि वो कहीं ना कहीं थोड़ी सी चेंज हो गई थी। जहां पे हम देखते हैं कि फैंग की मॉम इस समय फैंगली से बात कर रही थी जो कि अब्रॉड के अंदर स्टडीज करने के लिए गया हुआ था। तो फैंगली की मॉम पूछती है कि तुम आखिर क्या करते हो, कभी कभार बात तो कर लिया करो। जहाँ पे फैंगली कहता है कि हाँ मॉम मैं थोड़ा सा बिजी था और अभी भी मुझे स्टडीज करने के लिए जाना है, ये देखो मेरा दोस्त है। और उसके बाद में पता चलता है कि फैंगली इस वक्त अपने किसी यूनिवर्सिटी में नहीं था, बल्कि वो तो एयरपोर्ट पे था और यहाँ से कहीं जा रहा था। ये तो ऑब्वियस ही बात है कि ये वापस से चाइना ही आ रहा था, ये जहाँ पर भी स्टडी करने के लिए गया था वहां से। इसी वक्त हम यहाँ पे शाबू को भी देखते हैं जो कि बेचारी सो रही थी, पता नहीं कहाँ जाके गिरी थी, मतलब एयरपोर्ट पे ही गिरी थी। तो दो पुलिस ऑफिसर आके उसे उठाते हैं। शाबू एकदम से अपने सिस्टम के अंदर चेक करती है कि ये लोग कौन है और उससे क्या पूछ रहे हैं। शाबू को पता चलता है सिस्टम से कि पुलिस ऑफिसर्स हैं जो कि आईडी प्रूफ मांग रहे हैं और अगर आईडी प्रूफ नहीं हुआ तो शाबू को उठा के जेल में डाल दिया जाएगा। शाबू फुल स्पीड से भागती है उन पुलिस ऑफिसर से। इधर हम देखते हैं कि फैंगली भी आगे की तरफ जा ही रहा था और उसे लगता है कि पुलिस वाले उसकी तरफ भाग रहे हैं, तो वो बैग छोड़ के वो भी भागता है फुल स्पीड से। ये दोनों एक जगह पे आके छुप जाते हैं जहाँ पे फैंगली को पता चलता है कि पुलिस वाले उसके पीछे नहीं बल्कि शाबू के पीछे लगे हुए हैं। तो फैंगली शाबू को छुपाने के लिए एक जगह पे छुप जाता है। अब शाबू फैंगली के इतने ज्यादा क्लोज थी और इतना ज्यादा वो भाग रही थी, उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इधर फैंगली चेक करने के लिए जाता है कि पुलिस वाले वापस आए कि नहीं आए, तो शाबू का टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ने के चक्कर में वो वापस से टॉर्टोइज फॉर्म के अंदर आ जाती है और गायब हो जाती है। यहाँ फैंगली टेंशन के अंदर आ जाता है कि अरे वो लड़की कहाँ गई, इतनी जल्दी कैसे भाग गई। उसे तो बस एक टॉर्टोइज मिलता है और इस चक्कर के अंदर वो शाबू के सर पे बहुत जोर जोर से मारने लगता है और शाबू कहती है कि अरे प्लीज मेरे सर पे मत मारो, मेरा पूरा सिस्टम मेरे सर के अंदर ही है, अगर ये क्रैश हो गया तो हम कभी वापस अपने प्लेनेट पे नहीं जा पाएंगे। जिसके बाद में सीन यहाँ जायोकी के ऊपर शिफ्ट होता है। इस वक्त वो फैंगलैंग के घर के बाहर खड़ी थी जहाँ पे वो कोड्स को प्रेस करती है, लेकिन यहाँ पे तो वो पासवर्ड एंटर ही नहीं होते। तो जायोकी कहती है कि इतनी जल्दी उसने अपना कोड भी बदल दिया, अब मैं घर के अंदर कैसे जाऊं। लेकिन जायोकी के पास में तो पावर्स थी, वो पावर से दरवाजे को खोल देती है और उसके बाद में पूरे घर को स्कैन करना शुरू करती है। उसे फैंगलैंग की पिक्चर्स मिलती है जिसके ऊपर वो कार्टून्स बना देती है। वो घर के अंदर आने के बाद सोचती है कि इसने मेरा नामो निशान मिटा दिया, मेरे घर में एक पिक्चर तक भी नहीं है, क्या मैं इस घर में रहती भी थी क्या। इसी वक्त अब यहाँ पे फैंगलैंग भी पहुंच चुका था डॉक्टर हान के साथ में। तो डॉक्टर हान यहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन साथ ही में वो डॉक्टर हान से ये भी पूछता है कि क्या मैं उस लड़की से मिला था, वो बहुत ज्यादा वियर्ड बिहेव कर रही थी। तो डॉक्टर हान कहते हैं कि हाँ आपको भी तो पता है कि आप भूल जाते हैं लड़कियों को, उन्हीं में से एक होगी ये भी। अब यहाँ पे जायोकी को पता चल गया था कि फैंगलैंग घर के अंदर आ गया है, इसी के कारण वो कर्टन्स के पीछे छुप जाती है। अब तक भी फैंगलैंग को पता नहीं चला था कि उसके घर के अंदर जायोकी घूम रही है और अब और अब फैंगलैंग के आसपास होते ही जायोकी को बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेग्रेंस आने लगते हैं ह्यूमन हार्मोन्स के, जिसे वो बिल्कुल कंट्रोल नहीं कर पाती और बार बार में अपनी नाक को बंद करने लगती है। इतनी ही देर में फैंगलैंग चेंज करता है और नहाने के लिए चला जाता है। अब यहाँ पे जायोकी का मन काफी ज्यादा डिस्ट्रैक्ट हो रहा था, वो फैंगलैंग के ह्यूमन हार्मोन से इतनी ज्यादा अट्रैक्टेड थी कि बार बार में उसके पीछे आने लगती है। बेचारे को नहाते हुए भी देख लेती है, वहां पे भी नहीं मानती है और उसके बाद में एकदम से फोकस होके आती है और वापस से सर्च करने लगती है कि कहीं ना कहीं उसे वो ह्यूमन हार्मोन मिल जाए जिसे कलेक्ट करके वो वापस से जा सके, लेकिन वो चीज अभी भी नहीं मिलती। फैंगलैंग वापस आ जाता है और सो जाता है। जायोकी बस उसके सोने का वेट ही कर रही थी। जैसे ही फैंगलैंग सोता है तो जायोकी उसके ऊपर आती है और अब उसकी बॉडी के अंदर चेक करने लगती है, लेकिन तब भी उसे नहीं मिलता और फैंगलैंग एकदम से ऐसे पलटता है कि जायोकी भी उसके पास ही आके सो जाती है। तब जायोकी को लगता है कि अब उसे कंट्रोल करना चाहिए, अगर उसने कंट्रोल नहीं किया तो बहुत बड़ी गड़बड़ हो जाएगी और फिर वो फैंगलैंग की पूरी बॉडी को चेक करने लगती है, लेकिन तब भी उसे कुछ नहीं मिलता। फिर जायोकी कहती है कि आज तो उसने वैसे ही बहुत ज्यादा मेहनत कर ली, तो चलो अब इसके पास में ही सो जाते हैं। जायोकी वैसे ही तो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट हो रखी थी। सुबह पता चलता है फैंगलैंग को कि एक लड़की उसके बिल्कुल पास में सो रही है, ऊपर से उसे टच भी कर रखा है। फैंगलैंग बेचारा कैसे तैसे करके उठता है और जायोकी को भी उठाता है कि तुम आखिर कौन हो, यहाँ क्या कर रही हो, मेरे घर में कैसे आई, मैं अभी के अभी पुलिस को बुलाता हूँ। जायोकी कहती है कि तुम पागल हो गए हो, मैं तुम्हारी वाइफ हूँ, मैं कभी भी घर के अंदर आ सकती हूँ, मुझे बस मेरा ह्यूमन हार्मोन वापस दे दो। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि तुम क्या बातें कर रही हो, तुम्हें क्या चाहिए, कौन से ह्यूमन हार्मोन, मैं अभी के अभी पुलिस वालों को बुलाता हूँ, वो तुम्हें यहाँ से लेके जाएंगे। जहाँ पे जायोकी कहती है कि पति पत्नी के मामलों के अंदर तुम पुलिस वालों को बुला के क्या करोगे, ये तो अपने आपस का मामला है, अपन दोनों सॉल्व कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं जाती हूँ। फैंगलैंग को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर ये लड़की बार बार में क्यों कह रही है कि ये दोनों पति पत्नी है। जिसके बाद में वो डॉक्टर हान को कहता है और कहता है कि मेरी पुरानी सारी मेमोरीज मुझे चेक करनी है कि आखिर इस लड़की का मेरे साथ में क्या रिलेशन है। जिसके बाद में हम जायोकी को देखते हैं जो कि फैंगलैंग की कंपनी के बाहर ही खड़ी थी और इसी वक्त उसे शाबू मिल जाती है। वो शाबू को देखती है और पहचान जाती है कि ओ माई गॉड, ये तो वापस से अपनी पुरानी फॉर्म के अंदर आ गई, इसका आखिर इंसानी फॉर्म के साथ में क्या हुआ। जहाँ पे शाबू बताती है कि उसका टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ गया था, इसी चक्कर के अंदर गड़बड़ हो गई। जहाँ पे अब शाबू जायोकी से पूछती है कि क्या तुम्हें ह्यूमन हार्मोन्स मिल गए। जहाँ पे जायोकी कहती है कि नहीं ना, मुझे अभी तक नहीं मिले, ऐसा लग रहा है कि फैंगलैंग जैसे मुझे जानता ही नहीं है, यहाँ पे काफी ज्यादा गड़बड़ हो रखी है, आखिर वो मुझे कैसे भुला सकता है, हमें आज की डेट पता करनी पड़ेगी। जब ये दोनों ही एक साथ में डेट वगैरह चेक करते हैं तब इन्हें पता चलता है कि ये तो गलती से 2018 के अंदर लैंड हो गए हैं और जायोकी फैंगलैंग से 2019 के अंदर मिली और उसके बाद में काफी टाइम तक उसके साथ में रही, यानी कि अगर 2019 आया ही नहीं तो फैंगलैंग आखिर जायोकी को जानेगा कैसे। इस चक्कर के अंदर इतनी सारी गड़बड़ हो रही है। लेकिन अब इन्हें ह्यूमन हार्मोन तो कलेक्ट करना ही था जो कि अभी तक डेवलप ही नहीं हुआ था। इसका मतलब है कि इन्हें यहाँ पे रहकर ये सारी चीजें करनी पड़ेगी। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगलैंग के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि डॉक्टर हान के साथ में अपने ऑफिस के अंदर आता है और उसके बाद में एक सीक्रेट डोर से एक ऐसे रूम के अंदर पहुंचता है जहाँ पे उसकी सारी मेमोरी स्टोर की गई थी। यहाँ पे फैंगलैंग को डॉक्टर हान सारी की सारी लड़कियों के बारे में बताता है जिनसे भी फैंगलैंग पिछले कुछ महीनों में या पिछले कुछ सालों में मिला हो, लेकिन फैंगलैंग और डॉक्टर हान को दोनों को ही जायोकी के बारे में कुछ भी नहीं पता था कि आखिर ये लड़की इन्हें कहाँ मिली थी या फिर इसका डेटा यहाँ पे क्यों नहीं है। फैंगलैंग कहता है कि वो लड़की बहुत फैमिलियर सी लग रही थी, ऐसा लग रहा था कि वो मुझे पहले से जानती है, तो फिर आखिर ये डेटा स्टोरेज में क्यों नहीं है। डॉक्टर हान का कहना था कि हो सकता है आप भूल गए हो। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि ये बात तो मुझे भी पता है कि मैं एक मानसून के आते ही यानी कि एक बारिश के गिरते ही सब कुछ भूल जाता हूँ, लेकिन आखिर इस लड़की के बारे में कुछ भी क्यों नहीं पता है। जिसके बाद में सीन वापस से जायोकी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। वो इस वक्त मिस चाय के ही रेस्टोरेंट में पहुंचती है जहाँ पे सीजन वन के अंदर हमने मिस चाय का एक बहुत ही शानदार वाला रोल देखा था कि कैसे मिस चाय ने जायोकी की बहुत हेल्प करी थी, लेकिन खैर वो 2018 के अंदर आई थी तो 2018 के अंदर मिस चाय तो उसे जानती ही नहीं थी। मिस चाय से वो आइस मंगवाती है और आइस के आते ही शाबू वापस से इंसान के अंदर बदल जाती है क्योंकि उसका टेम्परेचर ऊपर उठ गया था। अब शाबू और जायोकी दोनों ही मिलकर चेक करते हैं कि आखिर ये अब अपने प्लेनेट के अंदर कैसे सिग्नल्स भेज सकते हैं कि इन्होंने 2018 के अंदर जंप किया है और इन्हें 2019 के अंदर जाना है। तब इन्हें पता चलता है कि ये तो वहां पे जा ही नहीं सकते, अगर इनके पास में ह्यूमन हार्मोन्स होंगे तो ही ये अपने प्लेनेट के अंदर सिग्नल्स भेज सकते हैं। इसका मतलब है कि ये दोनों ही अटक गई हैं। तब ये याद करते हैं, तब ये दोनों सोचते हैं कि आखिर ह्यूमन हार्मोन्स को कैसे बनाया जाए। एकदम से शाबू देखती है कि जायोकी के रिंग के अंदर ऑलरेडी थोड़ा सा तो ह्यूमन हार्मोन पड़ा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं से तो ह्यूमन हार्मोन आया होगा। तब जायोकी कहती है कि हाँ ये हो सकता है, वो जब पहली बार फैंगलैंग से मिली थी तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर गिर गए थे और शायद उसी वक्त ही थोड़ा सा हार्मोन इकट्ठा हुआ होगा। जायोकी को समझ में आता है कि अगर वो लड़कों के पास जाएगी और वहां से उनमें से ह्यूमन हार्मोन इकट्ठा करेगी तो वो जल्द ही सारा का सारा हार्मोन इकट्ठा करके अपने प्लेनेट पे जा सकते हैं और उन्हें बोल सकते हैं कि यहाँ से उन्हें ले जाए। जायोकी अब यहाँ इस रेस्टोरेंट के अंदर बैठे हुए लड़कों के पास जाती है और उनके पास अपनी फिंगर को घुमाने की कोशिश करती है। उसे लगता है कि ये हार्मोन ऐसे ही आ जाएंगे, लेकिन पता चलता है कि कोई भी लड़का ना तो जायोकी से अट्रैक्ट हो रहा था और ना ही जायोकी उन लड़कों से अट्रैक्ट हो रही थी। तब वो देखती है कि टीवी पे चल रहे वीडियो से लड़के बड़े खुश हो रहे हैं, तो जायोकी वो डांस सीख जाती है और उसके बाद में रेस्टोरेंट के अंदर हर एक मेल यानी कि हर एक आदमी के सामने जाके डांस करने लगती है, उन्हें अट्रैक्ट करने लगती है, लेकिन किसी से भी वो हार्मोन इकट्ठा नहीं कर पाती और यहाँ से जाने लगती है। तभी मिस चाय इन दोनों को रोक लेती है और पैसे मांगती है। जायोकी के पास अब यहाँ की करेंसी तो थी नहीं, तो वो दो ज़फायर दे देती है, यानी कि दो नीलम, जिसकी अर्थ पे तो काफी ज्यादा रेट होनी चाहिए। लेकिन मिस चाय उन दोनों को पकड़ लेती है कि तुम दोनों ने मुझे पागल समझा है क्या, चलो अंदर जाके काम करो, और बेचारी दोनों को ही बर्तन धोने के ऊपर लगा देती है। अब ये दोनों ही सोचती है लड़कियां कि आखिर अब हम क्या करेंगे, हम हार्मोन्स को कैसे इकट्ठा करेंगे, क्या मुझे वापस से फैंगलैंग के पास में जाना पड़ेगा। और ये दोनों एकदम से टाइम ट्रेवल करके फैंगलैंग के पास चली जाती है, लेकिन जैसे ही गायब होती है तो ये चीज मिस चाय ने देख ली थी और बेचारी वहीं पे बेहोश होकर गिर जाती है। अभी दोनों चेक कर रहे थे कि आखिर फैंगलैंग कितनी देर में आता है। इतनी ही देर में फैंगलैंग यहाँ पे आ गया था, तो जायोकी आती है और उसके सामने डांस करने लगती है। उसे लगता है कि शायद डांस करने से उसके हार्मोन्स बढ़ जाएंगे और जायोकी उन सब चीजों को इकट्ठा कर लेगी। तो फैंगलैंग उसे उठा के दूर कर देता है कि तुम पागल हो गई हो क्या, पता नहीं क्या क्या करती रहती हो, कितनी अजीब लड़की हो। फैंगलैंग आगे बढ़ता है और उसी वक्त एक गाड़ी आने वाली थी जो कि उसे ऑलमोस्ट ठोकने ही वाली थी। तभी जायोकी पूरे टाइम को फ्रीज कर देती है और फैंगलैंग को पीछे हटा लेती है। फैंगलैंग जैसे ही जायोकी को गोद में गिरता है तभी काफी सारा हार्मोन जायोकी के फिंगर रिंग के अंदर इकट्ठा होने लगता है। यानी कि यही वो मोमेंट है जो ऐसे कोजी से मोमेंट है, प्यारे से मोमेंट है जहाँ पे इनके बीच में अट्रैक्शन बढ़ता है, उन्हीं मोमेंट से वो ह्यूमन हार्मोन्स को इकट्ठा कर पा रही थी। और इसी के साथ गाइस फर्स्ट एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलता है आप सभी लोगों से सेकंड एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien season two के फर्स्ट एपिसोड में हमने बहुत सारी चीजें देखी थी कि कैसे जायो की लौट आई है और इस बार भी उसका मिशन फैंगलैंग के आसपास ही रहना है, क्योंकि उसे ह्यूमन हार्मोन इकट्ठे करके अपने कैपटाउन प्लेनेट पे भेजने थे। लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे अब वो फैंगलैंग के आसपास आने की कोशिश कर रही थी, उसके नजदीक आने की कोशिश कर रही थी। इस बार तो उसने फैंगलैंग की जान भी बचाई थी और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेकंड की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जैसे ही जायोकी ने फैंगलैंग की जान बचाई तो फैंगलैंग का दिल काफी जोर से धड़कने लगा, उसे जायोकी के लिए कुछ फीलिंग्स आने लगी और इसी चक्कर के अंदर जायोकी के रिंग के अंदर काफी सारे हार्मोन्स इकट्ठा होने लगे। जायोकी को लगा कि फैंगलैंग कितना प्यारा है और अब तो वो उसे प्यार करने लगा। इसी के कारण जायोकी उसके नजदीक आने लगती है, काफी ज्यादा नजदीक की उसे छेड़ने लगती है, लेकिन फैंगलैंग उसे दूर कर देता है और उसके हाथों को ऊपर कर देता है क्योंकि जायोकी मानती ही नहीं है। फैंगलैंग जायोकी को कहता है कितनी बेशरम हो तुम, लेकिन जायोकी को इससे घंटा फर्क नहीं पड़ता कि वो क्या बेशरम है, क्योंकि फैंगलैंग के हार्मोन से उसे बहुत ज्यादा फ्रेग्रेंस महसूस होता है और वो काफी ज्यादा अट्रैक्ट होने लगती है। उसके बाद में फैंगलैंग कहता है कि मैं अभी के अभी पुलिस को कॉल करने वाला हूँ, वो तुम्हें आके यहाँ से ले जाएगी। लेकिन जायोकी कहती है कि ठीक है कर दो तो कॉल, उसमें क्या दिक्कत है। लेकिन जायोकी के पास में तो मैजिक था, इसी के कारण वो फैंगलैंग जैसे ही कॉल करता है तो उसके फोन को उठा के बहुत दूर फेंक देती है और फैंगलैंग को समझ नहीं आता कि आखिर जायोकी ने किया तो किया कैसे। वो फोन को टच भी करता है कि ये मजाक है क्या। फिर वो फोन को वापस से उठाता है और खुद के असिस्टेंट को कॉल करता है कि हाँ मेरे साथ में क्या क्या हो रहा है, यहाँ के सारे के सारे गार्ड्स को रिप्लेस कर दो। जिसके बाद में जायो की फुल स्पीड से शाबू को लेके यहाँ से भाग जाती है, लेकिन तभी शाबू बीच के अंदर रुक जाती है क्योंकि शाबू का टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ गया था। तब जाके शाबू कहती है कि मुझसे और नहीं भागा जाएगा, अगर मैं और ज्यादा भागी मेरा टेम्परेचर इंक्रीज हुआ तो मैं टॉर्टोइज में बदल जाऊंगी। यहाँ पे जायोकी को एक चीज समझ में आती है कि जब फैंगलैंग गिरने वाला था तो एकदम से उसका बॉडी टेम्परेचर बढ़ गया, उसे टेंशन होने लगी, उसकी बॉडी गर्म हो गई, इसी के कारण हो सकता है उसका हार्मोन रिलीज हुआ हो। तब शाबू फैंगलैंग की पूरी बॉडी को चेक करती है और उसके बारे में काफी सारी चीजों के बारे में पता करने की कोशिश करती है कि आखिर उसका बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है। जायोकी ने एक थ्योरी निकाली थी कि अगर वो फैंगलैंग को गर्म करेगी या फिर उसे ऐसी चीज करने के लिए उकसाएगी कि जिससे उसे डर लग रहा हो या दिल की धड़कन तेज हो जाएगी तो वो अपने हार्मोन्स को इकट्ठा कर पाएगी। इसके कारण अब ये फैंगलैंग के पास जाने के लिए दोनों ही भागते हैं, लेकिन अब ऑफिस वालों ने एक ऐसी सिस्टम लगा दिए थे कि अगर कहीं से भी जायोकी एंटर करे तो वो ऑफिस में आ ही ना पाए। इसी के कारण जायोकी ऑफिस में नहीं एंटर कर पाती। घर के भी सिस्टम्स को चेंज कर दिया गया था, इसी के कारण जायोकी घर में भी नहीं घुस पाती फैंगलैंग के। जिसके बाद जायोकी और शाबू दोनों ही बैठे थे और सोचने लग जाते कि आखिर अब ये क्या करे। शाबू को तभी एक आइडिया आता है कि क्यों ना ये फैंगलैंग के घर के आसपास में ही कोई घर ले ले। तभी इन्हें फैंगलैंग की बिल्डिंग के अंदर ही उसी के फ्लोर पे एक खाली मकान दिख जाता है, जिसकी सारी डिटेल्स लेके शाबू अब जायोकी के साथ में उसी घर की तरफ निकल जाते हैं। जायोकी का कहना था कि शाबू तुम कितने स्मार्ट हो, मेरी कितनी ज्यादा हेल्प करती हो। ये दोनों ही पहले तो अच्छी तरीके से तैयार होकर उस जगह पे पहुंचते हैं और जब इन्हें यहाँ पे कोई भी नहीं मिलता तो शाबू फटाफट से सिस्टम को हैक कर लेती है। जो फ्लोर खाली था उसके ओनर के बारे में सब कुछ पता लगा लेती है, साथ ही में ओनर की बेटी की फोटो चेंज करके वो जायोकी की पिक्चर लगा देती है। इसी वक्त यहाँ का रिसेप्शनिस्ट आ जाता है जो कि इन दोनों से पूछता है कि आप लोग कौन है। जहाँ पे शाबू बताती है कि ये वो लड़की है जिनकी माँ का यहाँ पे घर है, वो ओनर है, बाहर रहती है फॉरेन के अंदर और उनकी बेटी यहाँ पे रहने के लिए आई है। मैनेजर जब चेक करता है फ्लैट का नंबर वगैरह लेके तो वहाँ पे जायोकी की पिक्चर निकलती है, तो इस आदमी को बिल्कुल भी शक नहीं होता और ऊपर से वो चाबियां और देता है। शाबू और जायोकी दोनों इस घर में बड़ी खुशी खुशी एंटर करते हैं, जहाँ पे पूरा घर सजा धजा था, साफ सुथरा था। ये दोनों इस घर में आके बड़ी खुश हो जाती है कि क्या बात है, आज तो बहुत मजे आ गए, इन्हें तो अच्छा खासा घर मिल गया रहने के लिए, अब तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है। लेकिन इसी वक्त इन्हें लगता है कि कोई इंसान यहाँ पे एंट्री कर रहा है, यहाँ पे और कोई नहीं बल्कि एंट्री करने वाली मिस चाय होती है। तो ये दोनों ही डर के मारे यहाँ से भागने लगते हैं। तो मिस चाय इन दोनों को रोक देती है और एकदम से आके जायोकी के गले लग जाती है और कहती है कि ओ माय गॉड, मैं तो भूल ही गई थी कि मेरी जो लैंडलॉर्ड है उनकी एक बेटी भी है जो कि यहाँ पे आने वाली थी, तुम वही हो ना। तो जायोकी और शाबू दोनों सच बताते ही नहीं है बल्कि इसी झूठ को कंटिन्यू रहने देते हैं। इसी कारण मिस चाय उनका welcome करती है और अपने साथ में जितना भी खाना लेकर आई होती है वो इन दोनों को खिला देती है, क्योंकि उन्हें तो पता था कि मालकिन तो ये लोग हैं। तो वो उनको बहुत अच्छी तरीके से ट्रीट करती है और कहती है कि मुझे माफ करना, मैंने तुम्हें मेरे उस रेस्टोरेंट के अंदर तुमसे काम करवाया, मुझे नहीं पता था ना कि तुम लोग हो, मुझे पहले ही बता देते कि तुम इतनी अच्छी लड़कियां हो, इतने अच्छे तरीके से काम करती हो। अब जायोकी और शाबू को भी लगता है कि यहाँ पे अब रहना है तो पैसे तो कमाने पड़ेंगे। इसी के कारण वो मिस चाय से कहती है कि आप प्लीज हमें काम दे दीजिए, मैं आपकी डिलीवरी गर्ल बन जाऊंगी और शाबू आपकी अकाउंटेंट बन जाएगी, तो हम दोनों मिलकर आपकी हेल्प कराएंगे। मिस चाय भी खुश हो जाती है कि चलो लड़कियां तो बहुत समझदार हैं। ये लोग जब पेस्ट्रीज वगैरह खा रहे थे तो शाबू तो अपनी सारी पेस्ट्री खा गई। तभी यहाँ पे एकदम से जायोकी को याद आता है कि उसे तो फैंगलैंग से हार्मोन इकट्ठे करने हैं। इसी के कारण वो आधी खाई हुई पेस्ट्री को ही फैंगलैंग के पास ले जाती है और उसका डोरबेल बजा के कहती है कि देखो मैं तो तुम्हारी पड़ोसन हूँ, मैं तुम्हारे लिए ये पेस्ट्री लाई हूँ, तुम प्लीज ट्राई करो। लेकिन फैंगलैंग को कोई इंटरेस्ट नहीं था उसकी पेस्ट्री खाने में। जिसके बाद में अब जायो की वापस आके शाबू को कहती है कि यार वो तो मुझसे बात तक भी नहीं कर रहा, आखिर मैं उसके कैसे दिल की धड़कनें बढ़ाऊं। जहाँ पे शाबू कहती है कि मैंने इंसानों के बारे में research किया है, अगर उन्हें कभी भी डर लगता है तो उनकी हमेशा दिल की धड़कन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, हो सकता है इस चक्कर के अंदर हम उसके हार्मोन्स को कलेक्ट कर पाए। जिसके बाद में अब जो फैंगलैंग था वो जायोकी के बार बार आने से काफी ज्यादा परेशान हो रहा था। इसी के कारण उसने अपने असिस्टेंट हान को बोला था कि सबसे पहले तो चेक करो कि आखिर ये लड़की है कौन। यहाँ पे अब जायोगी का सारा का सारा डेटा उस फ्लैट में रहने वाले ओनर की बेटी का बन गया था। तो जो मिस्टर हान था वो सब कुछ जायोकी की डिटेल बता देता है कि उसके पेरेंट्स जो कि वो फॉरेन में रहते हैं, वो यहाँ पे अभी अभी आई है और आपकी ही नेबर है, तो इतनी ही उसकी डिटेल यहाँ पे मेंशन है। डॉक्टर हान कहीं ना कहीं फैंगलैंग को छेड़ने लगते हैं कि क्या आप उसे पसंद करने लग गए हैं क्या, जहाँ पे फैंगलैंग उसे डांट के भगा देता है कि फालतू की बातें मत किया करो। इस रात जब फैंगलैंग अपने फ्लैट पे आता है तो एकदम से यहाँ की लाइट्स काफी ज्यादा ब्लिंक करने लग जाती है और सारी की सारी लाइट बंद हो जाती है। सच में फैंगलैंग डर गया था और अपनी टॉर्च की रोशनी जला के सीधा लिफ्ट तक आता है, जहाँ पे उसे लगता है कि कोई स्वॉर्ड लेके खड़ा है। तब जाके उसे पता चलता है कि ये तो जायोकी और उसकी फ्रेंड है जो कि यहाँ पे नौटंकियां कर रही है। दोनों ही भूत बन के आई थी और फैंगलैंग को डराने की कोशिश करती है, लेकिन फैंगलैंग जब समझ गया कि ये तो इंसान है तो वो बिल्कुल नहीं डरता और यहाँ से चला जाता है। जायोकी और शाबू के गाइस एक्सप्रेशन इतने प्यारे लगते हैं, मतलब हर चीज के अंदर हर स्टेप के अंदर आप देख लीजिए, मतलब इतने गजब के एक्सप्रेशन उन्होंने इस पूरी सीरीज के अंदर दिए हैं कि बस दोनों की दोनों कहती है कि अब यहाँ पे तो काम नहीं बना, इसका मतलब चलो अब ऑफिस चलो। दोनों ही तैयार होकर ऑफिस पहुंच जाती है, लेकिन फैंगलैंग के रूम में जाने से पहले इन्हें कोई रोक लेता है और इनकी पिक्चर्स क्लिक करने लगता है। इतनी देर में फैंगलैंग यहाँ से चला जाता है। अब ये दोनों पीछा करते करते सीधा पार्किंग में आ जाती है, लेकिन तभी इनके सामने एक कार आके रुक जाती है तो ये फैंगलैंग तक पहुंच ही नहीं पाती। तभी जायो के पीछे खड़े होकर नौटंकी करने लगती है ताकि वो उसे डरा पाए और डराने के कारण उसके हार्मोन्स इकट्ठा कर पाए, लेकिन ऐसा नहीं हो पाता। जिसके बाद वो परेशान होकर अब मिस चाय के रेस्टोरेंट के अंदर चली जाती है, जहाँ पे शाबू और चाय दोनों बात जहाँ पे शाबू और जायो की बात कर ही रहे थे कि अब वो फैंगलैंग से कैसे बात करे। तभी मिस चाय बोलती है कि आहा आज तो बहुत ज्यादा मजा आ गया। ये दोनों पास आती है और मिस चाय से पूछती है कि क्यों ऐसा क्यों हुआ, तो मिस चाय इस चेयर के बारे में बताती है कि ये चेयर बहुत ज्यादा रिलैक्सिंग है, अगर इस पे बैठते हैं तो बहुत वार्म फील होता है, बहुत रिलैक्स फील होता है, अगर कोई भी इस पे बैठे तो काफी ज्यादा अच्छा फील करता है। तब जब जायो की इस पे बैठती है तो जायो को भी बहुत अच्छा लगता है। तो जायो की सोचती है कि शायद इस चेयर की मदद से फैंगलैंग कहीं ना कहीं मुझसे अट्रैक्ट होगा और शायद उसके हार्मोन रिलीज हो जाएंगे। इसी के कारण वो डिलीवरी गर्ल बन के काफी सारा खाना वाना लेके चेयर लेके सीधा फैंगलैंग के ऑफिस में पहुंच जाती है। मिस्टर हान यहाँ पे उसे कुछ रिपोर्ट देने के लिए आया था और जैसे ही वो कमरे से बाहर जाता है तभी एक ही सेकंड के अंदर जायो के कमरे के अंदर आ जाती है। तो पहले तो फैंगलैंग को बहुत गुस्सा आता है कि आखिर मिस्टर हान करता क्या रहता है, मेरे कमरे में कभी भी कोई भी घुस जाता है। तब जायो की आती है और उसे चेयर पे जबरदस्ती बिठा देती है। फैंगलैंग इतना दम लगाता है और सोचता भी रह जाता है कि आखिर इस लड़की में इतना कितना दम है, मैं उसे छूट ही नहीं पा रहा हूँ। जायो की बस उसे बिठा के हाथों से उसकी मसाज करने लगती है ताकि वो काफी ज्यादा रिलैक्स हो जाए। लेकिन फैंगलैंग था जो कि बहुत ज्यादा गुस्से के अंदर आ रखा था और वो कहता है यहाँ से जाओ, हटो मेरे ऊपर से। लेकिन गलती से जायो की उसके ऊपर ही गिर जाती है और फैंगलैंग के सामने होने से जायो की खुद का कंट्रोल खो देती है, क्योंकि उसके फ्रेग्रेंस से तो जायो की वैसे ही पागल होती थी, तो वो फैंगलैंग के शर्ट के अंदर ही हाथ डाल देती है। अब तो फैंगलैंग बहुत भड़क जाता है कि तुम करना क्या चाहती हो। इतनी देर में मिस्टर हान आ जाता है, जिसे लगता है कि शायद इन दोनों का कोई मूवमेंट चल रहा है, तो वो जाने लगता है। फैंगलैंग कहता है अभी अभी यहीं पे रुको और इस लड़की को यहाँ से लेके जाओ, जिसके बाद जायोकी को ना चाहते हुए भी बेचारी को जाना पड़ता है और उस चेयर को भी लेके जाना पड़ता है। जब ये बात मिस चाय को पता चलती है कि जायोकी मिस्टर फैंगलैंग को, यानी इतने बड़े आदमी को इस चेयर से इम्प्रेस करने की कोशिश कर रही है, तब वो कहती है कि तुम दोनों लड़कियां पागल हो, ऐसे कुछ भी नहीं होता है। लड़कों को अगर खुद से प्यार करवाना होता है तो उनको अपने प्यार में गिराना होता है, उन्हें काफी ज्यादा इंप्रेस करना होता है, उनका दिल जीतना होता है। जहाँ पे जायोकी मन ही मन सोचने लगती है कि आज से पहले, यानी कि जब वो पहले आई थी तो फैंगलैंग तो बहुत बुरा आदमी था, उसने जायोकी को पसंद किया, उससे शादी करी, उससे प्यार करता था, तो इस बार भी वो जरूर प्यार के अंदर गिर जाएगा, लेकिन उससे पहले उसे फैंगलैंग के बारे में कुछ जानना जरूरी होगा। घर आने के बाद में शाबू रात के अंदर फैंगलैंग के अकाउंट स्टेटमेंट को देख के ये पता करती है कि कल उन्होंने हॉट स्प्रिंग बुक कराया है, वो भी दो लोगों के लिए। जायो की काफी ज्यादा एनर्जी के साथ में प्रैक्टिस करने लगती है कि काश अगर वो कुछ अच्छी से प्रैक्टिस कर ले या फिर कुछ अच्छे से एक्टिविटी कर ले तो वो जरूर फैंगलैंग को इम्प्रेस कर सकती है। जिसके बाद में अब हॉट स्प्रिंग का पता लगते ही ये अगले दिन दोनों ही उस होटल के अंदर पहुंच जाते हैं जहाँ पे हॉट स्प्रिंग होता है। यहाँ पे काफी सारे अलग अलग तरीके के कपल्स आ रहे थे, तो शाबू और जायो की दोनों ही सोचते हैं कि जरूर फैंगलैंग किसी लड़की के साथ में आया होगा, ये तो उसने अच्छा नहीं किया, लेकिन खैर जो भी है जायोकी को क्या लेना देना कि फैंगलैंग के साथ में कौन है। ये दोनों ही जिसके बाद वीआईपी एरिया की तरफ जाने वाले थे, लेकिन वहाँ पे एक रोबोट था जो कि इन्हें अंदर जाने से मना करता है। अब शाबू वो तो खुद ही पूरी की पूरी कंप्यूटर सिस्टम है, तो उस रोबोट को वो वहीं पे रोक लेती है और जायोकी को अंदर जाने के लिए कहती है। जब जायोकी अंदर जाती है तो उसे लगता है क्या फैंगलैंग और भी लड़कियों के साथ यहाँ पे आता होगा, आखिर वो कितनी लड़कियों के साथ यहाँ पे आता होगा, उसका क्या कैरेक्टर है, लेकिन खैर मुझे क्या, मुझे तो उसके पास जाना है। इस समय फैंगलैंग की आंखों के ऊपर एक रिलैक्सिंग मास्क लगा हुआ था, तो वो कहता है कि लो आओ चलो मेरे हाथ वगैरह दबाओ। फैंगलैंग ने असल के अंदर ये सब कुछ अपने भाई फैंगली के लिए किया था और उसे लगा था कि फैंगली आया है। जायोकी को लगता है कि ये ऐसे ही किसी को भी हाथ दबाने के लिए कह देता है, खैर छोड़ो मुझे क्या। अब वो जैसे ही फैंगलैंग को टच करती है, उसके हाथ अगर दबाने लगती, मसाज करने लगती है, तो उसे तो बहुत अच्छा फील होता है, मानो कि उसे तो जन्नत मिल गई हो, और वो बहुत मजे से प्रेस करती रहती है। तो फैंगलैंग कहता है कि तुम्हारे हाथ का दम कहाँ गया आखिर, तुम इतनी कमजोर कैसे हो, थोड़ा जोर जोर से दबाओ ना। जिसके बाद जायोकी बहुत जोर से दबाती है और इतना जोर से दबाती है कि बेचारे फैंगलैंग की चीख निकल जाती है। फैंगलैंग से बचने के लिए जायोकी पानी के अंदर छुप जाती है, तो फैंगलैंग देखता रह जाता है कि आखिर गया कहाँ पे वो। इसी वक्त फैंगली की एंट्री होती है। फैंगली यहाँ पे शाबू को पहचान जाता है और उसको कहता है कि क्या तुम मुझे जानी क्या, हम दोनों उस दिन एयरपोर्ट पे मिले थे। शाबू उसे स्कैन करती है और उसे पता चलता है फ्यूचर सीईओ है, यानी कि इतने बड़े कंपनी का मालिक है और इसी के साथ में वो फॉरेन रिटर्न है और फैंगलैंग ने ही उसे बुलाया है। इस चक्कर के अंदर वो फैंगली को रोकने वाली थी कि कुछ भी करके वो फैंगली को अंदर नहीं जाने देना चाहती थी। इसी के कारण वो फैंगलैंग को कहती है कि हाँ हाँ मैं तुम्हें पहचान गई, मैं यहाँ से गेम खेलने के लिए जाने वाली हूँ, क्या तुम मेरे साथ चलोगे क्या? अब फैंगली क्या मना कर पाता, इसी के कारण वो शाबू के साथ में गेम खेलने के लिए चला जाता है। यहाँ पे अब हम फैंगलैंग और जायोकी को देखते हैं, जहाँ पे फैंगलैंग यहाँ से बाहर जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जायोकी से बार बार पकड़ लेती है और कहती है कि फ्यूचर के अंदर तुम वैसे ही मुझ पे फिसल जाओगे, वैसे ही तुम मुझे प्यार करोगे, लेकिन मैं इस बार तुम्हें ऑफर दे रही हूँ कि इस बार तुम मुझे थोड़ा पहले प्यार कर लो। उसके बाद वो जाके सीधा फैंगलैंग की बॉडी से चिपक जाती है और फैंगलैंग बस उसे धक्का देता रहता है।
इस भाग दौड़ के अंदर गलती से जायोकी के हाथ में फैंगलैंग का टॉवल आ जाता है और इसी वक्त फैंगली और शाबू दोनों भी यहाँ पे पहुंच जाते हैं। फैंगली को शर्म आ जाती है और वो शाबू के साथ यहाँ से चला जाता है और फैंगलैंग अब जायोकी के ऊपर बहुत गुस्सा करता है कि अगर इस बार तुम यहाँ से नहीं गई तो मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा, चली जाओ यहाँ से। यहाँ जायोकी बड़ी स्टाइल से उस टॉवेल को दुपट्टे के जैसे लगाते हुए वहां से बाहर चली जाती है और फैंगलैंग जब टॉवेल मांगता है तो जायोकी उसी टॉवेल को जमीन पे गिर के वहां से चली जाती है। अब यहाँ पे शाबू और जायोकी दोनों बैठ के सोचते हैं कि आखिर इन दोनों के बीच में है क्या, ये दोनों लड़के हैं फिर भी एक दूसरे से इतने अट्रैक्ट क्यों हो रखे हैं, क्या पता इनके अर्थ पे ऐसा ही होता होगा, लड़के लड़के एक दूसरे से प्यार करते होंगे, जो भी हो हम दोनों को क्या फर्क पड़ता है, इन दोनों ने तो एक साथ में रूम भी बुक कराया है। जिसके बाद हम फैंगली को देखते हैं जो कि यहाँ पे फैंगलैंग के ऊपर काफी ज्यादा बटर पॉलिश कर रहा था। वो उसे समझाने की कोशिश करता है कि वो उस फॉरेन कंट्री को छोड़ के आ गया है, असल के अंदर उसे कोई भी स्टडीज नहीं करनी है, ना ही उसे ये इतना बड़ा एम्पायर इतना बड़ा बिजनेस संभालना है, उसके अंदर एक आर्टिस्ट की सोल है और उसे बस यहीं पे रहना है। वो अपने भाई को मनाने की बहुत कोशिश करता है कि प्लीज मेरे यहाँ पे रहने का अरेंजमेंट कर दो और मॉम को बिल्कुल मत बताना कि मैं यहीं पे रह रहा हूँ। कहीं ना कहीं फैंगलैंग अपने भाई की बात मान जाता है और कहता है कि ठीक है मैं तुम्हारे यहाँ पे रहने के लिए सारे अरेंजमेंट्स कर दूंगा और तुम्हारी मॉम को भी नहीं बताऊंगा। फैंगली यहाँ पे खुश होकर अपने भाई को किस करने लगता है और ये सारी आवाजें बाहर से खड़े होके जायोकी और शाबू सुनते हैं तो उन्हें तो बहुत अजीब लगता है कि आखिर ये दोनों लड़के कर क्या रहे हैं आपस के अंदर, जबकि इन दोनों को ये नहीं पता था कि वो दोनों सगे भाई हैं और उनके प्यार करने का स्टाइल बहुत नॉर्मल है, ना कि ये दोनों लड़के कपल थे। जहाँ पे अब शाबू कहती है कि हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा, मैं जाके फैंगली को संभालती हूँ और तुम पीछे से जाके फैंगलैंग के साथ रहना, हमें इन दोनों को अलग तो करना ही पड़ेगा। अब ये लोग यहाँ पे लंच करने के लिए आए थे तो शाबू सीधा आती है फैंगली के पास में और उसे अपने साथ में दूर ले जाती है ताकि वो फैंगलैंग के साथ बैठ ही नहीं पाए। इतनी ही देर में जायोकी आती है चाय लेके और फैंगलैंग के सीधा पास में आ जाती है, लेकिन फैंगलैंग फिर वहां से उठ के चला जाता है। फैंगलैंग जिस वक्त जहाँ पे एक्सरसाइज कर रहा होता है जायोकी भी उसी जगह पहुंच जाती है और कहती है कि अरे वाह तुम तो बड़े फिट रहते हो, यही जरूर कारण होगा तुम्हारे इतने सिक्स पैक बनने का, क्योंकि तुम हर वक्त एक्सरसाइज करते रहते हो, चलो मैं भी तुम्हें कंपनी देती हूँ। जायोकी सीधा ट्रेडमिल पे चढ़ जाती है, लेकिन फैंगलैंग उससे बदला निकालने के लिए जायोकी की स्पीड काफी ज्यादा तेज करके वहां से चला जाता है। एक सीन में हम देखते हैं कि शाबू यहाँ पे गेम खेल रही थी और गेम गेम के अंदर वो फैंगली को हरा देती है, जिसके चक्कर में फैंगली को अपना एक सीक्रेट बताना पड़ता है, जहाँ पे फैंगली खुद के बारे में बताता है कि वो कैसे यहाँ से बाहर रहता था और उसे अपनी कंपनी वगैरह में कोई इंटरेस्ट नहीं है, बल्कि वो तो एक आर्टिस्ट है। यहाँ पे जायोकी आती है तो शाबू पूछती है कि क्या तुम्हें कोई सक्सेस मिली, क्या तुमने थोड़े हार्मोन कलेक्ट करे? तो जायोकी कहती है कि नहीं ना, कुछ भी नहीं हो पाया, वो तो मुझसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। तब शाबू कहती है तो फिर अब तुम क्या करोगी? जहाँ पे जायोकी कहती है कि अब बहुत हो गया, अब मुझे अपनी फाइनल पावर इस्तेमाल करनी ही पड़ेगी, मैजिकल पावर, लव वाली पावर, जिससे तो वो मुझसे जरूर बात करेगा। फैंगलैंग को यहाँ पे एक फ्लावर रूम दिखा था, इस कारण वो उस फ्लावर रूम के अंदर चला गया था। फैंगलैंग को फ्लावर्स बहुत ज्यादा पसंद थे, इसी के कारण वो हर फ्लावर के पास जाके उन्हें स्मेल करता है, उनके बारे में जानता है। जायोकी भी यहाँ पे छुप छुप के इधर उधर घूमने लगती है। जब फैंगलैंग उसे देखता है तो डांटता है कि अब बहुत हो गया है, तुम अब मेरा पीछा करना बंद करो, तुम हर जगह क्यों आ रही हो, तुम यहाँ से चली क्यों नहीं जाती हो, कितनी जिद्दी हो तुम। फैंगलैंग यहाँ से जैसे ही जाने लगता है तो जायोकी कहती है कि रुक जाओ अभी के अभी, और उसके बाद में अपना एक मैजिकल लव वाला गजब वाला पोशन इधर उधर बिखेरती है, मतलब कि एक बहुत ही गजब वाला मैजिक करती है, जिससे कि जितने भी फ्लावर्स थे मुरझाए हुए थे वो सारे ब्लूम करने लग जाते हैं, जितने भी पॉपकॉर्न थे वो सारे हवा में उड़ के इधर उधर गिरने लगते हैं, यानी कि माहौल बहुत सुंदर हो जाता है। और फैंगलैंग उसके बाद में पीछे देखता है तो एकदम से सारी चीजें बदली हुई दिखती है और वो जायोकी की तरफ आगे बढ़ता जाता है। जायोकी खुश हो जाती है कि अब तो फैंगलैंग उसके प्यार के चक्कर में पड़ गया। और इसी के साथ में गाइस ये सेकंड एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जायोकी ने बहुत ही गजब एक लव मैजिक किया था, जिसके चक्कर में सारे फूल खिल उठे थे, सारे पॉपकॉर्न्स ऊपर से गिरने लगे थे। साथ ही में जो फैंगलैंग था वो भी कहीं ना कहीं जायोकी की तरफ आगे बढ़ता जा रहा था और जायोकी को पूछता है क्या ये सब कुछ तुमने किया है? जायोकी कहती है कि हाँ बिल्कुल ये सब कुछ मैंने किया है। फैंगलैंग और आगे बढ़ता है और एकदम से जायोकी को पकड़ लेता है कि अब तुम्हारी हद पार हो चुकी है, अब अगर तुमने मेरे साथ कुछ भी किया या मुझे पीछा किया तो देख लेना बहुत बुरा होगा, तुम मुझे अब हरास करती जा रही हो, दूर रहो मुझसे। वो गिरती हुई जायोकी को भी बचा लेता है, लेकिन फिर भी जायोकी को धक्का मार के वहां से चला जाता है। जायोकी बेचारी सोच में पड़ जाती है कि आखिर ये किस तरह का इंसान है। यहाँ पे दूसरी तरफ शाबू भी दूसरी बार फैंगली को हरा देती है और फैंगली सोचता रह जाता है कि आखिर शाबू कैसी लड़की है, आखिर वो इस गेम में इतनी कितनी परफेक्ट है, कैसे जीतती जा रही है वो। जिसके बाद वो शाबू को कहता है ठीक है अब अपनी दूसरी विश मांगो। जहाँ पे शाबू को लगता है कि अगर उसे फैंगली को पटाना होगा और फैंगलैंग से दूर करना होगा तो वो फैंगली के लिए ऑफर रखती है कि तुम मेरे साथ डेटिंग करो। फैंगली एकदम से सोच में पड़ जाता है कि आखिर ये ऐसे कैसे हो सकता है, एकदम से वो उस लड़की को कैसे डेट कर सकता है जबकि उसे तो अपने करियर पे फोकस करना है, वो इस लड़की को जानता भी नहीं है। तो वो शाबू को मना कर देता है। शाबू यहाँ से जाने लगती है लेकिन गुस्से के अंदर वापस लौटती है, मैं इससे बदला तो जरूर लेके जाऊंगी। जब मैं टॉर्टोइस फॉर्म में थी तो इसने मेरी सीपीयू पे यानी कि मेरे सर में बहुत जोर जोर से मारी थी, मेरा पूरा सिस्टम हिल गया था। तो वो फैंगली को मारने आती है। फैंगली डर जाता है कि अरे मैंने इसे मना किया, ये तो वाइल्ड हो गई। तो वो शाबू को शांत करने के लिए बोलता है कि अगर हम एक दूसरे को नहीं जानते हैं तो यही तो सबसे अच्छा मौका हुआ डेटिंग करने का, तो चलो फिर आज से ये सब कुछ तय हुआ, हम दोनों डेटिंग करते हैं। लेकिन फैंगली असल के अंदर बहुत डरा हुआ था, उसकी फटी हुई थी कि आखिर वो शाबू को यानी कि अननोन लड़की को कैसे डेट करे। रात होने पे अब फैंगली अपने भाई यानी कि फैंगलैंग के कमरे के अंदर ही था और ये दोनों आपस में बात करते हैं, जहाँ पे फैंगलैंग बताता है कि कैसे उसने फैंगली के लिए सारे अरेंजमेंट्स कर लिए हैं और अब फैंगली कुछ टाइम तक छुपने के लिए वहीं पे रह सकता है। तो फैंगली बड़ा खुश हो जाता है और कहता है कि चलो आज तो हम दोनों साथ में ही सो जाते हैं, हम बचपन के अंदर भी तो साथ में ही सोया करते थे, आखिर प्रॉब्लम क्या है। फैंगलैंग पहले तो आंखें बंद करता है, उसके बाद में पलटता है और सीधा फैंगली को एक लात देता है, जिससे कि फैंगली सीधा पलंग से नीचे गिर जाता है। गाइस इनके छोटे छोटे से मूवमेंट बहुत ही ज्यादा प्यारे लगते हैं। उसके बाद में शाबू और जायो की दोनों ही बैठ के सोच रहे थे कि आखिर किस तरीके का इंसान है फैंगलैंग, पूरा इतना बड़ा मैजिक हो गया लेकिन फिर भी फैंगलैंग उसके जादू के अंदर नहीं आया। जायोकी को लगता है कि जरूर उसी के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम होगी, इसी के कारण जायोकी पूरा खुद को स्कैन करवाती है। तो शाबू कहती है तुम्हारा सिस्टम बिल्कुल ठीक है, लेकिन आखिर प्रॉब्लम क्या हो रही है, इतना बड़ा मैजिक कैसे फैंगलैंग पे नहीं हुआ। शाबू बताती है कि मैंने तो मेरा काम स्टार्ट कर दिया है, मैंने तो फैंगली को दूर करने का पूरा काम कर दिया, मैं उसकी गर्लफ्रेंड बन गई, वो मेरे साथ ही रहेगा। जहाँ पे जायो की भी मन ही मन सोचती है कि अब आखिर वो नेक्स्ट ऐसी क्या चीज करेगी जिससे कि फैंगलैंग बिल्कुल उसके प्यार के अंदर गिर जाए। जायो की और शाबू दोनों ही सोचते हैं कि अब इन्हें फैंगलैंग के बारे में काफी सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करनी पड़ेगी, तब जाके कहीं ना कहीं इनका काम बनेगा। इसके बाद में नेक्स्ट सीन सीधा फैंगलैंग के ऑफिस से दिखाया जाता है, जहाँ पे फैंगलैंग एक बहुत बड़े फ्रेग्रेंस कंपनी का मालिक था। तो इस बार इन्होंने एक नया फ्रेग्रेंस बनाया था। जो परफ्यूमर था उसने एक जो फ्रेग्रेंस बनाया था उसका नाम रेनी रैम्बो रखा था और ये चीज फैंगलैंग को बहुत पसंद आती है। मीटिंग के अंदर ये उस परफ्यूम को लॉन्च करने के बारे में सोचते हैं, एक बहुत बड़ी मीटिंग बिठाते हैं और उसके बाद में सबको अपना अपना काम दे दिया जाता है कि ये अब इनका इस साल का ब्रांड न्यू लॉन्च होगा जो कि सबसे बढ़िया और सबसे अच्छा होगा, तो इसकी सारी तैयारियां शुरू कर दो। लेकिन जैसे परफ्यूमर इस काम के ऊपर शुरुआत करता है, यानी कि सैंपल वगैरह बनाना शुरू करता है, तो एक आदमी उसे आके कहता है कि मेरे लिए तुम्हारे पास में बहुत अच्छा ऑफर है, कैसा हो अगर तुम हमारे साथ काम करो। गाइस अगर आप लोगों ने इसका सीजन वन देखा होगा तो आपको याद होगा ये आदमी कौन है। ये जो फैंगलैंग की सौतेली माँ है उसका भाई है, जो कि हमेशा से ही फैंगलैंग को बहुत बॉदर किया करता है। सीन वापस से जायोकी और शाबू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि यहाँ पे आपस में बात करते हैं। शाबू जायोकी को बताती है कि मैंने आदमियों के लिए काफी सारी चीजें सोच ली है, काफी सारे एक्टर्स के बारे में research किया है और इन सब चीजों से मुझे ये पता चला है कि तीन तरीके की चीजों से परेशान होते हैं। सबसे पहला कि बचपन उनका अच्छा नहीं जाता है, उनके बचपन के अंदर कोई तो ट्रेजेडी हो रखी होती है। सेकंड कि उन्हें किसी तरीके का तो डिजीज होता है। साथ ही में ये लोग बहुत ज्यादा चिड़चिड़े होते हैं, इनका जरूर कोई ना कोई असिस्टेंट या फिर कोई डॉक्टर इनके साथ रहता है या फिर कोई बेस्ट फ्रेंड साथ रहता है। जहाँ पे जायो की इन सारी चीजों की एक नोट लिस्ट बना लेती है, टास्क डायरी बना लेती है। वो कहती है कि सबसे पहले तो मुझे उसके बचपन के बारे में जानना होगा, साथ ही में उसकी डिजीज के बारे में जानना होगा, उसके दोस्त को तो हम अच्छी तरीके से जानते हैं। इसी के साथ में वो हमेशा अनहैप्पी रहता है, बहुत चिड़चिड़ा रहता है, लेकिन आखिर एक अनहैप्पी इंसान इतना हेल्दी कैसे रहता है। तब जायो की समझती है कि वो रोज एक्सरसाइज करता है, एक्सरसाइज करेगा तो उसका पसीना निकलेगा जिससे कि वो काफी ज्यादा हेल्दी बन जाएगा और अगर हेल्दी रहेगा तो वापस से एक्सरसाइज करेगा। ये एक साइकिल की तरह चलता है। जहाँ पे शाबू कहती है जायोकी को कि तुम कितने स्मार्ट हो जायोकी, तुम्हें सब कुछ पता है। और अब ये दोनों अपने नए मिशन की तरफ निकल जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कि इस बार फैंगलैंग अपनी थेरेपी लेने के लिए डॉक्टर के पास में आया था। गाइस असल के अंदर ये डॉक्टर हान था, लेकिन खैर अब पता नहीं नाम कैसे इनके एक्सचेंज हो गए। तो जो डॉक्टर थे वो यहाँ पे फैंगलैंग की थेरेपी लेते हैं और भी काफी सारी चीजें पूछते हैं कि तुम्हें कैसा फील हो रहा है, तुम क्या क्या करना चाह रहे हो, आजकल तुम्हारे साथ में क्या चल रहा है। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि सारी चीजें ठीक ही है, बस थोड़ी बहुत गड़बड़ है, बाकी ज्यादा कुछ प्रॉब्लम होती नहीं है, वर्कलोड काफी ज्यादा है। जहाँ पे डॉक्टर कह देता है कि जायोकी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। फैंगलैंग कहता है तुम्हें जायोकी के बारे में कैसे पता चला। जहाँ पे डॉक्टर बताता है कि तुम अगर नहीं बताओगे तो क्या पता नहीं चलेगा, जो तुम्हारा असिस्टेंट हान है ना उसने स्नैपचैट के ऊपर काफी सारी रील्स और काफी सारे पोस्ट डाले हैं, तो अगर तुम वहां जाके देखोगे तो तुम्हें पता चलेगा। यहीं से मुझे भी जायोकी के बारे में पता चला। जहाँ पे पहले तो फैंगलैंग बहुत गुस्सा करता है कि आज तो उसका असिस्टेंट गया काम से। साथ ही में डॉक्टर को भी कहता है कि जायोकी कुछ भी नहीं है, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है और ना ही मुझे उससे कोई फर्क पड़ता है, तुम बस मेरे लिए स्लीपिंग मेडिसिन लिख देना, बाकी सब कुछ चीजें मैं देख लूंगा। यहाँ पे जायोकी, शाबू और इसी के साथ में मिस चाय तीनों ही मिलके कोई वेब सीरीज वगैरह देख रहे थे, यानी कि चाइनीज ड्रामा देख रहे थे। तब इनको पता चलता है कि लड़कियां कितनी सुंदर है, ऊपर से ये लड़के कैसे प्यार के अंदर पागल हो जाते हैं, लेकिन जो फैंगलैंग है आखिर उसे प्यार होता क्यों नहीं है, वो कैसा इंसान है? कहती है कि तुमने खुद को देखा भी है क्या? तुम एक बार बुरा मत मानना, लेकिन जायो कि तुम कितने प्लेन कपड़े पहनती हो, कितने सादे कपड़े पहनती हो। लड़कों को अगर प्यार में फंसाना है तो उसके लिए तुम्हें अच्छे अच्छे कपड़े पहनने होंगे, सुंदर कपड़े, जैसे कि इन खूबसूरत लड़कियों ने पहन रखे हैं। जैसे ही मिस चाय यहाँ से जाती है तो शाबू ढूंढना शुरू करती है कि आखिर चाइना के अंदर अच्छे अच्छे कपड़े, अच्छे अच्छे कॉस्ट्यूम कौन से होते हैं। जिसके बाद सीन यहाँ फैंगलैंग के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि रात भर कंटिन्यूसली बैठ के काम ही कर रहा था, फाइल्स के ऊपर साइन कर रहा था। असिस्टेंट हान भी आते हैं चाय लेकर और कहते भी हैं कि सर आपको थोड़ा सा रेस्ट करना चाहिए, नहीं तो आप काफी ज्यादा परेशान हो जाएंगे। जहाँ पे पहले तो फैंगलैंग असिस्टेंट हान को कहता है कि काम काफी ज्यादा है, काम बहुत ज्यादा जरूरी है, मुझे ये सब कुछ करना ही है, टाइम लिमिट से पहले पहले करना है, बहुत सारी चीजें अचीव करनी है, तो काम तो करना ही पड़ेगा, रेस्ट का क्या है वो तो मैं बाद में भी कर लूंगा। लेकिन असिस्टेंट हान हमेशा से फैंगलैंग को इंप्रेस करने की काफी ज्यादा कोशिश किया करता था। तो फैंगलैंग कहता है कि अरे कोई दिक्कत नहीं है, मैं मेरा काम कर लूंगा, लेकिन सबसे पहले तो तुम ये बताओ कि तुमने डॉक्टर को कैसे बताया जायोकी के बारे में। तो असिस्टेंट हान एकदम से डर जाता है और कहता है कि नहीं नहीं मैंने तो कुछ नहीं बताया। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि सबसे पहले तो उसे अनइंस्टॉल करो, सारी चीजें हटाओ वहां से, आज के बाद अगर किसी को भी तुम्हारे थ्रू मेरे बारे में पता चला तो फिर देख लेना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगलैंग की स्टेप मॉम के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि अपने भाई से बातचीत कर रही थी। उसका भाई बताता है कि मैंने सारा काम कर लिया है, परफ्यूमर से बात कर ली है, उसने इन्हें धोखा देने के बारे में सोच लिया है। जहाँ पे फैंगलैंग की सौतेली माँ कहती है कि अब तो फैंगलैंग तुम्हारा काम पक्का खराब होके रहेगा। इसी के साथ में सीन यहाँ जायोकी के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि नेक्स्ट मॉर्निंग अब यहाँ पे सबसे बढ़िया बढ़िया कपड़े पहन के आती है, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि लड़कों को इंप्रेस करने के लिए किसी सुपर गर्ल के कपड़े पहनने की जरूरत नहीं थी। वो बहुत ही खतरनाक सी कॉस्ट्यूम पहन के आ जाती है, रेड कलर का विग लगाती है, इतनी ज्यादा स्किनी, इतनी ज्यादा पतली लड़की थी कि बहुत ही अजीब लग रही थी। खैर जो भी था वो ऑफिस के अंदर पहुंच जाती है। मिस चाय का कॉल आता है जायोकी को कि गलती से काम के चक्कर के अंदर वो इनके ऊपर स्लिप लगाना भूल गई कि कौन सा केक कौन से फ्लेवर का कौन से बॉक्स के अंदर है। जहाँ पे जायोकी कहती है कि कोई दिक्कत नहीं है, ये काम तो मैं आराम से कर लूंगी। जायोकी सारे बॉक्स को केवल स्मेल करके बता देती है कि इसके अंदर कौन से फ्लेवर का केक या फिर पेस्ट्री वगैरह रखी हुई है। ये सारी चीजें पीछे से फैंगलैंग और असिस्टेंट हान दोनों ही देख लेते हैं कि आखिर इसकी स्मेल के सेंसेस इतने अच्छे कैसे हैं। जायोकी पीछे मुड़ के देखती है तो उसे फैंगलैंग दिखता है, यानी कि उसे अपना टारगेट दिख जाता है और वो फैंगलैंग के पास में जाके नाचना गाना शुरू कर देती है, नौटंकी करनी शुरू कर देती है ताकि कहीं ना कहीं फैंगलैंग अट्रैक्ट होके उसके प्यार में गिर जाए और वो हार्मोन्स इकट्ठी कर पाए। अब तो फैंगलैंग बिल्कुल भाव नहीं देता, जिसके बाद जायोकी रोज कोई ना कोई नया कॉस्ट्यूम पहन के आती है, कभी वंडर वुमन बन के आती है, कभी कोई वॉरियर बन के आती है, लेकिन तब भी फैंगलैंग उसे बिल्कुल भाव नहीं देता। जायोकी अब कहीं ना कहीं परेशान हो गई थी और सोच में पड़ जाती है कि अब आखिर वो क्या करेगी। वो इस बार बस आखिरी कोशिश करेगी, अगर इस बार भी फैंगलैंग उसकी बातों में नहीं आया तो फिर वो सारी की सारी चीजें छोड़ देगी। जिसके बाद में शाबू भी कहती है कि चलो चलो तुम्हें तो करना पड़ेगा, तुम आखिरी कोशिश कर सकती हो। असिस्टेंट हान जो थे वो भागता भागता फैंगलैंग के पास आता है और बताता है कि एक बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई है, जो हमारा परफ्यूमर था उसने रिजाइन कर दिया है, एकदम से वो सिटी से बाहर चला गया है, उसने सब कुछ छोड़ दिया, उसका कोई कॉन्टेक्ट नहीं हो पा रहा। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो ये है कि जो हमारा कल लॉन्च होने वाला है सिर्फ और सिर्फ उसने वो परफ्यूम छोड़ा है, उसके अलावा ना कोई सैंपल पड़े हैं, ना ही उसके कोई इंग्रेडिएंट्स रखे हुए हैं, ना ही उसका कोई प्रोसेस रखा हुआ है। आखिर हम एंड टाइम पे ऐसा परफ्यूमर कहाँ से लाएंगे? फैंगलैंग भी टेंशन के अंदर आ जाता है कि शिट, कल की डेट में तो इनका लॉन्च है, इतनी बड़ी मीटिंग होने वाली है, प्रेस कॉन्फ्रेंस आने वाला है और वो जो परफ्यूम था वो शो स्टॉपर परफ्यूम था, इतनी सारी अरेंजमेंट्स चल रही है, सब कुछ एकदम खराब हो जाएगा। इसी वक्त यहाँ पे जायो की एंट्री करती है और वापस से नौटंकी करने लगती है, डांस वगैरह करने लगती है। तभी फैंगलैंग को याद आता है कि जायोकी के जो स्मेल सेंस थे वो काफी अच्छे थे, इसी के कारण वो जायोकी को अपने साथ लेके आता है और उस कमरे में लेके आता है जहाँ पे इनके परफ्यूम बनते थे। वो उसी परफ्यूम को जायोकी को देता है और चेक करने के लिए बताता है कि बताओ इसके अंदर क्या क्या मटेरियल डला हुआ है, कितने कितने फ्रेग्रेंस डले हुए हैं। जायोकी दो तीन मिनट तक उसे स्मेल करती रहती है। फिर फैंगलैंग को लगता है कि इससे नहीं हो पाएगा, ये नहीं कर पाएगी, इसमें काफी सारे फ्रेग्रेंस है। जिसके बाद में जायोकी दस तरह की चीजें लिख देती है और अपने हाथ से वापस से वही परफ्यूम वैसा का वैसा ही बना देती है, बल्कि उससे भी बेटर बनाती है ताकि वो लॉन्ग लास्टिंग चलता रहे। इस चीज को देख के फैंगलैंग और जो असिस्टेंट हान था दोनों के होश उड़ जाते हैं कि आखिर जायोकी ने इतने कम टाइम में इतने एक्यूरेट चीज कैसे कर ली, जबकि जायोकी के लिए तो ये बिल्कुल नॉर्मल चीज थी क्योंकि वो एक एलियन है तो उसके पास में इतनी तो सुपर पावर पहले से ही थी। नेक्स्ट डे अब फैंगलैंग का वही इवेंट लॉन्च होता है जहाँ पे उसने काफी सारी मॉडल्स बुला रखी थी, एक बहुत बड़ा रैंप वॉक था, साथ ही में कई सारे मीडिया वाले आ रखे थे जिनको ये सब कुछ कवर करना था। अब जो इसकी स्टेप मॉम का भाई था जो कि इस इवेंट को खराब करने के लिए आया था, उसने पहले से ही दो लोगों को बिठा रखा था जो कि फैंगलैंग से हमेशा गलत क्वेश्चन ही किया करते थे, वो भी पूरी मीडिया के सामने। लेकिन फैंगलैंग इस बार बड़े शांति से उनको जवाब देता है कि आखिर उसे कितना टाइम लगा इस परफ्यूम को बनाने में, उन्होंने कहाँ कहाँ से ये इंस्पिरेशन ली, इस परफ्यूम को बनाने के पीछे का मोटिवेशन क्या था। लेकिन तब भी रिपोर्टर्स नहीं रुकते और एक रिपोर्टर पूछ ही लेता है कि आपने तो सिर्फ मॉडल्स को परफ्यूम दिए हैं, सैंपल के लिए आपने कुछ भी नहीं रखा। यहाँ पे फैंगलैंग की मॉम का भाई बैठ के यही सोच रहा था कि अब तो फंसा ही फंसा फैंगलैंग, क्योंकि इसके पास तो सैंपल्स है ही नहीं। तभी यहाँ पे सैंपल्स की बहुत बड़ी बड़ी सी ट्रे आ जाती है और हर एक इंसान के पास सैंपल आ जाता है। हर कोई सूंघ के इसे बहुत खुश होता है कि फैंगलैंग ने बहुत अच्छा प्रोडक्ट बनाया है। यहाँ पे फैंगलैंग फिर डायलॉग भी मारता है कि लोग चाहे मुझे कितना ही गिराने की कोशिश करे लेकिन मैं कभी भी नहीं गिरूंगा, बल्कि मैं हमेशा आगे बढ़ता ही रहूंगा और चलता ही रहूंगा। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगली के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। फैंगली की मॉम उसे वीडियो कॉल करती है और कहती है कि बेटा तुम जल्दी से आ जाओ, सारे काम वाम खत्म करके उसके बाद ये सारी कंपनी तुम्हें संभालनी है, तुम्हें बस फैंगलैंग से इस कंपनी को छीनना है। जहाँ पे फैंगली कहता है मॉम आप हमेशा ऐसी फालतू की बातें क्यों करती रहती है, मुझे एक आर्टिस्ट बनना है, मुझे नहीं करना है काम वाम। और तभी यहाँ पे गलती से फैंगली की मॉम को पीछे चाइनीज स्वीपर दिख जाता है, तो वो कहती है कि तुम्हारे अमेरिका के अंदर चाइनीज स्वीपर कैसे आए। जहाँ पे फैंगली कहता है नहीं नहीं मॉम, वो तो आज कोई कॉस्ट्यूम का प्रोग्राम था इसलिए आए हैं, चलो मुझे क्लास के अंदर जल्दी से जाना है। और वो अपनी माँ का फोन रख देता है। इस बार तो ऑलमोस्ट वो पकड़ा ही जाने वाला था। इसी वक्त फैंगली की माँ के पास में भी फोन आता है कि फैंगलैंग इस बार बच गया, न जाने कैसे उसके पास में परफ्यूम के सैंपल आ गए। जिसके बाद हम देखते हैं कि फैंगलैंग को सच में फील हो रहा था कि इस बार तो उसके जो स्टॉक्स हैं वो काफी ज्यादा ऊंचे चले गए हैं, उनके जितने भी शेयर्स वगैरह थे उनके रेट्स बहुत अच्छे हो गए हैं, मार्केट में सेल भी काफी अच्छी तरीके से हो रही है। और इन सब के पीछे सिर्फ और सिर्फ जायो की ही थी, क्योंकि अगर एंड टाइम पे उसने परफ्यूम नहीं बनाया होता तो सारी चीजें गड़बड़ हो जाती। मिस्टर हान के कहने पे फैंगलैंग बात मान जाता है और कहता है कि ठीक है उसके लिए एक गिफ्ट भेज दो।
एक बहुत ही एक्सपेंसिव सा पर्स जायोकी के लिए फैंगलैंग भेजता है। हालांकि वो फैंगलैंग नहीं भेजता है, भेजता तो मिस्टर हान ही है, लेकिन यहाँ के सारे के सारे लोग बड़े खुश हो जाते हैं। शाबू और मिस चाय वो दोनों ही कहते हैं कि फैंगलैंग तो तुम पे फिदा हो गया है, वो जरूर तुमसे बातचीत करना चाहता है, वो जरूर तुम्हें गर्लफ्रेंड बनाना चाहता है, तभी तो तुम्हें इतना एक्सपेंसिव गिफ्ट भेजा। जबकि जायोकी को नहीं लग रहा था कि नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता, उसे इतना जल्दी कैसे प्यार होगा, कल तक तो वो गुस्सा कर रहा था और आज उसने मुझे इतना महंगा गिफ्ट भेजा, आखिर ये कैसे होगा। जायोकी खुद ही हार्मोन कलेक्ट करना चाहती थी, लेकिन जब उसे खुद को पता चलता है कि फैंगलैंग उसे पसंद करने लगा है तो जायोकी कहती है नहीं ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, मैं जाके खुद ही उससे पूछ लेती हूँ। इसी रात को फैंगलैंग यहाँ पे अपने इन्वेस्टर से मिलता है, साथ ही में अपने न्यू ब्रांड लॉन्च परफ्यूम को भी दिखाता है और साथ ही में उन्हें गिफ्ट भी करता है। ये सारे इन्वेस्टर्स कहते हैं कि फैंगलैंग तुमने बहुत कम उम्र के अंदर इतनी सारी चीजें कर ली एंड I hope कि आगे जाके भी तुम्हारी कंपनी बहुत अच्छा प्रोसीड करेगी और हम उसमें इन्वेस्टमेंट करते रहेंगे। खुशी खुशी के चक्कर में फैंगलैंग यहाँ पे काफी ज्यादा पी लेता है। इसी रात को जायो की फैंगलैंग से बात करने के लिए आती है कि आखिर तुम चाहते क्या हो, क्या तुम मुझे पसंद करते भी हो या नहीं करते हो। लेकिन जैसे जायो की यहाँ पे आती है तो पता चलता है कि फैंगलैंग ने इतनी ज्यादा पी ली है कि वो बिल्कुल होश में ही नहीं है, बिल्कुल भंड हो रखा है। मिस्टर हान उसे लेकर तो आते हैं लेकिन सीधा जायोकी के ऊपर छोड़ देते हैं और कहते हैं कि ये तुम्हारा नेबर है ना, तुम जाके छोड़ देना उसे। मिस्टर हान मन ही मन सोच रहे थे कि अगर ये दोनों ड्रिंक करके एक साथ रहेंगे तो क्या पता इनका कोई सीन स्टार्ट हो जाए, रिलेशनशिप में आ जाए। और बेचारी जायो की अब वो इस पिए हुए इंसान को तो बिल्कुल पसंद नहीं करती, ऊपर से अभी उसे हार्मोन्स की स्मेल भी नहीं आ रही थी, वो बहुत ज्यादा भड़क जाती है कि मिस्टर हान ने तो आज बिल्कुल अच्छा नहीं किया, इस पिए हुए को मेरे ऊपर छोड़ दिया। अब यहाँ पे फैंगलैंग की हालत काफी ज्यादा खराब थी, उसने इतनी ज्यादा पी रखी थी कि उसे कोई गाड़ी के अंदर तक भी नहीं बिठाता और अब वो अकेला ही कहता है कि मैं खुद चलाऊंगा मेरी कार। जायो की सोच ही रही थी कि आखिर वो इतने भारी इंसान को उठा के कैसे लेके जाएगी। जितनी देर में तो फैंगलैंग सीधा एक ट्रॉली के अंदर बैठ जाता है और कहता है कि ये मेरी कार है, तुम भी इसके अंदर बैठो और अब हम दोनों उड़ के यहाँ से जाएंगे। जायो की कहती है कि उड़ के कैसे जाएंगे अब तुम ये बताओ। तो फैंगलैंग कहता है प्लीज मुझे आज हवाओं के अंदर जाना है, आज मुझे चांद देखना है, प्लीज तुम मेरे साथ चलो, देखो मैं उड़ाऊंगा इसे। खैर फैंगलैंग तो नशे में था, लेकिन जायोकी के पास में तो पावर थी ना, उसने पूरी अर्थ को फ्रीज कर दिया। उसके बाद में इस ट्रॉली के ऊपर मैजिक करके अब ये दोनों ही सीधा आसमान की तरफ चले गए, जहाँ पे फैंगलैंग बहुत पास से इस चांद को देख पा रहा था और बड़ा खुश भी हो रहा था। फैंगलैंग कहता है इसका मतलब क्या है कि तुम एलियन हो? जहाँ पे जायोकी कहती है कि बिल्कुल हाँ, मैं मेरी केप टाउन प्लेनेट से एक एलियन हूँ। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि मैं इतना ज्यादा कमाऊंगा कि केप टाउन प्लेनेट तुम्हारे प्लेनेट के ऊपर भी मैं अपना बिजनेस करूंगा। जहाँ पे जायोकी कहती है कि तुम्हें क्या लगता है मैं अपने प्लेनेट पे तुम्हें करने दूंगी काम, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि अगर तुम अपने प्लेनेट की एलियन हो तो, तो फिर मैं इस प्लेनेट का सुपरमैन हूँ। देखो जरा, वो खुद के कोट को खुद के गले पे बांध देता है और उड़ने की कोशिश करता है। तो जायोकी उसे धक्का देती है कि अच्छा तुम्हें उड़ना आता है ना, जाओ जाओ जाके उड़ो जरा, कूदो यहाँ से। तो फैंगलैंग मना कर देता है कि नहीं नहीं मेरे विंग्स तो बचपन के अंदर ही कट गए थे। तो जायोकी एकदम से इमोशनल हो जाती है और पूछती है कि विंग्स कट गए बचपन में, क्या हुआ था तुम्हारे साथ? फैंगलैंग कहता है कि हाँ मेरे विंग्स तो मैंने बचपन में ही काट दिए थे, मेरे साथ कुछ भी अच्छा नहीं हुआ। जायोकी माहौल को ठीक करने के लिए कहती है ठीक है तो फिर आज से मैं तुम्हारी विंग्स बनती हूँ और मैं तुम्हारे साथ उड़ूंगी। जिसके बाद में फैंगलैंग कहता है अगर तुम मेरी विंग्स बनोगी तो मैं हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करके रखूंगा, और वो उसे हक कर लेता है। कैसे तैसे करके जायोकी फैंगलैंग को उसके घर पे लेकर आती है और उसे वहां सुला देती है और चद्दर उसके ऊपर फेंक के जाने लगती है। लेकिन फैंगलैंग उसका वहीं पे हाथ पकड़ लेता है और कहता है प्लीज आज मत छोड़ के जाओ, मेरे साथ रहो, थोड़ी देर रहो, मुझे बहुत ज्यादा डर लग रहा है और मुझे नींद भी नहीं आ रही है। जिसके बाद तो जायोकी को ना चाहते हुए भी फैंगलैंग के पास बैठना पड़ता है और उसे स्टोरी सुनाती रहती है और फिर वहां से जाने लगती है। तब भी फैंगलैंग उसे रोक लेता है कि जायो की प्लीज मत जाओ, मेरे पास ही रहो, यहीं पे रहो और कोई नई स्टोरी सुनाओ। जिसके बाद में जायो की उसे कहती है चलो ठीक है फिर मैं तुम्हें एक नई स्टोरी सुनाती हूँ। एक लड़की थी, एलियन लड़की। जायो की यहाँ पे खुद ही की स्टोरी बताती है कि एक लड़की जो कि अर्थ के ऊपर आई थी, एक गंदा सा लड़का, उसने उससे जबरदस्ती शादी कर ली, लेकिन उस लड़की को वापस ही उसकी प्लेनेट वाले ले गए और उसके सिस्टम अपडेट करके उसे वापस भेज दिया। तो जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि उस लड़के के साथ में कितना बुरा हुआ होगा, वो लड़का जरूर इसीलिए बुरा बना होगा क्योंकि वो लड़की उसे छोड़ के चली गई, जरूर वो उस लड़की से बहुत प्यार करता होगा, इसी चक्कर में वो काफी ज्यादा क्रूर और काफी ज्यादा गुस्से वाला बन गया होगा। जायो की सोच में पड़ जाती है कि हाँ जरूर ये बात तो सच है। जिसके बाद वो फैंगलैंग से पूछती है कि तुम इतने हमेशा गुस्से में क्यों रहते हो, हमेशा इतने खड़ूस क्यों रहते हो। फैंगलैंग बातों ही बातों में बताता है कि शायद ये भी तो हो सकता है कि वो उस लड़की के जाने से डरता हो, या फिर उसे ये डर हो कि वो लड़की अगर उसे हमेशा हमेशा के लिए छोड़ के चली जाए या उसकी डिसरिस्पेक्ट कर दे या मना कर दे कि वो उसे प्यार नहीं करती तब क्या होगा। जरूर ये लड़का इसी चीज से डरता होगा। जहाँ पे जायोकी को सब कुछ समझ में आने लगता है कि आखिर फैंगलैंग के मन के अंदर क्या चीजें हैं, क्या है जो कि उसे इतना गुस्से वाला बना के रखती है। जिसके बाद फैंगलैंग बहुत जोर जोर से रोने लग जाता है। उसे इस वक्त अपनी मम्मी की याद आ रही होती है। वो बताता है जायोकी को कि उसकी मम्मी की डेथ बचपन के अंदर ही हो गई थी, तब से वो अपनी मम्मी को बहुत ज्यादा याद करता है। वो बुक के अंदर से एक पिक्चर भी निकालता है और जायोकी को हाथ में दिखाता है। जायोकी भी देखती है कि ये उसकी मॉम की फोटो है, लेकिन जायोकी को नहीं पता था कि आखिर माँ का प्यार क्या होता है। वो कहती है कि मुझे नहीं पता, लेकिन ठीक है तुम मेरी गोदी में सर रख के रो सकते हो, तुम्हें जितना रोना है तुम रो लो, मैं आखिर तुम्हें कैसे चुप कराऊं क्योंकि मुझे पता ही नहीं है कि माँ क्या होती है। जिसके बाद में जायोकी फिर से जाने लगती है, लेकिन फैंगलैंग उसे एक बार फिर से रोक लेता है और अपने ऊपर ही गिरा लेता है। जायोकी इस बार फैंगलैंग के इतने ज्यादा करीब थी कि फाइनली जाके जायोकी को वही हार्मोन फ्रेग्रेंस आने लगते हैं और उसे लगता है कि इतना ज्यादा अच्छा ये कैसे अट्रैक्ट कर सकता है किसी इंसान को। जायोकी के इतने पास में था फैंगलैंग कि ये दोनों आपस में ऑलमोस्ट किसी करने वाले थे। ऊपर से फैंगलैंग ने भी पी रखी थी तो वो जायोकी को धक्का भी नहीं देता है। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि फैंगलैंग ने बहुत ज्यादा ड्रिंक कर ली थी, वो अपने होश में ही नहीं था और जायोकी भी उसके साथ में थी। बेचारी जायोकी उसका फायदा नहीं उठाना चाहती थी, लेकिन वो उसके हार्मोन से इतनी ज्यादा अट्रैक्ट हो गई थी कि कहीं ना कहीं वो उसके बहुत ज्यादा क्लोज आने वाली थी। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है। एपिसोड के स्टार्टिंग में जायोकी फैंगलैंग की बहुत ज्यादा क्लोज आ चुकी थी, लेकिन उसी एक मोमेंट पे फैंगलैंग को नींद आ जाती है और वो सो जाता है। इस चक्कर में बेचारी जायोकी का किसी नहीं हो पाता और वो देखती है जब तो उसे पता चलता है कि फैंगलैंग तो सो गया है, लेकिन फिर भी फैंगलैंग का हार्मोन उसे इतना ज्यादा अट्रैक्ट कर रहा था कि वो उसी के कंधे पे सर रख के सो जाती है क्योंकि वो भी काफी ज्यादा थक गई थी। अगली सुबह उठने में पता चलता है फैंगलैंग को कि रात में जरूर कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई है और वो जायोकी को हटाता है। लेकिन इस बार जायोकी कहती है कि इस बार देखो मेरी गलती बिल्कुल भी नहीं है, रात में तुम्हें खुद देखना चाहिए था कि तुमने क्या गड़बड़ करी है। हालांकि इस वक्त फैंगलैंग का शर्ट खुला हुआ था तो जायोकी और फैंगलैंग दोनों ही खुद के कपड़े चेक कर रहे थे कि कुछ हुआ तो नहीं ना। जायोकी और कुछ बोलती तो उससे पहले ही फैंगलैंग उसे चुप करा देता है। जायोकी यहाँ तो ये बात कर रही है लेकिन बाहर जाके ये बात कहीं पे कर ना दे, इसी के कारण उसे शांत कराने के लिए वो उसके लिए ब्रेकफास्ट बनाता है। जायोकी बस उसे बैठे बैठे देखती ही रह जाती है कि फैंगलैंग कितने अच्छी तरीके से ब्रेकफास्ट बना देता है।
उसके बाद फैंगलैंग बहुत ही टेस्टी वाला ब्रेकफास्ट उसके पास लाता है। ये दोनों ही बैठ के ब्रेकफास्ट करते हैं, जहाँ पे जायोकी का पूछना था कि हम दोनों एक साथ ब्रेकफास्ट कर रहे हैं तो कितना अच्छा हुआ, तुम्हारा जब जब भी मन करे तो तुम मुझे बुला लिया करो। एक बात बताओ, जब तुम अकेले रहते हो तो क्या करते हो? तो फैंगलैंग कहता है कि मैं ज्यादातर ब्रेकफास्ट नहीं बनाता, बस कॉफी पी के चला जाता हूँ, मुझे अकेले ब्रेकफास्ट करने का शौक नहीं है। तो जायोकी कहती है कि अरे हम तुम्हारे सामने ही तो रहते हैं, तुम मुझे बुला लिया करो, मैं मेरे साथ में मिस चाय शाबू सबको लेके आ जाऊंगी, फिर हम सब एक साथ फैमिली के जैसे बैठ के खाएंगे। फैंगलैंग को ये भी समझ में आ गया था कि आखिर जायोकी उसके प्यार में पागल क्यों है, क्योंकि फैंगलैंग बहुत ही स्मार्ट है, बहुत ही परफेक्ट है। लेकिन यहाँ पे जायोकी बोल देती है कि नहीं नहीं, मुझे तुम्हारे स्मार्ट होने से कोई फर्क नहीं पड़ता, बल्कि मुझे तो तुम्हारे सेंट से फर्क पड़ता है। यही चीज फैंगलैंग को समझ नहीं आती कि आखिर जायोकी ने सेंट क्यों बोला। अब यहाँ पे ये दो तरीके से लिया जा सकता है। फैंगलैंग जो कि परफ्यूम बनाता है तो उसे कहीं ना कहीं लग रहा था कि तुम्हारे सेंट से मुझे फर्क पड़ता है, जबकि जायोकी का कहना था कि उसे तो हार्मोन्स चाहिए। लेकिन फैंगलैंग इस वक्त इस चीज को इग्नोर करता है और वहां से चला जाता है। जायोकी देखती है कि फैंगलैंग ने इतना सारा खाना झूठा ही छोड़ दिया है, तो वेस्ट करने की बजाय वो शाबू और मिस चाय को खिला देगी। तो ये सारी चीजें वो अपने घर लेकर आती है, जहाँ पे तो उसका घर पे आते ही welcome होना शुरू हो जाता है। मिस चाय और शाबू बहुत ज्यादा खुश थे कि कल रात तो वो फैंगलैंग के साथ में थी, जरूर इनका कोई मूवमेंट हुआ होगा और बहुत सारी चीजें। लेकिन जायोकी कहती है कि अच्छा तुम्हें सुनना है कि आखिर हुआ क्या था, तो वो बैठ के स्टोरी बताने लगती है। वहीं दूसरी तरफ ऑफिस के अंदर असिस्टेंट हान भी बात करने की कोशिश कर रहा था कि आज वो फैंगलैंग से क्या कहेगा कि सर आप मुझसे बहुत ज्यादा खुश हैं, आप तो मुझे अप्रिशिएट करेंगे कि कल रात मैंने आपकी इतनी देखभाल करी क्योंकि मैंने तो आपको छोड़ दिया था ना। असल के अंदर फैंगलैंग सामने बैठा ही नहीं था और वो तो पीछे खड़ा था। हान को लग रहा था कि फैंगलैंग कल रात के बारे में बहुत सारी बात करेगा, लेकिन फैंगलैंग तो कोई भी बात नहीं करता, बल्कि अपनी मीटिंग से रिलेटेड सारी बात करने लगता है। ऊपर से असिस्टेंट हान को डांट भी देता है कि जब तुम्हारी ड्यूटी है मुझे घर लेके जाने की तो फिर आखिर तुमने मुझे छोड़ा क्यों? आज की बात अगर कुछ भी ऐसा हुआ तो तुम ही मुझे घर लेके जाओगे। और इसके अलावा भी रात से रिलेटेड कोई भी बात फैंगलैंग असिस्टेंट हान से नहीं करता है। यहाँ दूसरी तरफ जब जायो की सारी स्टोरी बताती है कि फैंगलैंग के बीच में और उसके बीच में कुछ भी नहीं हुआ, तो मिस चाय को और शाबू को बहुत बुरा लगता है कि ये तो बहुत ही बोरिंग है, इसमें तो बहुत कुछ होना चाहिए था, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, तो भी तुम दोनों एक दूसरे के नजदीक तो आए, ये भी अच्छी बात है। उसके बाद में मिस चाय तो अपने ऑफिस निकल जाती है और ऑफिस जाने के बाद में शाबू को लगता है कि जरूर रात में जायोकी ने बहुत सारे हार्मोन्स इकट्ठे किए होंगे, लेकिन जब जायोकी के हार्मोन्स को चेक किया जाता है तो अभी भी 0.8% था, तो आखिर 100% कौन से जमाने में होगा। ये दोनों परेशान हो जाते हैं और चेक भी करते हैं कि आखिर कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही है, ये दोनों क्यों इकट्ठा नहीं कर पा रहे हैं हार्मोन्स को। जायोकी शाबू को बताती कि आज एक गड़बड़ भी हो गई थी, हो सकता है कि उसने फैंगलैंग के सामने ये बता दिया है कि उसे उसके हार्मोन्स कलेक्ट करने हैं, अगर गलती से फैंगलैंग को पता चल गया उसकी एलियन मिशन के बारे में तो हो सकता है चीजें गड़बड़ भी हो जाए। तो शाबू कहती है कि तुम इतनी टेंशन क्यों ले रही हो, वो तो कोई चीज सीरियस लेता ही नहीं है, तो फिर तुम इतना क्यों सोच रही हो। तो जायोकी कहती है कि हाँ ये बात भी सही है। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगलैंग की एक मीटिंग के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। यहाँ पे उसके सारे के सारे वो मेंबर्स बैठे थे जो कि किसी नए प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी थे। आपस में बैठ के ये एक न्यू लॉन्च को स्टार्ट करने वाले थे। इस परफ्यूम का नाम ड्रीमी था और ये एक बहुत ही सीक्रेट मिशन होने वाला था, इसी के कारण किसी को भी इसके बारे में पता नहीं चलना चाहिए था। अगर प्रोजेक्ट लीक हो गया तो कोई ना कोई गड़बड़ हो सकती है। असिस्टेंट हान इस चीज को लेकर बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट था कि ये बात किसी को भी नहीं पता चलनी चाहिए और गलती से यहाँ पे फैंगलैंग के सौतेले अंकल पहुंच जाते हैं, जो कि बातों ही बातों में उस असिस्टेंट हान के मुंह से ये निकलवा लेते हैं कि इनके नेक्स्ट न्यू प्रोजेक्ट का नाम ड्रीमी है और वो प्रोजेक्ट किसके ऊपर बेस्ड है। अंकल का तो काम हो गया था और असिस्टेंट हान के मुंह से सब कुछ निकल भी गया था। ये चीज हालांकि असिस्टेंट हान को भी समझ में आ गया था कि गलती से उसने सब कुछ बक दिया है। जिसके बाद में हम देखते हैं कि मिस चाय के रेस्टोरेंट के अंदर इस बार फैंगली की माँ भी यहाँ पे बैठी थी, जो कि अपने भाई से ही बात कर रही थी और उसे पता चलता है कि फैंगलैंग का नया प्रोजेक्ट लीक हो गया है। इसी वक्त यहाँ पे जायो की शाबू से आगे पूछती कि क्या तुम्हारे पास में कोई इन्फॉर्मेशन आई है कि अभी तक एक भी ऑर्डर आया है ऑफिस से? तो शाबू कहती है कि नहीं, अभी तक तो कोई भी ऑर्डर नहीं आया है। जहाँ पे जायो की शाबू से पूछती है कि आखिर तुम्हारे और फैंगली के बीच में क्या चल रहा है? तो शाबू बताती है कि हाँ, हम लोग तो बहुत अच्छे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है। तो जायो की कहती है लाओ तुम्हारी चैट दिखाओ। तो शाबू दिखाती है कि नहीं, चैट तो हमने आज तक नहीं करी। तो जायो की कहती है कि अगर तुम लोगों ने चैट नहीं करी, अगर तुम मिलते नहीं हो, बातचीत नहीं करते हो, तो तुम आखिर कपल कैसे हुए? वो जरूर किसी और को पसंद कर लेगा, तुम्हें तो जाना पड़ेगा। ये बात सुन के तो शाबू कहती है कि अच्छा ऐसी बात है तो, तो फिर मुझे जाना ही चाहिए। इधर शाबू फैंगली की माँ की टेबल से भिड़ती हुई भाग जाती है। इसी वक्त जायोकी के पास में भी ऑफिस से एक ऑर्डर आ जाता है, तो वो जो पहले टेबल साफ कर रही थी तो वो भी फैंगली की माँ की टेबल से भिड़ के चली जाती है। और यहाँ पे फैंगली की माँ बहुत ज्यादा भड़क जाती है कि आखिर इस रेस्टोरेंट के अंदर कोई है भी या नहीं है, आखिर इतना डिसरिस्पेक्ट कौन करता है। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगली के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि अभी नई नई आर्ट गैलरी के अंदर काम करवा रहा था। यहाँ पे काफी सारा काम चल रहा था क्योंकि उसकी नई नई चीजें अंदर आ रही थी। साथ ही में वो ये भी सोच रहा था कि आखिर वो कैसे रिलेशनशिप में है, शाबू ने उसे आज तक हाई हेलो तक भी नहीं किया है, जरूर वो मुझे भूल ही गई होगी, इसे कोई रिलेशनशिप कह ही नहीं सकते। फैंगली के पास में इस वक्त एक डिलीवरी वाले का कॉल आता है, इसी के कारण फैंगली यहाँ से बाहर चला जाता है। यहीं दूसरी तरफ हम ऑफिस का एक सीन देखते हैं जहाँ पे यहाँ की लड़कियां हर वक्त जायोकी को छेड़ती रहती थी। उन्हें लगता था कि जायोकी एक नंबर की पागल है जो कि फैंग लैंग को अपना बॉयफ्रेंड बताती है। क्या फैंग लैंग भी इसका बॉयफ्रेंड हो सकता है क्या? इसी के कारण वो उसे मजाक मजाक में कहती है कि तुम्हारे पति की मीटिंग तो अंदर चल रही है। जहाँ पे बेचारी जायोकी जो कि बहुत ही ज्यादा इनोसेंट थी, वो बाहर, वो दरवाजे के बाहर आके खड़ी हो जाती है और वेट करती है कि फैंग लैंग जैसे ही आएगा तो वो जरूर उससे मिल के जाएगी। इधर अंदर की तरफ सारे शेयर होल्डर्स और बाकी के सारे वीआईपी एक साथ बैठ के मीटिंग कर रहे थे कि आखिर न्यू प्रोडक्ट क्या होने वाले हैं, क्या लॉन्च होने वाले हैं, कितना इन्वेस्टमेंट होने वाला है, ये सब। तो जैसे ही फैंग लैंग अपने परफ्यूम के बारे में कुछ न्यू प्रोजेक्ट के बारे में बताने वाला था, उससे पहले ही ये जो इसके सौतेला अंकल था वो आके सब कुछ बक देता है कि तुम्हारा न्यू प्रोजेक्ट कोई खास काम का होने वाला नहीं है, वैसे भी इतने सालों में बस तुम्हारा एक प्रोजेक्ट काम किया है, वो भी लास्ट प्रोजेक्ट था, बाकी सारे प्रोजेक्ट तो तुम्हारे कभी प्रॉफिट देते ही नहीं है, तो आखिर शेयर होल्डर्स अगर इसमें पैसा लगाने के बजाय किसी दूसरे प्रोजेक्ट में लगाएंगे तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। अब बेचारा फैंग यहाँ पे बिल्कुल चुप हो जाता है क्योंकि उसे तो समझ ही नहीं आता कि आखिर इस अंकल को पता कैसे चला इसके नए प्रोजेक्ट के बारे में। ये अंकल उसके बाद में प्रोजेक्ट का नाम भी बता देता है कि तुम्हारा ड्रीमी प्रोजेक्ट मुझे नहीं लगता कि ज्यादा चल पाएगा। जिसके बाद तो फैंगलैंग का दिमाग खराब हो जाता है कि आखिर प्रोजेक्ट का नाम तक भी कैसे लीक हो गया, और शेयर होल्डर्स भी नए प्रोजेक्ट में पैसा लगाने से मना कर देते हैं कि तुम किसी और चीज के बारे में सोचो। वहीं दूसरी तरफ हम फैंगली को देखते हैं जो कि बाहर रोड पे खड़ा होकर खुद के डिलीवरी एजेंट का वेट कर रहा था, लेकिन तभी उसकी माँ का कॉल उसके पास आता है। उसकी माँ को लगता है कि उसने फैंगली को यानी कि अपने बेटे को रोड की दूसरी तरफ देखा है, तो अपनी माँ को कहता है कि नहीं नहीं माँ, आपने तो किसी और को देखा होगा, मैं तो अभी अमेरिका के अंदर ही हूँ। जबकि जैसे फैंगली थोड़ा सा पीछे घूमता है तो उसे अपनी फैमिली की कार दिखती है और वो चोरी छुपे वहां से भागने लगता है कि गलती से उसकी माँ उसे देख ना ले। तभी यहाँ पे शाबू आती है और उसे अपनी तरफ खींच लेती है। अगर शाबू उस वक्त नहीं खींचती उसे तो शायद फैंगली आज पकड़ा जाता अपनी माँ से। तभी शाबू उसे कहती है फैंगली को कि क्या तुमने अपने घर पे नहीं बताया कि तुम यहाँ पे आ गए हो? तो फैंगली कहता है कि नहीं, मैंने अभी तक नहीं बताया, लेकिन मैं जल्दी बता दूंगा। ये दोनों एक दूसरे के इतने ज्यादा नजदीक खड़े थे कि दोनों का ही टेम्परेचर बढ़ जाता है और साथ ही में फैंगली के इतने नजदीक कोई लड़की आई नहीं थी तो फैंगली भी बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और कहीं ना कहीं वो नर्वस भी हो जाता है। इसी के कारण वो शाबू को दूर कर देता है और साथ ही में कहता है लो चलो मैं तुम्हें हमारी आर्ट गैलरी में लेके चलता हूँ। शाबू फैंगली के साथ में उसकी आर्ट गैलरी में जाती है जो कि बहुत ही ब्यूटीफुल थी और बहुत ही बड़ी थी। लेकिन यहाँ पे फैंगली कहता है कि हमारे बीच में आके रिलेशनशिप जैसा है ही क्या, हम कभी बात नहीं करते, क्या ये तुम्हारा फर्स्ट रिलेशनशिप है? शाबू बताना नहीं चाहती थी कि ये उसका फर्स्ट रिलेशनशिप है, लेकिन फैंगली समझ गया था, जबकि ये फैंगली का भी फर्स्ट रिलेशनशिप ही था। वो शाबू को कहता है कि जब रिलेशनशिप में आते हैं तो एक दूसरे से बात किया करते हैं, खेलते हैं, हंसी मजाक करते हैं, एक दूसरे की मदद किया करते हैं, लेकिन हम ऐसा कुछ भी नहीं करते। शाबू ये सारी बातें सुनती जा रही थी और समझती जा रही थी कि आखिर अब उसे आगे जाके करना क्या है। यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जो अंकल कैंग थे वो फैंगलैंग के ऑफिस के बाहर ही खड़े थे और एक चीज और नोटिस करते हैं कि ये लड़की काफी दिन से फैंगलैंग के आसपास में घूम रही है, आखिर ये है कौन? तो जहाँ पे ये रिसेप्शन वाली लड़कियां बताती है कि ये लड़की खुद को फैंगलैंग की गर्लफ्रेंड बताती है। इसी वक्त अंदर फैंगलैंग असिस्टेंट हान से बात करते हैं कि आखिर ये सब कुछ हुआ कैसे, मेरे प्रोजेक्ट के बारे में चीजें लीक कैसे हुई। असिस्टेंट हान तो मनी मन डरा हुआ था क्योंकि उसके मुंह से चीजें निकली थी, लेकिन फैंगलैंग बाय चांस ग्लास से बाहर देखता है और उसे पता चलता है कि कांग यहाँ पे जायोकी से बात कर रहा था। बाहर तो असल के अंदर ये बात चल रही थी कि कांग जायोकी से पूछता है कि तुम्हारा फैंगलैंग के साथ में रिलेशन क्या है, तुम मुझे ये बताओ। और जायोकी समझ गई थी कि ये अंकल बड़े बुरे हैं, तो आखिर इनका फायदा तो लेना ही चाहिए। इसी के कारण वो इस अंकल को कहती है कि अगर आप हमारे रेस्टोरेंट के नंबर पे ऑर्डर करेंगे तो मैं आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट दूंगी और उसके बाद मैं बता दूंगी कि मेरा और फैंगलैंग का रिलेशन क्या है। तो अंकल यहाँ पे पागल बन जाते हैं और जायोकी के रेस्टोरेंट को काफी सारे पैसे दे देते हैं। ऊपर से जायोकी कुछ बताती भी नहीं है कि उसका फैंगलैंग के साथ में रिलेशन क्या है। अब हान यहाँ पे जायोकी को कहता है कि फैंगलैंग तुम्हें अंदर बुला रहा है, जिसके बाद में जायोकी अंदर जाती है क्योंकि कल रात फैंगलैंग काफी ज्यादा नशे में था। इसी के कारण जायोकी उसे थोड़ा रिफ्रेश करने के लिए केक खिलाती है, लेकिन फैंगलैंग बहुत ज्यादा गुस्से के अंदर था और उसे पकड़ लेता है और पूछता है कि आखिर तुम कौन से मिशन पे काम कर रही हो, कोई तुम्हें कितने पैसे देता है, तुम क्या मुझे डिस्ट्रॉय करना चाहती हो। जायोकी बहुत बुरी तरीके से डर गई थी, उसे लगा था कि फैंगलैंग को उसके मिशन के बारे में पता चल गया है कि उसे हार्मोन्स कलेक्ट करने हैं। तो जायोकी कहती है कि नहीं, मुझे तो बस तुम्हारा सेंट चाहिए, इसके अलावा मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। तो फैंगलैंग कहता है तुम मुझे बर्बाद करना चाहती हो ना। जायोकी कहती है कि नहीं, मैं तुम्हें डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहती, लेकिन बस मेरा काम ही ऐसा है, मुझे उस काम पे रखा गया है, तो फिर आखिर मैं क्या करूं, इससे तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हाँ थोड़ा बहुत पड़ेगा लेकिन कुछ ज्यादा नहीं होगा। फैंगलैंग श्योर हो गया था कि जायोकी को किसी न किसी ने तो काम पे जरूर लगाया है, सिर्फ और सिर्फ उसकी पर्सनल चीजों के बारे में जानकारी लेने के लिए। उसके बाद वो जायोकी को बहुत बुरी तरीके से धक्का दे देता है और कहता है कि आज के बाद यहाँ पे दिखना भी मत, मैं तुम्हें यहाँ से ब्लैकलिस्ट कर दूंगा, यहाँ पे वापस कभी मत आना। जायोकी बेचारी बहुत शांत हो जाती है, कुछ बोलती भी नहीं है और फैंगलैंग जाने से पहले जायोकी के ऊपर बैग भी फेंक देता है कि लेके जाओ इसे यहाँ से। असिस्टेंट हान जब अंदर आता है तो वो फैंगलैंग को कहता है कि आप गलत सोच रहे हैं, जायोकी वो लड़की नहीं है जिसने की सारी इन्फॉर्मेशन लीक की है। जबकि फैंगलैंग कहता है कि मैंने उस लड़की को पकड़ लिया है, वो जायोकी ही थी जिसने मेरी सारी इन्फॉर्मेशन बाहर निकाली है। अब असिस्टेंट हान को डर तो लग रहा था, इसी के कारण वो अब भी चुप रहता है। यहाँ रात होने पे जायोकी बहुत ज्यादा गुस्से के अंदर थी कि फैंगलैंग कितना बुरा लड़का है, मैं उसके लिए कितना अच्छा करती हूँ, लेकिन वो कभी मेरी बात सुनता समझता ही नहीं है, बस हमेशा मेरे ऊपर चिल्लाता रहता है। जबकि शाबू से शांत करने की कोशिश करती है कि कोई बात नहीं, कभी तो चीजें अच्छी होगी, तुम इतना गुस्सा मत करो, जरूर उसे कोई गलत फहमी हुई होगी, तुम एक बार फिर से उससे बात करने की कोशिश करना। इसी वक्त फैंगलैंग अपने घर की तरफ आता है और पहले जायोकी के दरवाजे की तरफ देखता है, क्योंकि उसे ये चीज फील हो गई थी कि आज उसने जायोकी को बहुत ही ज्यादा सुना दिया था। इस वक्त फैंगलैंग का कोई दरवाजा नॉक नॉक करता है तो फैंगलैंग को लगता है कि जायो की जरूर उससे फिर से बात करने के लिए आई होगी। तो वो कहता है कि देखो मुझे पता है कि तुम एक बुरी लड़की नहीं हो, तुम दिल से अच्छी लड़की हो, लेकिन तुम बार बार मुझे ऐसे परेशान करना बंद करो। देखो मैं इस चीज से काफी ज्यादा इरिटेट हो रहा हूँ, मैं दिल से तुम्हें कुछ नहीं कहना चाहता। लेकिन तभी बाहर से आवाज आती है कि सर मैं तो एक डिलीवरी बॉय हूँ। यानी कि फैंगलैंग ने जितनी भी मन से बात कही थी वो एक डिलीवरी बॉय से कर दी थी, क्योंकि वो तो यहाँ पे सिर्फ डिलीवरी करने आया था और बाहर जायो की नहीं खड़ी थी। तभी यहाँ पे जायो की भागती भागती आती है क्योंकि ये ऑर्डर उसका था और फैंगलैंग फिर से गुस्सा होकर अंदर चला जाता है और जायो के मुंह पे गेट बंद कर देता है। जायो की अंदर आती है और बहुत ज्यादा दुखी होती है। इस बात को मिस चाय भी देखती है और वो जायोकी को कहती है कि अच्छा तुम दुखी हो क्योंकि फैंगलैंग तुमसे बात नहीं कर रहा, लेकिन कोई बात नहीं, वो अगर तुमसे गुस्सा कर रहा है तो ये भी एक अपने ही तरीके का अचीवमेंट है। अगर वो और ज्यादा भड़के या फिर कल तुमसे बिल्कुल बात ना करे या गुस्सा करे तो इसका मतलब भी अच्छा ही है, यानी कि वो कहीं ना कहीं तुम्हारे पास आता जा रहा है। तो जायोकी कहती है कि चलो बहुत अच्छी बात है, फिर तो मैं उसे और ज्यादा गुस्सा दिलाऊंगी। नेक्स्ट डे हान वापस से फैंगलैंग को समझाने की कोशिश करता है कि सर मुझे पक्का पता है कि जायो की वो लड़की नहीं है जिसने आपकी बातों को लीक किया होगा, बल्कि वो तो कोई और ही है। फैंगलैंग पूछता है तो फिर बताओ आखिर वो कौन है, अगर जो भी होगा मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, मैं उसे हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद करके रख दूंगा। अब ये चीज सुन के हान डर जाता है कि अगर गलती से उसने खुद का नाम ले दिया तो जरूर फैंगलैंग उसे नौकरी से निकाल देगा। इस चक्कर में वो कुछ भी नहीं बताता। जिसके बाद में फैंगलैंग बस उसे नेक्स्ट मीटिंग की प्रिपरेशन करने के लिए बोल देता है। जिसके बाद में जायो की अब वापस से इसी कंपनी के अंदर ऑर्डर लेकर आती है तो पता चलता है कि उसे बाहर गार्ड्स ने रोक लिया है क्योंकि अब उसे ब्लैक लिस्ट कर दिया गया है, तो उसे अंदर तक भी आने नहीं दे रहे थे। और ये चीज देख के असिस्टेंट हान को बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था। अब जायो की मिस चाय के रेस्टोरेंट में वापस आ चुकी थी, जहाँ पे वो बताती है कि अब तो मुझे अंदर जाने के लिए भी मना कर दिया गया, तो अब आखिर मैं क्या करूंगी। जहाँ पे मिस चाय कहती है कि हर एक इंसान का, हर एक आदमी का दिल का रास्ता उसके पेट से होके जाता है, तो अगर तुम कुछ अच्छी अच्छी चीजें बनाओगी तो हो सकता है कि फैंगलैंग थोड़ा सा इंप्रेस हो जाए और इसमें मैं तुम्हारी पूरी पूरी मदद करूंगी। मिस चाय अपने हाथ से लिखी हुई एक नोटबुक जायोकी को देती है और कहती है कि इसमें लिखी हुई कोई भी डिश तुम बना लो, फैंगलैंग पक्का तुमसे इंप्रेस हो जाएगा। जायोकी बड़ी खुश होकर घर पे जाती है और उसके बाद में सारा खाना बनाने की प्रिपरेशन शुरू करती है। वो नॉनवेज को रैप करके माइक्रोवेव के अंदर रख देती है, लेकिन उसे बंद करने का टाइमर ही नहीं लगाती है। वो बाकी सारी चीजें बना रही थी और साथ ही के अंदर सपना भी देख रही थी कि जैसे ही फैंगलैंग इन चीजों को खाएगा तो उसके प्यार में पागल हो जाएगा और साथ ही में किस भी करेगा और काफी सारे हार्मोन्स भी उसे मिल जाएंगे। इतनी ही देर के अंदर वो माइक्रोवेव काफी ज्यादा गर्म हो चुका था, इतना ज्यादा गर्म कि ऑलमोस्ट ब्लास्ट करने ही वाला था। इस चक्कर के अंदर वहाँ पे आग भी लग जाती है। यही वो टाइम था जब फैंगलैंग भी अपने घर आता है और उसे पता चलता है कि सामने से चिल्लाने की आवाजें आ रही है और धुआं भी आ रहा है। जैसे वो घर के अंदर आता है तो काफी ज्यादा उसे स्मोक मिलता है। उसी वक्त वो गैस के पास जाके गैस को बुझाता है और कैसे तैसे करके उसे ऑफ कर देता है और फिर जायोकी से पूछता है तुम ठीक तो हो ना। इधर जायोकी भी देख रही थी कि फैंगलैंग ने कैसे उसके लिए अपना हाथ जला लिया, ऊपर से उसकी मदद करने के लिए भी आया। लेकिन जायोकी अब भी इतनी इनोसेंट की तरह बात कर रही थी कि उसने फैंगलैंग को इम्प्रेस करने के लिए सारी चीजें करी, उसने फैंगलैंग के लिए खाना बनाया था और आखिर के अंदर बस एक ही चीज बची, एक आइसक्रीम थी और वही वो चीज फैंगलैंग को देती है। तो फैंगलैंग उसे अपने साथ ले जाता है क्योंकि इस वक्त घर के अंदर पानी स्टार्ट हो गया था। फैंगलैंग जायोकी को एक टॉवल देता है और फिर उसे पूछता है कि आखिर तुम पागल हो गई हो क्या, क्यों कर रही हो इस सारी की सारी चीजें। तो जायोकी भी इस बार गुस्सा हो जाती है और फैंगलैंग के ऊपर ही चढ़ जाती है कि तुम पागल हो क्या, तुम पहले एक वक्त मेरे साथ ही रहा करते थे लेकिन अब तुम बहुत ज्यादा वियर्ड बिहेव करते हो, आखिर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो। फैंगलैंग को समझ नहीं आता कि आखिर जायोकी ऐसा क्यों कह रही है। जायोकी यहाँ से जाने लगती है और इस वक्त जायोकी की रिंग यहीं पे पड़ी थी। फैंगलैंग जैसे उस रिंग को उठाता है तो एकदम से चक्कर खा के नीचे गिर जाता है और उसे पास्ट की काफी सारी चीजें एक साथ में दिखने लगती है कि कैसे जायोकी से वो पहले मिला करता था, ये लोग साथ में रहा करते थे, एक दूसरे से प्यार करते थे और एकदम फैंगलैंग टेंशन के अंदर आ जाता है कि ये चीजें हो क्या रही है उसके साथ में। फैंगलैंग दर्द के मारे नीचे गिरता है तो जायोकी उसे उठाने के लिए आती है और अपनी रिंग अपने हाथ में ले लेती है और उसे पूछती है कि तुम ठीक तो हो ना। इसी मोमेंट पे शाबू आती है जिसे पता चलता है कि शायद इस मोमेंट पे इन दोनों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए और वो फटाफट से कमरे से बाहर चली जाती है। जायोकी को अब तक समझ में नहीं आया था कि फैंगलैंग को उसकी पुरानी याददाश्त वापस आई है, यानी कि जो भी चीजें उसके साथ फ्यूचर में हुई थी। जायोकी यहाँ से जाने लगती है लेकिन फैंगलैंग तो वहीं का वहीं बैठा रह जाता है, उसे कुछ समझ ही नहीं आता कि आखिर उसने ये सारी चीजें कैसे देखी, जायोकी के साथ ये मोमेंट उसके साथ कब हुए। कुछ देर बाद के अंदर वो असिस्टेंट हान को मैसेज करता है कि उसे जल्द से जल्द पिक करे और उसे डॉक्टर के पास लेके जाए क्योंकि इस वक्त बारिश आने वाली थी। असल के अंदर बारिश का कोई मौसम था नहीं, लेकिन फिर भी ये टाइम से पहले ही आ गई। अब प्रॉब्लम ये थी कि फैंगलैंग बारिश के आते ही अपनी सारी की सारी मेमोरीज भूल जाता है, खासकर लड़कियों को लेकर कि उस वक्त के बीच में उसके साथ में कौन कौन सी लड़कियां आई थी और उनका बिहेवियर कैसा था। इसी के चक्कर में फैंगलैंग को पुरानी काफी सारी चीजें याद भी आने लगी थी। तभी उसे एक फ्लैशबैक आता है कि उसने खुद ने जायोकी से पूछा था कि क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी। तब जाके फैंगलैंग मनी मन सोच रहा था कि इसका मतलब है कि जायोकी सच में उसके साथ में थी, कहीं ना कहीं वो जायोकी की एक मेमोरी को भूल गया है और वो असलियत के अंदर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड थे। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जायोकी और फैंगलैंग एक दूसरे की काफी ज्यादा करीब आ गए थे, लेकिन उसके बाद में ये दोनों ही दूर दूर चले गए थे और साथ ही में फैंगलैंग अपनी सिटी को छोड़ के जा रहा था क्योंकि वहाँ पे बारिश आ रही थी और बारिश आने से उसकी सारी याददाश्त चली जाती है, जैसा कि हम लोगों को सीजन फर्स्ट से पता है। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फिफ्थ की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है कि सबसे पहले फैंगलैंग अपने ऑफिस के उस हिस्से के अंदर आता है जहां पे वो अपनी सारी मेमोरी को स्टोर करके रखता है। वो असिस्टेंट हान को कहता है कि मुझे सारी लड़कियों के बारे में बताओ। असिस्टेंट हान ने सारी लड़कियां दिखा भी दी थी, लेकिन फैंगलैंग को तो जायो की कहीं भी नहीं दिख रही थी। असिस्टेंट हान कहीं ना कहीं डर रहा था, उसे लग रहा था कि उसकी सच्चाई बाहर ना आ जाए, तो वो खुद ही अपने मुंह से बता देता है कि आप मुझे माफ कर दीजिए, जायोकी ने असल के अंदर कुछ भी नहीं किया। उस दिन वो जो चीज लीक करी थी वो मैंने करी थी, मेरे मुंह से निकल गया था हमारे नए प्रोजेक्ट का नाम। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि क्या मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा, लेकिन तुमने आखिर क्या गड़बड़ करी, इस चक्कर में मैं तुम्हें निकाल भी सकता हूँ। तो हान माफी मांगता है, बहुत सारा सॉरी करता है और उसके बाद में कहता है कि आप कुछ कह रहे थे, आप किसी को ढूंढ रहे थे जायोकी को। और फिर हान कहता है कि हर बारिश के अंदर आप हर एक लड़की को भूल जाते हैं, लेकिन इस बारिश के अंदर आप जायोकी को बिल्कुल भी नहीं भूले। कहीं ना कहीं अब फैंगलैंग को भी लग रहा था कि वो बेमतलब के अंदर जायोकी को गलत समझ रहा था और हान के चक्कर में उसने जायोकी के ऊपर चिल्लाया भी था। यहाँ पे हम देखते हैं कि फैंगलैंग खुद के डॉक्टर के पास में आता है कंसल्ट कराने के लिए, तो उसका डॉक्टर भी कहता है कि वो लड़की अगर तुम्हारी मेमोरी में नहीं है, इसका मतलब है कि वो लड़की तुम्हारे उस हिस्से के अंदर मिली है जहाँ की मेमोरी तुमने रिस्टोर नहीं करवाई है। कुछ महीनों पहले तुम यूएस गए थे, हो सकता है कि उन तीन महीनों के बीच में तुम्हें वो लड़की मिली हो और उसके बाद में बारिश आई हो और फिर तुम भूल गए हो। फैंगलैंग को अब कहीं ना कहीं लगता है कि उस लड़की को मेरे बारे में बहुत सारी चीजें पता है, इसका मतलब सच में वो मेरी एक्स गर्लफ्रेंड रही होगी। लेकिन अब वो उसे अपने साथ नहीं रखना चाहता था और अपने से दूर रखने के लिए वो उसे कंपनसेट करना चाहता था। यहाँ हम देखते हैं कि शाबू और जायो की दोनों ही मिलकर बुक वगैरह पढ़ रही थी और इंटरनेट पे सर्च भी करती है कि आखिर वो लड़कों के करीब कैसे जा सकती है, जहाँ पे इन्हें पता चलता है कि अगर लड़कों को लड़कियों से दूर जाना है तो लड़कियां इसके बदले में लड़कों से कुछ भी करवा सकती है, कुछ भी मांग सकती है। कंपनसेशन के बदले में वो अपनी हर एक मांग पूरी करवा सकती है। कहीं ना कहीं जायोकी और शाबू दोनों ही मन ही मन अच्छी चीजें सोचने लगते हैं, लेकिन जैसे कि जायोकी को हमेशा ही फैंगलैंग एक नेगेटिव इंसान लगता है तो वो आज भी यही सोचती है कि फैंगलैंग ने अगर मेरा फायदा उठाया तो, अगर उसे पता चल गया कि मेरे ब्लड से सफायर बनता है तो फिर आखिर क्या होगा, मैं उसके नजदीक तो आ जाऊंगी, मैं हार्मोन्स तो इकट्ठे कर लूंगी, लेकिन अगर उसने मुझे नुकसान पहुंचाया तो। तो शाबू कहती है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा, अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं उसका कचुम्बर बना दूंगी, उसे इतने इलेक्ट्रिक शॉक दूंगी। जायोकी कहती है कि देखो अगर मुझे कुछ हो गया तो तुम अकेली कैपटाउन प्लेनेट चले जाना। तो शाबू कहती है कि नहीं मैं तो तुम्हें छोड़ के बिल्कुल नहीं जाऊंगी और वो रोने धोने लगती है। इसी वक्त इनके पास में फैंगलैंग का मैसेज भी आता है कि वो उससे मिलना चाहता है। अब यहाँ पे जायोकी फैंगलैंग से मिलने के लिए आती है, लेकिन फैंगलैंग अपने साथ में असिस्टेंट हान को लेकर आया था। हान कहता भी है कि मुझे यहाँ पे बहुत ऑकवर्ड लग रहा है, शायद मुझे यहाँ पे नहीं बैठना चाहिए। ये फुल प्रिपरेशन के साथ में आए थे कि चाहे जायोकी कुछ भी कहेगी तो हम उसके साथ में बहुत बड़ी डील करेंगे, उसे कार चाहिए, पैसा चाहिए, जो भी चाहिए हम उसे सब कुछ देंगे। अब तक जायोकी यहाँ पे आ गई थी और बैठ जाती है। आते ही फैंगलैंग कह देता है कि मैं पहचान गया हूँ कि तुम आखिर कौन हो। जहाँ पे जायोकी डर जाती है कि ओ माई गॉड शिट, इसे तो पता चल गया है कि मैं एलियन हूँ। जायोकी कुछ बोलती उससे पहले ही हान यहाँ पे बोलने लग जाता है कि प्लीज प्लीज मुझे माफ कर दो, मेरे चक्कर के अंदर तुम्हें डांट खानी पड़ी। उस दिन वो जो प्रोजेक्ट का नाम लीक हुआ था वो मुझसे लीक हुआ था, इस चक्कर में फैंगलैंग तुम्हारे ऊपर चिल्लाया था। जहाँ पे फैंगलैंग भी कहता है कि हाँ मुझे पता चल गया है कि उस दिन तुम्हारी गलती नहीं थी, सब कुछ इस पागल की गलती थी और तुमने कोई भी चीज लीक नहीं करी थी। जहाँ पे जायो की मन ही मन हंसने लगती है कि फैंगलैंग को उसके एलियन होने के बारे में तो कुछ भी नहीं पता है। इसके बाद अब बारी आती है कंपनसेट करने की, जहाँ पे फैंगलैंग सारी की सारी चीजें निकाल के जायोकी के सामने रख देता है, कार की चाबी, क्रेडिट कार्ड, चेक बुक, और फिर कहता है कि ये लो तुम्हारा कंपनसेशन और अब मुझे तुम्हारे साथ में नहीं रहना, मुझे ब्रेकअप करना है, मैं आगे जाके तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा। जहाँ पे जायोकी पहले तो सारी चीजें हाथ में उठाती है क्योंकि उसे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर कंपनसेट का मतलब क्या होता है और अगर इसने ब्रेकअप किया तो ये मुझसे क्या चीजें नहीं चाहता है। जिसके बाद फैंगलैंग असिस्टेंट हान को कहता है कि देखो मैंने कहा था ना ये एक नंबर की लालची लड़की है, और फिर जायोकी को कहता है कि तुम और सोच लेना, तुम्हारे पास में अभी काफी टाइम है, सोच के मुझे जरूर बताना। घर आके जायोकी अब शाबू को ये सारी बात बताती है तो शाबू और जायोकी मिलके पढ़ने लगते हैं कि आखिर अगर इन्हें लड़कों से कंपनसेट करना है तो फिर आखिर ये क्या मांग सकते हैं। दोनों ही बैठ के उल्टी सीधी प्लानिंग करने लगती है कि कुछ भी करके बस जायोकी को फैंगलैंग के करीब आना है और फिर ह्यूमन हार्मोन्स को इकट्ठा करना है। जिसके बाद में फैंगलैंग के पास में मैसेज आ चुका था कि जायोकी उसे खाने के लिए बुला रही है। यहाँ पे जायोकी तो एक रेस्टोरेंट के अंदर वेट करती है, लेकिन वहाँ पे पता चलता है कि फैंगलैंग आने की बजाय असिस्टेंट हान को भेज देता है ताकि वो जायोकी को एंटरटेन कर पाए। लेकिन जायोकी को इस बात से बहुत गुस्सा आ जाता है कि ना मुझे मूवी देखनी है, ना डिनर करना है, ना लंच करना है, ना शॉपिंग करनी है, मुझे तो फैंगलैंग चाहिए था। और वो गुस्से के अंदर यहाँ से चली जाती है, जिसके बाद वो अपने घर के पाइप को खराब करने की कोशिश करती है और उसके बाद में फैंगलैंग को भर भर के मैसेज करती है कि तुमने ही मुझे कहा था ना कि तुम मेरे लिए सब कुछ कर सकती हो, देखो मेरे घर का पाइप खराब हो गया है, जल्दी से आ जाओ मेरी हेल्प करने के लिए। यहाँ पे फैंगलैंग आता तो है, लेकिन अपने साथ में अपना एक असिस्टेंट लेके आता है, जो कि असिस्टेंट हान था। वो एक तरीके से ऑलराउंडर था और घर के सारे काम करता था। अब जायोकी को गुस्सा आ जाता है कि आखिर जब मैंने तुम्हें काम करने के लिए बोला तो फिर तुम इससे काम क्यों करवा रहे हो। तो फैंगलैंग कहता है कि मैं अपनी कंपनी के बेस्ट असिस्टेंट को लाया हूँ जो कि तुम्हारे सारे काम कर देगा, और बताओ और क्या क्या करना है। जायोकी अब गुस्से के अंदर आके उसी के ऊपर बैठ जाती है और कहती है कि देखो मुझे थोड़ी सी मसाज कर दो। तो फैंगलैंग उसे बार बार में धक्का देने लगता है और फिर आखिरकार अपने सुपरमैन यानी कि असिस्टेंट हान को बुलाता है, जो कि व्हाइट कलर का एप्रन पहन के आता है और जायोकी को कहता है कि बताओ तुम्हारे शरीर में कहाँ दर्द है, मैं एक डॉक्टर का काम भी करता हूँ। यानी कि हान से ही वो सारे काम करवाना चाहता था। जायोकी का ये प्लान भी फेल हो जाता है, जिसके बाद जायोकी और शाबू मिलकर सोचते हैं कि अब आखिर क्या किया जाना चाहिए, फैंगलैंग के बारे में हम ज्यादा से ज्यादा डिटेल्स कहाँ से पता लगा सकते हैं। तब शाबू और जायोकी दोनों ही मिलकर फैंगली के बारे में कहते हैं कि फैंगली तो उसका भाई है तो पक्का उसे सब कुछ पता होगा। कैसा हो कि अगर शाबू फैंगली के पास में जाए और काफी सारी डिटेल्स निकलवा ले, तब इनका काम थोड़ा आसान हो जाएगा। नेक्स्ट डे शाबू जो थी वो फैंगली को मैसेज करती है कि उसे होटल के अंदर उससे मिलना है। वो सब कुछ होटल की डिटेल्स वगैरह भेज देती है फैंगली को। यहाँ फैंगली मन ही मन बैठ के सोचता रहता है कि आखिर शाबू को मुझसे क्या काम है और उसने मेरे लिए आखिर होटल क्यों बुक करा है, कहीं वो मेरा फायदा तो नहीं उठाना चाहती। और जब फैंगली होटल के अंदर पहुंचता है तो डर भी जाता है क्योंकि शाबू ने उसे धक्का दे दिया था। असल के अंदर शाबू ने तो यहाँ पे फैंगली के लिए एक पेंटिंग का सेटअप तैयार कर रखा था कि तुम्हें पेंटिंग करनी है ना, चलो आज हम दोनों मिलकर प्रैक्टिस करते हैं। तब जाके फैंगली की सांस में सांस आती है और वो कहता है कि अच्छा अच्छा चलो ठीक है, तुमने मुझे इसलिए बुलाया क्या। उसके बाद में शाबू बातों ही बातों के अंदर फैंगली से फैंगलैंग के बारे में पूछना चाहती थी, लेकिन फैंगली समझता है कि शाबू तो इस वक्त शर्मा रही है और डायरेक्ट मुझसे नहीं पूछना चाहती, इसी के कारण वो मेरे भाई के बारे में पूछना चाहती है। लेकिन फैंगली तो यहाँ पे सब कुछ अपने ही बारे में बताने लगता है कि वो कितना ज्यादा लॉयल है, कितना ज्यादा अच्छा है, उसे लड़कियां बिल्कुल नहीं पसंद है। जबकि शाबू यहाँ गुस्सा कर करके बार बार में पूछने लगती है कि अरे मुझे फैंगलैंग के बारे में पूछना है। उसके बाद में जब फैंगली की पेंटिंग खत्म होती है तो शाबू उसे स्कैन करती है। अब थी तो वो एक कंप्यूटर, थी तो वो एक एलियन, तो काफी अच्छी तरीके से बारीकियां बता देती है कि इसके अंदर क्या क्या कमी है। फैंगली कहता है कि तुम कितनी बड़ी जीनियस हो, तुम्हें इन चीजों के बारे में कितना अच्छी तरीके से पता है, आखिर तुम ये कैसे कैलकुलेट कर पाती हो। उसके बाद में वो फैंगली को एक चश्मा पहनाती है कि चलो अब मैं तुम्हें एक अलग ही दुनिया में लेके चलती हूँ। उसके बाद ये दोनों ही एक थ्री डी ग्लास के जरिए सीधा गैलेक्सी के अंदर पहुंच जाते हैं। गैलेक्सी की इतनी बारीक बारीक चीजें देख के फैंगली तो एकदम खो ही जाता है। तभी काफी सारे एस्टेरॉइड इनके ऊपर गिरने लगते हैं तो वो शाबू को बचा लेता है। तो शाबू कहती है कि ये बस एक आर्टिफिशियल जगह है, ये ओरिजिनल जगह नहीं है, लेकिन तुम यहाँ की बारीकियां देखो, उसके बाद तुम समझ पाओगे कि आखिर असली लाइफ के अंदर भी चीजें कितनी इंपॉर्टेंट होती है। फैंगली कहता है कि आखिर मैं इन सब चीजों को कब ठीक कर पाऊंगा, मुझे सारी चीजें ठीक करनी है। तभी शाबू कहती है कि हाँ ठीक, तो मुझे मेरा कंप्यूटर भी करना है। तभी फैंगली अपने आंखों से चश्मा हटाता है और बोलता है कि कंप्यूटर ठीक करने में मैं तुम्हारी हेल्प जरूर कर सकता हूँ। यहाँ पे जायोकी और मिस चाय आपस में बातचीत करते हैं कि फैंगलैंग के ऑफिस से अब तो इनको कोई ऑर्डर भी नहीं आते। इसी वक्त असिस्टेंट हान काफी सारे गिफ्ट्स लेके पहुंच जाता है जायोकी के लिए ताकि वो कंपनसेशन को बढ़ाता ही जाए, लेकिन जायोकी को तो इन गिफ्ट से मतलब ही नहीं था। असिस्टेंट हान फैंगलैंग के पास जाता है और उसको कहता है कि आप मेरी बात क्यों नहीं सुनते, आप इस सारी लड़कियों को भूल जाते हैं, जब भी बारिश आती है आप किसी को याद नहीं रख पाते, लेकिन इस बार आप जायोकी को बिल्कुल भी नहीं भूले हैं, वो लड़की सच में अच्छी है, आप उसे डेट क्यों नहीं करते, वो आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। लेकिन फैंगलैंग को तो डेट के नाम से ही चिढ़ थी, इसी के कारण वो असिस्टेंट हान को कहता है कि तुम्हें अपनी नौकरी प्यारी भी है या नहीं है। हान वहां से फुर्ती से भाग जाता है क्योंकि उसे तो अपनी नौकरी बहुत प्यारी थी, लेकिन अब उसे अपने बॉस के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही था। यहाँ पे मिस चाय और जायोकी बैठ के बातचीत कर ही रहे थे कि आखिर अब वो फैंगलैंग के कैसे नजदीक जाए। तभी जायोकी के पास में एक मैसेज आता है जो कि एक अनोनिमस था, बस उसे हमेशा वेल विशर की तरह मैसेजेस किया करता था। ये और कोई नहीं बल्कि असिस्टेंट हान ही था। वो जायोकी को कहता है कि अगर तुम्हें फैंगलैंग के नजदीक जाना है तो तुम थोड़ा सा नाटक करो कि तुम थोड़ी बीमार हो गई हो, तब वो तुम्हारी जरूर केयर करेगा। तो मिस चाय कहती है कि यह आइडिया तो बहुत अच्छा है, तुम बिल्कुल ऐसा ही करना और वो हंड्रेड परसेंट तुमसे बात करेगा। जिसके बाद में जायोकी शाम को बिल्कुल स्वेटर वगैरह पहन के अपनी विंग के नीचे खड़ी हो जाती है और फैंगलैंग का वेट करने लगती है और जैसे ही फैंगलैंग आती है सीधा उसके ऊपर गिर जाती है। बार बार मैं कहने लगती है कि मैं बहुत बीमार हूँ, तुम मेरी केयर करो, मैं बहुत ज्यादा बीमार हो गई हूँ, थोड़ा तो देखो। लेकिन फैंगलैंग को पता था कि वो नौटंकी कर रही है, इसी के कारण वो उसे छोड़ के चला जाता है। जायोकी भागती भागती आती है उसका पीछा करने के लिए कि कभी तो मेरी बात सुनो, मैं सच में बीमार हूँ, और गलती से उसका पैर ट्विस्ट हो जाता है और वो वहीं पे गिर जाती है, बैठ जाती है। फैंगलैंग आगे जाने लगता है। अगर जायोकी नाटक कर रही होती तो फैंगलैंग को पता चल जाता, लेकिन जायोकी बिल्कुल चुप थी और इस बार फैंगलैंग को समझ में आ गया था कि उसके पैर में सच में लग गई है, इसी के कारण वो उसे गोद में उठाता है और एलिवेटर से सीधा ऊपर तक लेकर आता है, लेकिन घर के बाहर लाके छोड़ देता है और फिर वापस से अपने घर चला जाता है। अब यहाँ पे जायोकी रोती रह जाती है क्योंकि सच में उसके पैर में लगी हुई थी और उसके घर में कोई दरवाजा भी नहीं खोलता, ना तो मिस चाय खोलती है ना शाबू खोलती है। अब वो कहती है इतनी ठंड में आखिर मैं जाऊं तो जाऊं कहाँ पे, मेरे पैर में सच में दर्द हो रहा है। ये सारी बातें फैंगलैंग सुन रहा था और वो वापस से आता है और जायोकी को उठा के अपने कमरे में ले जाता है। यहाँ पे मिस चाय और शाबू ने जान करके खुद के दरवाजे को बंद कर रखा था ताकि फैंगलैंग जायोकी को अपने साथ अपने घर पे ले जाए। यहाँ पे जायोकी अपने दर्द के कारण रो रही थी, जबकि मिस चाय को लग रहा था कि इन दोनों के बीच तो बहुत अच्छा मोमेंट चल रहा होगा। शाबू जोर जोर से रोने लगती है कि मेरी जायोकी के साथ में क्या हो रहा है, लेकिन मिस चाय तो बड़ी खुश हो रही थी। वहां हम सीन देखते हैं कि जायोकी के पैर पे जो लगी हुई थी तो फैंगलैंग उस पर पट्टी करता है और उसके बाद में उसे सुला के जाने लगता है। तो जायोकी फिर नौटंकी करती है कि तुम प्लीज मत जाओ, प्लीज मत जाओ, मेरी तबीयत खराब है, आज तो बिल्कुल मत जाओ। तो फैंगलैंग पहले तो बहुत मना करता है और उसे दूर रहने के लिए भी कहता है, लेकिन जब जायोकी नहीं मानती तो वो उसके बहुत ज्यादा करीब आ जाता है। पता चलता है कि वो जायोकी के पास नहीं आया था बल्कि रिमोट लेने के लिए आया था एसी का, और उसके बाद एसी ऑफ कर देता है। तब जायोकी कहती है कि नहीं नहीं, तुम्हें पता है ना कि मुझे कितनी ज्यादा ठंड लगती है और अगर मुझे जोर से ठंड लग गई रात में तो फिर आखिर मैं क्या करूंगी। तो फैंगलैंग भर भर के सारे ब्लैंकेट्स ले आता है और जायोकी के ऊपर डाल देता है। फिर जायोकी का नया नाटक कि अगर उसने रात में सारे ब्लैंकेट्स नीचे गिरा दिए तो फिर भी उसे ठंड लग जाएगी। तो अब जाके फैंगलैंग एक बेल्ट लेके आता है। पहले तो जायोकी डर जाती है कि अब उसके साथ क्या होने वाला है। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।
My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जायो की हद से ज्यादा नौटंकी कर रही थी ताकि फैंगलैंग उसके पास रह सके रात भर और वो काफी सारा ह्यूमन हार्मोन इकट्ठा कर सके और आखिर के अंदर फैंगलैंग जायोकी के लिए बेल्ट लेकर आया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सिक्स की शुरुआत होती है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि फैंगलैंग के हाथ में बेल्ट है और उससे वो आगे बढ़ रहा था। जायोकी डर चुकी थी, लेकिन अगले ही मोमेंट हमें पता चलता है कि फैंगलैंग उस बेल्ट से जायोकी को बांधने के लिए लाया था और पूरे के पूरे ब्लैंकेट से जायोकी को पैक कर देता है कि अब उसे कैसे ठंड लगेगी, अब वो कैसे ब्लैंकेट गिराएगी। लेकिन जायोकी तो एक एलियन है, कुछ ही देर बाद में वो अपनी पावर से उस बेल्ट को खोल के बाहर आ जाती है और फैंगलैंग के रूम में जाने की कोशिश करती है। तो फैंगलैंग भी बहुत स्मार्ट था, उसने खुद के रूम के लॉक को एक इलेक्ट्रिक लॉक के अंदर बदल दिया था कि कोई भी अगर टच भी करेगा तो उसे शॉक लगेगा। और हैंड टू हैंड वो असिस्टेंट हान को भी thank you बोलता है ये कहने के लिए कि तुमने मुझे अच्छा लॉक ला के दिया। जहाँ पे असिस्टेंट हान कहता है कि आप अभी तक इतनी रात को जा ही रहे हैं, चलिए मैं आपको लोरी गा के सुनाता हूँ। और फैंगलैंग इस बात से बड़ा इरिटेट हो जाता है कि आखिर असिस्टेंट हान उसे क्यों लोरिया सुना रहा है। जायो की उठती है तो वो हर जगह गर्मी ही गर्मी फील करती है क्योंकि उसके आसपास काफी सारे ब्लैंकेट्स थे। उसके बाद वो फैंगलैंग को ढूंढने के लिए पूरे घर में घूमती है, लेकिन फैंगलैंग उसे कहीं भी नहीं मिलता। लेकिन जाने से पहले वो जायोकी के लिए ब्रेकफास्ट छोड़ के गया था कि तुम ब्रेकफास्ट जरूर कर लेना। यहाँ पे जायोकी अब अपने घर पे लौटती है, काफी ज्यादा थकी हुई थी और शाबू को मिस चाय ने एक फटाका देके बिठाया था कि अगर जैसी जायोकी आए तो उसके लिए फटाका फोड़ना, क्योंकि ये तो सेलिब्रेशन का डे है। लेकिन जायोकी कहती कि जैसा तुम सोच रही हो वैसा कुछ भी नहीं हुआ था मेरे साथ में, मैं तो पूरी रात अकेली अपने ही कमरे के अंदर सो रही थी। फैंगलैंग तो मुझसे बात तक भी नहीं करता, मेरे पास तक भी नहीं आता, अब मुझे उसके लिए कुछ और सोचना पड़ेगा। जहाँ पे शाबू कहती है कि हो सकता है फैंगलैंग बहुत ज्यादा बिजी रहता है, अगर कैसा हो कि तुम उसके साथ में चौबीस घंटा रहो तो वो जरूर तुमसे बात कर सकता है। यानी कि शाबू और जायोकी ने नया प्लान सोचा कि अब जायोकी फैंगलैंग के ऑफिस में जाएगी उसके साथ में काम करने के लिए। यहाँ में फैंगलैंग दिखाया जाता है जो कि ऑफिस के अंदर काम कर रहा था और इसी वक्त एंट्री होती है जायोकी की, जो कि जाते ही फैंगलैंग के चिपक जाती है और कहने लगती है कि नहीं मुझे तुम्हारे साथ ही रहना है। फैंगलैंग यहाँ पे असिस्टेंट हान को ढूंढता है तो असिस्टेंट हान तो अपनी जगह पे था ही नहीं क्योंकि हान तो यहाँ पे छुपा हुआ था और वो जायोकी को दूर करता है और सीधा एक दीवार के ऊपर चिपका देता है कि आखिर तुम्हें क्या चाहिए। जहाँ पे जायोकी कहती है कि तुमने ही कहा था ना कि तुम मुझे कंपनसेट करोगे, जैसा मैं कहूंगी वैसा करोगे, तो अब करो, मुझे यहाँ पे जॉब चाहिए क्योंकि मैं तुम्हारे साथ में चौबीस घंटा रहना चाहती हूँ। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि तुम्हें पता भी है कि यहाँ पे हर किसी की जॉब नहीं लगती है, लेकिन तो भी जायो की बात नहीं मानती। तो अब फैंगलैंग कहता है कि ठीक है, अगर तुम्हें जॉब करनी है तो तुम्हें कुछ रूल्स फॉलो करने होंगे। पहले तीन रूल ये है कि यहाँ पे किसी को भी नहीं पता चलना चाहिए कि तुम और मैं एक रिलेशनशिप में है। दूसरा रूल कि मैं तुम्हारा बॉस हूँ, जैसा मैं कहूंगा तुम्हें वो काम करना पड़ेगा। और तीसरा रूल, तुम्हें ऑफिस के अंदर जो भी काम बताया जाएगा तुम्हें वो सारा काम बिना मना करे करना ही पड़ेगा। जायो की हर एक चीज के लिए बात मान जाती है और एक डेडिकेटिव एम्प्लॉय बनने के लिए तैयार हो जाती है। जहाँ पे फैंगलैंग को पता था कि जायो की काम नहीं कर पाएगी, लेकिन वो जायोकी की हरकतों को इग्नोर भी नहीं कर पाता क्योंकि जायोकी थी ही इतनी क्यूट। जिसके बाद में हम देखते हैं कि शाबू और चाय यहाँ पे जायोकी के बाहर आने का वेट कर रहे थे और हम देखते हैं कि जायोकी ने ऑफिस जाने के लिए एक बिल्कुल नया अवतार ले लिया था। पहली बार वो तैयार होकर अच्छे खासे कपड़े पहन के ऑफिस जाने के लिए तैयार हो चुकी थी। वो नीचे पहुंचती है और जाके सीधा फैंगलैंग की कार में बैठ जाती है। अब फैंगलैंग ठहरा इतने बड़े ऑफिस का ओनर, तो आखिर जायोकी उसकी कार में क्यों बैठेगी? लेकिन थी तो वो उसकी एक्स गर्लफ्रेंड। तो जायोकी कहती है मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ ना, तो मैं तुम्हारे साथ जा सकती हूँ। तो फैंगलैंग कहता है कि तुम्हारी डिक्शनरी के अंदर आज के बाद एक नया रूल ऐड करो कि तुम मुझसे दस मीटर हर वक्त दूर रहोगी। जायोकी को ना चाहते हुए भी ये बात माननी पड़ती है और बेचारी को कार से उतरना पड़ता है। उसके बाद वो पैदल पैदल अपने ऑफिस पहुंच जाती है और बहुत खुश होती है कि पहली बार वो इंसानों वाली लाइफस्टाइल को फॉलो करने वाली है कि कैसे कॉर्पोरेट में काम किया जाता है। उसे तो लग रहा था कि ऑफिस में जाने के बाद वो फैंगलैंग की हर जगह आसपास रहेगी, उसके साथ नाचेगी कूदेगी, हर वक्त साथ साथ में रहेगी, लेकिन ऐसा तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं था क्योंकि जब असिस्टेंट हान उसे अपनी जगह दिखाते हैं तो वो फैंगलैंग के ऑफिस से काफी ज्यादा दूर थी। वो हान से बहुत रिक्वेस्ट करती है कि मुझे फैंगलैंग के ऑफिस के पास रहने दो, तो हान जाके फैंगलैंग को कहता है कि वो ऐसा ऐसा कह रही है, तो फैंगलैंग उल्टा असिस्टेंट हान को कहते हैं कि अगर उसने फालतू की बात करी तो मैं उसे भी फायर कर दूंगा और तुम्हें भी फायर कर दूंगा। हान बेचारा वापस जाके जायोकी को अपनी लैंग्वेज के अंदर तोड़ मरोड़ के चीजें समझाता है और उसे सिखा देता है कि अभी के लिए तो तुम बैठ जाओ और अगर तुमने कुछ गड़बड़ करी तो वो तुम्हें और मुझे दोनों को निकाल देंगे, तुम बस यहाँ पे बैठ जाओ, ये जगह भी बहुत अच्छी है। और उसके बाद में जायोकी को काम करने के लिए भी दे दिया जाता है। उसका पहला काम था फोटोकॉपी करना, लेकिन जायोकी को फोटोकॉपी की मशीन चलानी नहीं आती थी, इसी के कारण वो बस चेक कर रही थी कि आखिर इसे चलाते कैसे और सीधा उसके अंदर अपना मुंह डाल देती है। इसी वक्त पीछे से फैंगलैंग का गुजरना होता है और फैंगलैंग जायोकी को ऐसी उल्टी सीधी हरकतें करते हुए देख लेता है, जहाँ पे वो जायोकी को कहता है कि तुम मेरे ऑफिस की पेपर, इंक, टाइम, बिजली सब वेस्ट कर रही हो, तुम्हारी पहली गलती यहाँ पे मान ली जाती है, अगर तुमने तीन गलतियां करी तो तुम्हें ऑफिस से निकाल दिया जाएगा, पहली गलती यही है तुम्हारी। जायोकी ने पहली बार तो कॉपीज करी थी तो उसे ढंग से अरेंज करना भी नहीं आया था। यहाँ पे सारे बोर्ड डायरेक्टर्स की मीटिंग चल रही थी और जायोकी भी यहीं पे खड़ी थी, जहाँ पे इनके सामने एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आई थी कि जो इनका लास्ट प्रोडक्ट था वो काफी ज्यादा नीचे गिर गया है, उसके रिव्यूज हद से ज्यादा खराब आ रहे हैं। ऐसा पहले कभी भी किसी प्रोडक्ट के साथ में नहीं हुआ, जहाँ पे फैंगलैंग का कहना था कि ये किसी बाहर के इंसान का काम नहीं है बल्कि किसी अंदर के इंसान का ही काम है, नहीं तो हमारे प्रोडक्ट के बारे में इतना डिटेल्स कैसे किसी को पता होगा। अब सबको अलग अलग काम दे दिया जाता है कि कौन सी टीम क्या काम करके उस फ्रॉड आदमी को बाहर निकालेगी और इन रिव्यूज को डिलीट करके वापस से अच्छा स्टेटस ये लोग कैसे मेंटेन कर सकते हैं। जायोकी फैंगलैंग को इतना काम करते हुए देख के तो बिल्कुल पागल हो गई थी। जैसे फैंगलैंग अपने ऑफिस के अंदर आता है तो जायोकी भी पीछे पीछे आती है, लेकिन दस मीटर की दूरी रखने के कारण वो फैंगलैंग से दूर रहती है और जोर जोर से डांस करने लगती है कि तुम कितने अच्छे तरीके से काम करते हो, मैं तो तुम्हें देख के पागल ही हो गई। तो फैंगलैंग कहता है कि वो तो ठीक है, लेकिन तुम्हारे पास कोई काम नहीं है क्या? तो जायोकी बस गलती से कह देती है कि नहीं, उसके पास कोई काम नहीं है। जिसके बाद तो फैंगलैंग ने पूरे ऑफिस का काम सिर्फ और सिर्फ जायोकी को करने के लिए कह दिया था। अब हर कोई ऊपर से लेके नीचे तक बिल्डिंग के अंदर जायोकी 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 ही चिल्ला रहा था और सारे एक्स्ट्रा काम बेचारी जायोकी से ही करवा रहे थे। जायोकी थका के बैठ भी गई तो भी फैंगलैंग उसे वापस से काम पे लगा देता है। जिसके बाद में हान उसके पास आता है और कहता है कि ये देखिए सब लोग काम पे लग गए हैं, सारे नेगेटिव रिव्यूज के बारे में पता लग गया है कि वो कहाँ से आ रहे हैं और उसके बाद में कंपनसेट किया जा रहा है जिसने हमारे प्रोडक्ट लिए हैं उनसे भी, और अगर किसी फर्म ने भी कुछ किया है तो उनसे भी। कहीं ना कहीं फैंगलैंग इन चीजों को देख के खुश था कि उसका पूरा स्टाफ फुर्ती से काम के अंदर लग गया था, लेकिन उसे इस बात की भी टेंशन हो रही थी कि आखिर उसी के ऑफिस में से ऐसा किया किसने होगा। तभी इन्हें आवाज आती है कि पीछे से बैठकर इनका अंकल हंस रहा था। हालांकि देख तो वो अपने मोबाइल में वीडियोस ही रहा था, लेकिन जब वो अपना चाय कॉफी लेने के लिए जाता है तो फैंगलैंग भी उधर ही पहुंच ही जाता है और कहता है कि आखिर ऐसा किसने किया होगा जो हमारी कंपनी के साथ इतना बुरा करना चाहता है। तो ये अंकल कहते हैं कि हाँ ये बात तो सच है, जरूर कोई अपना ही होगा। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि मैं जरूर उसे ढूंढ निकाल लूंगा। जहाँ पर ये अंकल कहता है कि तुमने इतनी ज्यादा न्यू हायरिंग कर ली है तो आखिर विश्वास किस पे किया जाएगा, अपने पुराने बंदों पे तो हर कोई विश्वास करता है, तुम्हें अपने नए लोगों को थोड़ा सोच समझ के हायर करना चाहिए। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि एक बार मैं इस प्रॉब्लम से निकल जाऊं उसके बाद हर किसी को लाइन के अंदर लगा दूंगा और सबसे पूछूंगा कि मेरे अलावा तुम और किस किस के लिए काम करते हो। और उसके बाद फैंगलैंग चला जाता है। ये अंकल डर गया था कि यहाँ पे कहीं इस अंकल की और फैंगलैंग की सौतेली माँ की पोल न खुल जाए, इसी के कारण वो अपनी बहन को कॉल लगाता है। तो फैंगलैंग की सौतेली माँ कहती है कि अरे तुम टेंशन क्यों लेते हो, उसे कौन सा कोई सबूत मिल जाएगा, जिस दिन एविडेंस मिलेगा उस दिन बात करेंगे, वो कभी पता नहीं लगा पाएगा कि इसके पीछे हम हैं। और कॉल कटने के हैंड टू हैंड बाद वो अपने बेटे यानी कि फैंगली को कॉल करती है तबीयत वगैरह पूछने के लिए। फैंगली तो इस वक्त इन्हीं लोगों के पास में था, यानी कि इसी शहर के अंदर था, तो वो किसी बुक शेल्फ के पास जाके खड़ा हो जाता है और उसी वक्त बातचीत करते करते गलती से शाबू उनके पास आ जाती है। तो फैंगली की माँ कहती है कि जब भी मैं तुम्हें कॉल करती हूँ तो हमेशा तुम्हारे आसपास चाइनीज लोग क्यों घूमते रहते हैं। तभी फैंगली बात पलटने के लिए कह देता है कि नहीं नहीं ये चाइनीज नहीं है, ये तो कोरियन है। और शाबू उसी वक्त कोरियन के अंदर, इंग्लिश के अंदर और जापानीज के अंदर बात करने लग जाती है। फैंगली कैसे तैसे करके फोन काटता है कि मुझे माँ पढ़ाई के लिए जाना है, मैं लाइब्रेरी के अंदर आया हुआ हूँ। और उसके बाद में फैंगली शाबू को कहता है कि तुम अलग अलग लैंग्वेजेस भी जानती हो, तुम कितनी ज्यादा टैलेंटेड हो। और उसके बाद में ये दोनों ही अब कंप्यूटर ठीक करने के लिए निकल जाते हैं, जहाँ पे शाबू के पास कोई कंप्यूटर था नहीं, लेकिन फैंगली उसे एक ऐसे सिस्टम के पास लेके जाता है जो कि उसकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है। शाबू जैसे उस कंप्यूटर को देखती है तो समझ जाती है कि ये कंप्यूटर जरूर उसकी मदद कर सकता है, उसके सिस्टम में जो भी ब्रेकडाउन आया है वो सारी चीजें ठीक हो जाएगी। लेकिन वो ये सारी चीजें फैंगली के सामने तो नहीं कर सकती, इसी के कारण वो फैंगली को जूस लेने के लिए भेज देती है और उसके बाद अपना हाथ सीपीयू के ऊपर रख के ही सारे सिस्टम को डायरेक्ट कनेक्ट कर लेती है और उसके बाद चीजों को ठीक करने लगती है। लेकिन इतनी ही देर में पीछे से फैंगली आ जाता है जो कि देख लेता है कि आखिर शाबू कर क्या रही थी। शाबू डर जाती है और उसे लगता है कि फैंगली को पता चल गया है कि आखिर वो क्या क्या कर सकती है। लेकिन फैंगली कहता है कि मैं पता लगा चुका हूँ कि तुम कितनी टैलेंटेड हो, तुम्हें डांस करना आता है, तुम्हें अलग अलग लैंग्वेजेस बोलना आता है, तुम्हें पेंटिंग करना आता है, तुम्हें कंप्यूटर ठीक करना आता है, तुम आखिर कितनी मल्टी टैलेंटेड हो। तब जाके शाबू कहती है कि अच्छा तुम टैलेंट की बात कर रहे थे क्या, हाँ वो तो सच बात है, लेकिन thank you कि तुम मुझे यहाँ तक लेकर आए। जहाँ पे फैंगली कहता है कि अरे मैं तो तुम्हारा बॉयफ्रेंड हूँ, मैं तुम्हारे लिए सारे काम कर सकता हूँ, ये तो एक छोटी सी बात थी। शाबू कहती है कि मैंने और भी चीज देखी है, जो रिलेशनशिप में होते हैं वो बहुत कुछ करते हैं, जैसे कि हक करते हैं, किस करते हैं, साथ में रहते हैं। वो और कुछ बोलने वाली होती है उससे पहले तो फैंगली उसका मुंह बंद करा देता है कि अरे अरे चुप हो जाओ, इससे ज्यादा मत बोलो। जिसके बाद सीन यहाँ जायोकी के ऊपर शिफ्ट होता है। अब यहाँ पे अलग अलग फ्लोर्स के ऊपर उसे जाना था, लेकिन उसी वक्त लिफ्ट खराब हो जाती है। तो शाबू यहाँ पे खुद की पावर का इस्तेमाल करने वाली थी, लेकिन उसे पता चलता है कि यहाँ पे तो कैमरे लगे हैं, इसी के कारण वो फायर एग्जिट पे जाती है सीढ़ियों के रास्ते पे, लेकिन वहाँ पे भी कैमरे लगे थे। तो अब ना चाहते हुए भी जायोकी को सीढ़ियों से उतर चढ़ के पूरा काम करना पड़ता है और वो बहुत बुरी तरीके से थक जाती है। ये चीज फैंगलैंग भी देख रहा था। जब जायोकी अपना ऑफिस टाइमिंग खत्म करके घर आती है तो बहुत बुरी तरीके से थक जाती है और सीधा बेड पे सो जाती है। शाबू कहती है कि इंसानों को इतना काम करना पड़ता है, ये तो मुझे कभी पता ही नहीं था। तो जायोकी और शाबू दोनों डिस्कस करते हैं कि हाँ, इंसानों की जिंदगी एलियंस जैसी नहीं है, इन्हें अगर खाना है तो कमाना पड़ेगा, यही इंसानों का डेली रूटीन होता है। यहाँ पे पहली बार शाबू ने जायोकी को एक बाल दिखाया कि ये देखो टेंशन के कारण तुम्हारा बाल टूट गया है। जायोकी भी रोने लग जाती है और खुद के टूटे हुए बाल को वापस सर में लगाने की कोशिश करती है और कहती है कि हार्ड वर्क तो हो गया, अब मुझे स्मार्ट वर्क करना ही पड़ेगा। अगले दिन वापस से जायोकी एक नए कॉन्फिडेंस के साथ में ऑफिस पहुंच जाती है और यहाँ पे जब उसे कॉपीज करने के लिए दिया जाता है तो वो शाबू को कॉल करती है। शाबू अपने इंटरनेट से उस प्रिंटर को कनेक्ट कर लेती है और उसके बाद में जायोकी के लिए जितनी मन चाहे उतनी कॉपियां निकाल देती है। उसके बाद में जायोकी ऐसे छुपी हुई जगह पे जाती है जहाँ पे वो सारे पेपर्स को अलग अलग करके जमा देती है, स्टेपल भी कर देती है। यानी कि जायोकी ने अपना काम बहुत ही कम टाइम के अंदर और बिना मेहनत के कर लिया था। उसके बाद वापस एक बोर्ड मीटिंग होती है जिसके बाद हम देखते हैं कि फैंगलैंग तो यहाँ पे अपना काम कर रहा था और जायोकी असिस्टेंट हान के पास गई थी। तो पता चलता है कि असिस्टेंट हान यहाँ पे टाइम पास करने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग देख रहा था। तो जायोकी पूछती है कि ये क्या चीज होती है, तो असिस्टेंट हान उसे लाइव स्ट्रीमिंग के बारे में सब कुछ बताता है कि कोई भी अगर एक्टर या फिर एक्ट्रेस होते हैं तो वो चीजों को प्रमोट करने के लिए लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं, इससे काफी सारी ऑडियंस को नई नई चीजों के बारे में पता चलता जाता है। लेकिन वो जायोकी को ये भी समझाता है कि देखो प्लीज तुम बताना मत कि मैं अपने फ्री टाइम के अंदर फोन चलाता रहता हूँ। इसी वक्त पीछे बैठे हुए फैंगलैंग को समझ नहीं आता कि आखिर ये दोनों हंस हंस के क्या बातें करते हैं। इसी क्यूरियोसिटी के चक्कर में वो दोनों के पास आ जाता है और पूछने लग जाता है कि बताओ आखिर तुम दोनों क्या बात कर रहे थे। तो असिस्टेंट हान और जायोकी दोनों ही चुप हो जाते हैं कि नहीं नहीं हम तो बस काम से रिलेटेड बातें कर रहे थे। इसके बाद में एक और मीटिंग स्टार्ट होती है और इस बार भी सारे बोर्ड मेंबर साथ में ही बैठे थे। ये कहते हैं कि पहले से जितने भी रिव्यू थे वो सब तो हटा दिए गए हैं, वापस से पॉजिटिव रिव्यू भी डाले गए हैं, लेकिन हमारी जितनी भी ऑडियंस थी वो जा चुकी थी, वो कहीं ना कहीं नेगेटिव हो गई है। अब इन चीजों को ठीक कैसे किया जाए। फैंगलैंग सबसे एडवाइस मांगता है कि हमें कोई न्यू स्ट्रेटेजी अपनानी होगी। किसी के पास कोई भी आइडिया नहीं था। तभी यहाँ पे जायोकी बोल पड़ती है कि हमें लाइव स्ट्रीमिंग करनी चाहिए। फैंगलैंग को जायोकी का आइडिया बहुत ही बकवास लगता है, लेकिन जब सारे बोर्ड मेंबर्स को वो समझाती है कि लाइव स्ट्रीमिंग से हम हमारे ऑडियंस को अपनी तरफ बुला सकते हैं, अपने प्रोडक्ट के बारे में दिखा सकते हैं, वापस से उन्हें ट्रस्ट करवा सकते हैं, तो चीजें ठीक हो जाएंगी। सारे बोर्ड मेंबर्स मान जाते हैं और आखिरकार फैंगलैंग को भी हाँ करना पड़ता है। अब जायोकी अपनी प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने के लिए, ऑडियंस को दिखाने के लिए कि उनके प्रोडक्ट कितने अच्छे हैं, वो लाइव स्ट्रीमिंग पे चली जाती है। लेकिन कमेंट्स आते हैं कि तुमने तो फिल्टर इस्तेमाल किया है और तुम्हारा ये जो प्रोडक्ट है वो आराम से बहुत जल्दी उतर जाएगा। तो जायोकी सबको चैलेंज करती है कि मैं इस प्रोडक्ट को लगाने के बाद में अब जिम भी करके दिखाऊंगी। यहाँ पे हम फैंगलैंग और असिस्टेंट हान को देखते हैं जो कि अपने काम के सिलसिले में यहाँ से निकल ही रहे थे, इन्हें जायोकी नहीं दिखती है। तो हान कहता है कि जायोकी अपनी लाइव स्ट्रीमिंग के लिए अभी जिम गई होगी, यहाँ से बड़ा पास में ही है, क्या हम चल सकते हैं। लेकिन फैंगलैंग कहता है कि तुम्हें तुम्हारी नौकरी प्यारी है या फिर मैं तुम्हारा रेजिग्नेशन लेटर खुद लिखूं। तो हान बिल्कुल चुप हो जाता है कि नहीं नहीं जाने दो जाने दो, हम नहीं बात करेंगे इस टॉपिक पे। यहाँ जायोकी कंटिन्यूअसली जिम करती जा रही थी और साथ में लाइव स्ट्रीमिंग भी करती जा रही थी ताकि वो लोगों को दिखा सके कि उसका मेकअप कितना परफेक्ट है और वो बिल्कुल भी स्वेट आने के बावजूद भी नहीं हटता है। अब ये चीज फैंगलैंग भी देखता है और उसे पता चलता है कि यहाँ पे जो हेट कमेंट्स आ रहे हैं, कोई लोग ऐसे हैं जो कि उन कमेंट्स को अच्छा करते जा रहे हैं और अच्छे रिव्यूज देते जा रहे हैं। तो फैंगलैंग भी एक कंप्यूटर लेके बैठ जाता है और अच्छे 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 कमेंट्स करने लगता है और साथ ही में जो खराब कमेंट्स कर रहा था उन्हें भी बताते हैं कि नहीं, जो तुम सोच रहे हो वो गलत है। यहाँ पे शाबू और मिस चाय भी इसी काम को करने के लिए बैठ जाते हैं, यानी कि एक साथ में पूरा ऑफिस लग जाता है खुद ही की लाइव स्ट्रीमिंग को ठीक करने के लिए। लेकिन अभी भी लाइव स्ट्रीमिंग पे कमेंट्स आ रहे थे कि जायोकी ने जो प्रोडक्ट यूज करे हैं क्या वो वाटरप्रूफ है या नहीं है, इसके ऊपर कैसे ट्रस्ट किया जाए। तो जायोकी कहती है ठीक है, फिर मैं आज की आज तुम्हें स्विमिंग करके दिखाऊंगी इसी मेकअप के अंदर। जायोकी रेडी हो जाती है स्विमिंग के लिए और उसके बाद पानी के अंदर कूद जाती है। लेकिन कुछ ही मिनट के बाद में पता चलता है कि जायोकी के पैर के अंदर एक अजीब ही तरीके का दर्द हुआ और वो डूबने लग रही थी। तभी यहाँ पे फैंगलैंग गुजर रहा था और वो जायोकी को डूबता हुआ देख लेता है और सीधा पानी में जंप कर जाता है। और इसी के साथ गाइज ये एपिसोड यहाँ पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि जायोकी जो थी उसे अब फैंगलैंग की कंपनी के प्रोडक्ट को काफी ज्यादा प्रमोट करना था, इसीलिए वो लाइव स्ट्रीमिंग कर रही थी और इसी के साथ में उसने पूल के अंदर जंप भी किया था जहाँ पे वो डूबने लगी थी और साथ ही में फैंगलैंग उसे बचाने के लिए आया था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवन की शुरुआत होती है, जहां हम देखते हैं कि जायोकी काफी ज्यादा डूब रही है और आसपास कोई था भी नहीं। उसी वक्त फैंगलैंग यहाँ पे पहुंच गया था क्योंकि वो जायोकी के ऊपर कंटिन्यूसली नजर रख ही रहा था और सीधा पानी में कूद के उसकी जान बचा लेता है और उसे बाहर निकाल के ले आता है। मना भी करता है कि अब तुम्हें लाइव स्ट्रीमिंग करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जहाँ पे जायोकी कहती है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, सारे लोग मुझे देख रहे हैं, इतने सारे लोग आखिर हमारे प्रोडक्ट को ही तो देखने आए हैं। जायोकी के पैर में लगी हुई थी, फिर भी वो अपने लाइव स्ट्रीमिंग पे आके कहती है कि देखिए हमारी कंपनी का मेकअप कितना अच्छा है जो अभी तक ड्रेन नहीं हो रहा है। इसी वक्त फैंगलैंग भी आता है और वहाँ पे जितनी भी ऑडियंस थी, जहाँ पे काफी सारी लड़कियां थी, वो सब फैंगलैंग को देख के काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रही थी। तभी अब जायोकी अपनी ही कंपनी के मेकअप को और प्रमोट करने के लिए और उसकी ज्यादा क्वालिटी दिखाने के लिए सीधा जिम के अंदर चली जाती है और वहाँ पे जिमिंग करने लगती है। फैंगलैंग को लगता है कि जब उसकी एक एम्प्लॉय इतना कुछ कर सकती है तो आखिर वो क्यों नहीं कर सकता। इसी के कारण फैंगलैंग भी जायोकी को ज्वाइन कर लेता है और कंटिन्यूसली उसके साथ में भी जिमिंग करता रहता है। एक वक्त ऐसा आता है कि जब फैंगलैंग और जायोकी एक साथ में एक्सरसाइज कर रहे थे और जायोकी और फैंगलैंग काफी ज्यादा नजदीक भी आ गए थे। दोनों एक दूसरे से दूर जाते हैं, लेकिन तभी फैंगलैंग सीधा जायोकी के ऊपर गिर जाता है, जहाँ पे जितनी भी ऑडियंस इन दोनों को देख रही थी वो भर भर की कमेंट बस यही करती है कि ये दोनों कितने प्यारे कपल है, काश कैसा हो कि अगर ये दोनों रियल की कपल हो, ना कि कोई शो ऑफ वाले कपल। ये सारी चीजें असिस्टेंट हान भी देख रहा था और काफी ज्यादा खुश हो रहा था। तभी फैंगलैंग को फील होता है कि कहीं ना कहीं जायोकी उसे टच कर रही है, इसी के कारण वो खड़ा हो जाता है और यहाँ से जाने लगता है। जायोकी जिसके बाद में वापस अपने ऑडियंस से बात करती है और कहती है कि देखिए मुझे कितना ज्यादा स्वेट आ रहा है, लेकिन फिर भी हमारा जो प्रोडक्ट है वो बहुत अच्छा है। फैंगलैंग भी खुद के प्रोडक्ट के बारे में बताने के लिए आता है, आगे बढ़ता है और जायोकी के इवेंट फेस पे टच भी करता है कि हाँ सच में हमारा प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। लेकिन अभी भी कमेंट सिर्फ और सिर्फ इन दोनों के आपस के कपल के बारे में आ रहे थे, ना कि प्रोडक्ट को लेकर। जिसके बाद में जायोकी फैंगलैंग को thank you करती है कि आज फैंगलैंग ने उसकी बहुत मदद करी, अकेली जायोकी ने सारा काम नहीं किया बल्कि फैंगलैंग ने भी काफी सारी चीजें उसके साथ में ही करी। इन सब चीजों के लिए फैंगलैंग भी काफी ज्यादा अच्छा फील कर रहा था और जायोकी को कहता है कि ठीक है तो फिर आज तुम्हें डिनर मेरी तरफ से। जायोकी को लग रहा था कि फैंगलैंग और उसके बीच में कुछ ना कुछ तो नजदीकियां आई ही है, इसी के कारण वो उसे thank you बोलती है, दिल वाले काफी सारे हार्ट भी बना के देती है। लेकिन फैंगलैंग को तो ये सब चीजें पसंद भी नहीं थी और उसे अच्छा भी नहीं लगता। जायोकी को लगता है कि जरूर फैंगलैंग अब उसे घर के अंदर आने देगा। लेकिन फैंगलैंग उसे दरवाजे पे ही रोक देता है और कहता है, अंदर क्यों आ रही हो? तो जायोकी कहती है कि देखो ना, मेरे घर पे भी कोई भी नहीं है, जैसे शाबू आ जाएगी मैं चली जाऊंगी, और वैसे भी तुम अकेले ही तो हो, तुम्हें मेरी कंपनी बहुत अच्छी लगेगी, मैं तुम्हारे घर पे आ जाती हूँ। लेकिन फैंगलैंग उसे ऐसा करने के लिए मना कर देता है और इतनी ही देर में पता चलता है कि यहाँ पे शाबू के साथ में ली भी पहुंच गया है। शाबू और ली जो कि एक कपल है वो आपस में बात करते हुए आ रहे थे, हंसते खेलते हुए आ रहे थे और ली शाबू को बताता है कि देखो अगर हमें डिनर पे जाना है तो मैं अपने भाई से कैसे पैसे मांगता हूँ। ली फैंगलैंग को कॉल करता है और बताता है कि भाई मेरे पैर पे लग गई है, आप प्लीज मुझे पैसे भेजिए। ये सारी चीजें फैंगलैंग अपनी आंखों से देख रहा था कि ली ने उसे झूठ बोला है। जिसके बाद तो अब फैंगलैंग ने अपने ही भाई को एक सजा दे दी, उसके सर पे उसे एक फ्रूट बास्केट दे के बैठा दिया कि अब बैठा रहे और अपनी सजा काट बैठ के। जिसके बाद में ली यहाँ पे शाबू और जायो की दोनों को कहता है कि प्लीज समझाओ ना भाई को, ये मेरे साथ में बहुत ज्यादा ही कर रहे हैं। तो जायो की फैंगलैंग को कहती है कि अरे इसे माफ कर दो ना, इसने जानबूझ के थोड़ी ना ऐसा किया। लेकिन तभी यहाँ पे ली खड़ा होता है और जायोकी के पास में आता है और कहता है कि एक सेकंड, आखिर मैंने तुम्हें पहले भी देखा है। और ली को याद आ जाता है कि वो तो उसके भाई के साथ में स्विमिंग पूल के अंदर थी, तो इसी के कारण वो जायोकी को बार बार में भाभी यानी कि सिस्टर इन लॉ कहने लगता है। फैंगलैंग उसे मना भी करता है कि तुम गलत सोच रहे हो, वो तुम्हारी सिस्टर इन लॉ नहीं है। जहाँ पे ली कहता है कि अरे भाई आप तो रिलेशनशिप में आकर आपने इवन मुझे बताया तक भी नहीं। लेकिन तभी ली को एक चीज और कनेक्ट होती है कि आखिर शाबू और जायोकी दोनों एक दूसरे को कैसे जानते हैं। यहाँ पे जायोकी और शाबू दोनों ही डर गए थे कि कहीं ली को इसकी सच्चाई ना पता चल जाए कि ये दोनों तो पहले से ही मिली हुई लड़कियां हैं और इन दोनों को फंसाने की कोशिश कर रही है। लेकिन तभी ली कहता है कि जरूर तुम दोनों भूल गई होंगी बताना कि तुम दोनों एक दूसरे को आपस में जानती हो, लेकिन ये तो कितनी अच्छी बात है। और उसके बाद वो वापस से फैंगलैंग को कहता है कि आपने ये अच्छा नहीं किया, आपने गर्लफ्रेंड बना ली और मुझे बताया तक नहीं। जिसके बाद तो फैंगलैंग उसे उठाता है, गर्दन से पकड़ता है और ले जाता है कि अच्छा तुझे तो मैं बताता हूँ, चल यहाँ से। इसके बाद ये दोनों गाड़ी में बैठ के कहीं बाहर की तरफ जाने लगते हैं, जहाँ पे ली कहता है कि भाई मुझे माफ कर दो, मैं आज के बाद कभी झूठ नहीं बोलूंगा। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि देखो सजा तो तुम्हें मिलनी चाहिए, तुमने मुझसे झूठ बोला, तुम अपने काम के ऊपर फोकस करना चाहते थे लेकिन तुम आगे लड़की के ऊपर फोकस कर रहे हो, ऐसे काम नहीं चलेगा। ये बात उस वक्त भी हुई थी जब जायो के सामने बैठी थी और जायोकी ने कहा भी था कि तुम ऐसा क्यों कह रहे हो, क्या शाबू ली के साथ रहती है तो क्या ये कोई टाइम पास है? ये कोई टाइम पास नहीं है, ये दोनों एक साथ में और खुश है। यही बातें फैंगलैंग को याद भी आने लगती है। तो फैंगलैंग कहता है ठीक है तुम्हें उसके साथ रहना है तो रहो, लेकिन मुझसे कभी झूठ मत बोलना। इस चक्कर के अंदर फैंगली जोर से आके फैंगलैंग को गले लगा लेता है और फैंगलैंग कहता है कि ये सारी चीजें मेरे साथ मत करो, दूर रहो मुझसे। जिसके बाद में सीन यहाँ जायोकी और शाबू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये दोनों मिलकर प्लानिंग बनाते हैं कि आखिर अब ये फैंगलैंग के पास में कैसे जा पाएंगे। पता चलता है कि शाबू और ली की तो अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी है, इन दोनों के बीच में बहुत अच्छे से बन रही है, लेकिन जायोकी अभी भी फैंगलैंग के करीब नहीं आ पा रही है। कैसा हो कि अगर वो उसके ऑफिस में जाए और उसे बातचीत करने की और ज्यादा कोशिश करे। अगले दिन जायोकी फिर से फैंगलैंग के पास जाके उसे बात करने लगती है और कहने लगती है कि क्या तुम्हें मुझसे कुछ कहना है, क्या कल रात को तुम कुछ कहने वाले थे, तो मुझे सब कुछ कह सकते हो। जहाँ पे फैंगलैंग उसे कहता है कि हाँ तुम्हें बस सिर्फ और सिर्फ हार्डवर्क करना चाहिए और पूरे दिन काम करना चाहिए। बेचारी जायोकी चुपचाप आके अपनी सीट पे बैठ जाती है, लेकिन तभी उसे दिखाई देता है कि जो हान है वो काफी ज्यादा रो रहा है और परेशान हो रहा है। पूछने पे पता चलता है कि हान के पास में बहुत सारा काम है और अगर उसने थोड़ा सा भी काम कम किया तो उसकी बॉस डिसअपॉइंट हो जाएंगे, यानी कि फैंगलैंग, और उसे काम से निकाल देंगे। तो इसी के कारण उसे अच्छे से काम करना पड़ेगा। और जायोकी कहती है तो कोई बात नहीं, इसमें मैं तुम्हारी मदद कर दूंगी। रात होने के बाद तक भी असिस्टेंट हान तो चला जाता है, लेकिन जायोकी रात भर बैठ के काम ही करती रहती है। फैंगलैंग उसे चलने के लिए भी कहता है कि तुम चलो, लेकिन जायोकी कहती है कि नहीं कोई बात नहीं, मुझे काम पूरा करना है। फैंगलैंग इस बात से बड़ा इंप्रेस हो जाता है, जाने लगता है, लेकिन तो भी जाते जाते जायोकी को देख ही रहा था, वो भी बिल्कुल चोरी छुपे। लेकिन तभी असिस्टेंट हान उसे ऐसे करते हुए देख लेता है। तो फैंगलैंग कहता है कि नहीं नहीं मैं तो बस डस्ट देख रहा था, मैं थोड़ी ना उसे देखूंगा। नेक्स्ट डे यहाँ पे सारे लोगों की एक साथ में मीटिंग होती है, तो यहाँ पे प्रेजेंटेशन के लिए मैनेजर्स को बुलाया जाता है। जायोकी ने ये बात सुनी ही नहीं और सीधा जाके खड़ी हो गई और उसके बाद में बोलने लग जाती है, प्रेजेंटेशन देने लग जाती है, क्योंकि उसने खुद के काम के ऊपर काफी ज्यादा research की थी। जिसके बाद में जायोकी बोलने लगती है कि इनकी टोटल फाइव कॉम्पिटिटर्स कंपनीज है जिनके पास में अपने स्टार प्रोडक्ट है, हर किसी के पास में नेचुरल प्रोडक्ट है और कस्टमर को अपनी तरफ करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे स्टार प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन हमारे पास कोई भी ऐसा सिग्नेचर प्रोडक्ट नहीं है। कैसा हो कि अगर हम किसी सिग्नेचर प्रोडक्ट को ढूंढे और उसके ऊपर काम करें और उसके बाद में लोगों के बीच में प्रमोट करें तो कैसा होगा। असिस्टेंट हान जायोकी को कहता है कि जायोकी ये तुम्हारा टर्न नहीं था, मैनेजर्स को बुलाया गया था। बेचारी जायोकी काफी ज्यादा एम्बेरस हो जाती है और वापस से अपनी जगह पे आके बैठ जाती है, जहाँ पे एक बार फिर से मैनेजर्स के बीच में बात होने लगती है। लेकिन कहीं ना कहीं फैंगलैंग को ये आइडिया बहुत ज्यादा पसंद आता है। वो कहता है ये बात तो बिल्कुल सच है, हमारे साथ में जितने भी कॉम्पिटिटर्स हैं उन सबके पास में research की कंपनीज है। बाकी सारे लोग भी कहने लगते हैं कि हाँ research कंपनी होने के कारण ही उनके पास में न्यू प्रोडक्ट की जानकारी रहती है, कैसा हो कि हमारे पास में भी एक research डिपार्टमेंट स्टार्ट हो जाए। फैंगलैंग इस बात के लिए ओके कर देता है, यानी कि इस कंपनी के अंदर एक न्यू research डिपार्टमेंट ओपन होने वाला था। जायोकी जिसके बाद में घर आती है, लेकिन रात में वो हद से ज्यादा थकी हुई थी क्योंकि उसके पास में भर भर के काम था और साथ ही में अब तक वो सारे अमीर लड़कों को कैसे पटाया जाए इस तरह की मैगजीन भी पढ़ पढ़ के थक गई थी। तो अब वो शाबू को कहती है कि मैं ऐसे मैगजीन बिल्कुल नहीं पढ़ सकती, ये मेरी बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर पा रहे, फैंगलैंग तो मुझसे इन चीजों के लिए बात तक भी नहीं करता, आखिर मैं उसे कैसे बात करूंगी। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगलैंग की स्टेप मॉम के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि खुद ही के भाई से बात कर रही थी। उसका भाई बताता है कि फैंगलैंग जल्द ही एक न्यू प्रोजेक्ट ओपन करने वाला है, एक नया डिपार्टमेंट ओपन करेगा, research डिपार्टमेंट, जहाँ पे फैंगलैंग की सौतेली माँ कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, जो हमारा डायरेक्टर है वो उसे किसी भी तरीके का फंड नहीं देगा, इवन वो तो उसे मिलता तक नहीं है। जिसके बाद में अगले दिन दिखाया जाता है कि फैंगलैंग यहाँ पे अपने डायरेक्टर से मीटिंग के लिए वेट कर रहा था। असिस्टेंट हान ने डायरेक्टर के असिस्टेंट से बात करी थी और मीटिंग फिक्स कराई थी, लेकिन हान के पास में मैसेज आता है कि जो डायरेक्टर है वो काफी ज्यादा बिजी है। तो इस बात से हान को और फैंगलैंग को समझ में आ जाता है कि डायरेक्टर जो है वो मिलना ही नहीं चाहते, बल्कि बार बार में मिलना अवॉइड कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। रात को एक पार्टी होने वाली है जिसके अंदर फैंगलैंग कुछ भी करके उनसे बात कर ही लेगा। जिसके बाद में सीनियर जायोकी के ऊपर शिफ्ट होता है, जो कि यहाँ पे रिफ्रेशमेंट्स ले ही रही थी। तभी यहाँ पे उसे दो लड़कियां बताती है एक पार्टी के बारे में, लेकिन जायोकी कहती है कि उसे किसी पार्टी के बारे में नहीं पता, आखिर कौन सी पार्टी होने वाली है। ये लड़कियां बताती है कि रात में सारे अपर लेवल की स्टाफ की पार्टी होने वाली है जिसके अंदर हमारे न्यू प्रोडक्ट लॉन्च होते हैं, इस बारे में भी पता चलता है। साथ ही में और भी अगर कोई काम रहता है ऑफिस से रिलेटेड तो भी पता चलता है, लेकिन उसमें बहुत कम लोग जा सकते हैं। तभी यहाँ पे फैंगलैंग आता है और इन लड़कियों को भगा देता है कि तुम्हारे पास गॉसिप करने के अलावा कोई काम नहीं है कि जाओ यहाँ से। और जायोकी को दो बड़े बड़े बॉक्स देता है कि बैठ के तुम बस पढ़ाई करो, स्टडीज करो। जायोकी बेचारी घर आ जाती है, बॉक्स में से निकाल के सारे प्रोजेक्ट वगैरह पढ़ने लगती है और बहुत ज्यादा थक भी जाती है। लेकिन तभी शाबू यहाँ पे दूसरा बॉक्स खोलती है जिसके अंदर उसे बहुत ही ब्यूटीफुल सी ड्रेस और साथ ही में सबसे एक्सपेंसिव शूज दिखाई देते हैं और साथ ही में एक नोट भी था जो कि रात में आठ बजे मिलने के लिए लिखा हुआ था। जायोकी और शाबू दोनों को ही लगता है कि हो सकता है कि फैंगलैंग से कोई गलती हुई हो, वो जरूर किसी और से मिलना चाहता हो और गलती से ये बॉक्स मेरे पास आ गया हो। लेकिन तभी यहाँ पे मिस चाय आ जाती है जो कि बताती है कि ये अब तक की सबसे एक्सपेंसिव ड्रेस है जो कि अभी अभी दो दिन पहले लॉन्च हुई है और ये हील्स ये तो सबसे ज्यादा अच्छे हैं, इसका न्यू कलेक्शन अभी अभी आया है जिसके बहुत ही कम पीसेज हैं, ये मुझे बहुत अच्छे लग रहे हैं, क्या तुम्हें फैंगलैंग ने ये गिफ्ट किए हैं? तब जाके जायोकी और शाबू को समझ में आता है कि फैंगलैंग ने ही ये चीजें जायोकी के लिए भेजी है क्योंकि वो उसे पार्टी में अपने साथ लेके जाना चाहता है। हालांकि जायोकी को जाने में कोई इंटरेस्ट तो नहीं था, लेकिन शाबू उसे बताती है कि रात में वहाँ बहुत अच्छी अच्छी सी खाने पीने की चीजें मिलेगी, इसी के कारण जायोकी वहाँ जाने के लिए ओके कर देती है। यहाँ फैंगलैंग और असिस्टेंट हान दोनों ही आठ बजने के बाद में जायोकी का वेट करते हैं, लेकिन हान कहता है कि अगर मुझे कोई नोट देता सिर्फ आने के लिए कि हाँ आ जाओ तो मैं तो कभी नहीं आता। तो फैंगलैंग कहता है तो मैं और कैसे बोलूंगा, तुम खुद बताओ। असिस्टेंट हान एक्टिंग करके बताता है कि तुम्हें उसके पास जाना चाहिए था, उसे प्रपोज करना चाहिए था, तुम मेरी डेट बनो ऐसा कहना चाहिए था, तब जाके वो तुम्हारे पास में आती। ऐसे आखिर कैसे काम चलेगा। इतनी ही देर के अंदर तो यहाँ पे जायोकी पहुंच जाती है जो कि बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रही थी उस ड्रेस के अंदर। फैंगलैंग तो ऑलमोस्ट पांच मिनट के लिए रुक ही जाता है और बस देखने लग जाता है कि ये सब क्या हो रहा है। बहुत मेस्मराइजिंग था उसके लिए। जायोकी आगे बढ़ती है क्योंकि उसे हील से चला नहीं जा रहा था और वो सीधी आके फैंगलैंग के ऊपर ही गिरती है। इनका अच्छा सा एक मूवमेंट होता है और उसके बाद में ये गाड़ी में बैठ के उस पार्टी के लिए चले जाते हैं, लेकिन दोनों बिल्कुल चुप थे। तभी यहाँ पे असिस्टेंट हान सोचता है कि दोनों के बीच में बात तो करानी पड़ेगी, इसलिए कोई छोटी मोटी बात कर देता है। लेकिन इस बात के चक्कर में फैंगलैंग और जायोकी दोनों ही आपस में झगड़ा कर लेते हैं। तो जायोकी कहती है आखिर तुम मुझे अपने साथ लेकर क्यों आए? तो फैंगलैंग कहता है वो तो तुम्हें जाने से ही पता चलेगा। लेकिन जायोकी कहीं ना कहीं खुश थी कि एटलीस्ट फैंगलैंग उसे लेकर तो आया। यहाँ पर अंदर जाने के बाद में ये दोनों साथ साथ एंट्री करते हैं। यहाँ फैंगलैंग और जायोकी कुछ ना कुछ छोटी मोटी चीजें खाने लगते हैं, लेकिन तभी यहाँ पे काफी सारी लड़कियां आ जाती है जो कि फैंगलैंग को डेट करने के लिए कहती है। लेकिन जायोकी आती है और उन लड़कियों को मक्खियों के जैसे हटा देती है कि हटो हटो, ये तो मेरे साथ आया है, इसे डेट की कोई जरूरत नहीं है। और फिर जायोकी ये भी कहती है कि देखो तुम मुझे लाए हो, इसमें तुम्हारा कितना फायदा हो रहा है, अगर मैं नहीं आती तो ये लड़कियां तुम्हें परेशान कर देती। जिसके बाद में फैंगलैंग सही मौका देखता है और अपने डायरेक्टर के पास में जाता है और बातचीत करने लगता है अपने नए प्रोडक्ट के बारे में, जिसके बारे में इस डायरेक्टर को पहले से ही पता था। लेकिन वो फैंगलैंग की बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देता और कहता है कि हमारे पास में पहले से ही बहुत सारे प्रोजेक्ट है, कुछ प्रोजेक्ट तो ऐसे भी हैं जो कि बिल्कुल भी कमा के नहीं दे रहे हैं, आखिर नए प्रोजेक्ट में पैसा लगाने की क्या जरूरत है, तुम जो भी काम कर रहे हो बहुत अच्छा काम कर रहे हो, उसी पे फोकस करो, कोई नया काम मत करो। सेम टाइम पे हम जायोकी को देखते हैं जो कि दूर खड़ी होकर देख रही थी कि बेचारी एक वेट्रेस से एक अमीर लड़की के ऊपर ड्रिंक गिर जाती है और उसके सैंडल्स खराब हो जाते हैं। तो जायोकी उस वेट्रेस को बचाने के लिए आगे बढ़ती है और कुछ बातें बोलती है कि बड़े बड़े लोगों में दिमाग तक नहीं होता। ये बातें सुन के सामने वाली लड़की ऑफेंड हो जाती है और फिर जायोकी से झगड़ा करने लगती है। तो जायोकी कहती है कि मैंने ये बात तुम्हें थोड़ी ना कही, तुम इस लड़की के ऊपर क्यों चिल्ला रही हो और मुझसे भी क्यों बात कर रही हो। ये लड़की बिल्कुल पागल हो गई थी और जायोकी से ऑलमोस्ट झगड़ा करने लगती है और कहती है इतनी महंगी ड्रेस और इतने महंगे शूज ये तुम्हारे तो बिल्कुल नहीं है, तुमने या तो चोरी किए होंगे या फिर कोई सेकंड कॉपी खरीदी होगी। जायोकी इस लड़की से नहीं झगड़ा करती। इस लड़की के पास में एक और लड़की खड़ी थी जिसका नाम मांगफी था और वो अपनी फ्रेंड के लिए बार बार जायोकी से माफी भी मांगती है, लेकिन ये नाना नाम की लड़की बात नहीं मानती और जायोकी को सीधा धक्का दे देती है। जायोकी ऑलमोस्ट गिरने ही वाली थी, लेकिन तभी यहाँ पे एक लड़का आ जाता है जो कि जायोकी को गिरने से बचा लेता है। ये लड़का यहाँ से जाने ही वाला था, लेकिन तभी जायोकी उसे पूछती है कि क्या हम दोनों पहले भी मिले हैं, लेकिन ये लड़का मना कर देता है क्योंकि जायोकी को पहली बार ऐसा लगा था किसी इंसान को देख के कि वो उसे जरूर मिली हुई है। वो लड़का वहाँ से चला जाता है, लेकिन ये लड़कियां अभी भी उसका पीछा नहीं छोड़ रही थी। जायोकी वापस से फैंगलैंग के पास आ जाती है, लेकिन उसे पता चलता है कि उसके कान का इयररिंग गायब हो गया है। इसी वक्त अब यहाँ पे जो डायरेक्टर थे वो किसी चीज को लेके बात करने लगते हैं और किसी नए प्रोडक्ट के बारे में भी बातचीत करने लगते हैं। साथ ही में यहाँ पे डायरेक्टर की नीज भी आती है। पता चलता है कि जिस लड़की की फ्रेंड से थोड़ी देर पहले जायोकी झगड़ा करके आई है वो लड़की डायरेक्टर की नीज है। इसका मतलब है कि जायोकी ने तो एक बहुत बड़ा पंगा क्रिएट कर दिया है। फैंगलैंग ने पार्टी में आने से पहले जायोकी को समझाया था कि कुछ भी हो जाए प्लीज कोई पंगा मत करना, और जायोकी अब डर रही थी क्योंकि उसने झगड़ा करके एक नई मुसीबत मोल ले ली थी। जो वो लड़की नाना थी वो पहुंच जाती है यहाँ पे और सीधा फैंगलैंग से कहती है कि तुम्हें पता है कि ये लड़की कितनी बदतमीज है, इसने मुझसे झगड़ा किया। जायोकी को लगता है कि अब ये लड़की बस बकवास ही करेगी, इससे अच्छा तो खुद के कान ही बंद कर लो। और वो फैंगलैंग से कहती है कि देखो इसने शूज चोरी करे हैं और ये तुम्हारा नाम ले रही है कि तुमने इसे गिफ्ट करे। फैंगलैंग सीधा आता है और जायोकी को अपनी तरफ धक्का दे लेता है। तब जायोकी वापस से अपने कानों के ऊपर जादू करती है और वापस से सुनने लगती है कि आखिर बात क्या हो रही है। तब जायोकी को समझ में आता है कि फैंगलैंग कह रहा था कि हाँ ये ड्रेस इसे मैंने ही दी है और ये शूज भी इसे मैंने ही दी है, ये मेरी कंपनी के अंदर काम करती है, एज ए एम्प्लॉय है और मैं अपने एम्प्लॉयज के साथ में यही करता हूँ। अब तक यहाँ पे मैकफी भी आ गई थी जो कि देखने लगती है कि आखिर ये सब चल क्या रहा है। जायोकी उसे झगड़ा नहीं करना चाहती थी और कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा था कि जैसे मैकफी काफी ज्यादा अपसेट है और वो पहले से ही फैंगलैंग को जानती है। अब यहाँ से फैंगलैंग और जायोकी दोनों ही निकल जाते हैं। जायोकी के पैर में काफी ज्यादा दर्द हो रहा था, इचिंग हो रही थी क्योंकि उससे इससे चला भी नहीं जा रहा था। और तो फैंगलैंग कहता है कि आखिर तुम्हें हुआ क्या है? जायोकी कहती है नहीं नहीं मुझे कुछ नहीं हुआ है, चलो चलो तुम आगे चलो। फैंगलैंग ये भी कहता है कि आखिर तुमने उस लड़की से झगड़ा क्यों नहीं किया? तो जायोकी कहती है कि अगर मैंने उसे झगड़ा कर लिया होता तो आगे जाके तुम्हारी किसी भी डील में प्रॉब्लम आ सकती थी, आखिर वो डायरेक्टर की नीज थी तो मैं उसे झगड़ा कैसे कर सकती थी। फैंगलैंग भी ये बात सुन के इंप्रेस हो जाता है और हल्का हल्का हंसने लगता है। वो इधर उधर देखता है, जब उसे कोई भी इंसान नहीं दिखता तो वो सीधा जायोकी को गोद में उठा लेता है क्योंकि जायोकी बिल्कुल भी नहीं चल पा रही थी। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि फैंगलैंग अपने डायरेक्टर जाओ से मिलने के लिए जायोकी के साथ एक पार्टी में आया था, लेकिन उसका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं हो पाया। उस पार्टी के खत्म होने के बाद में वो जायोकी के साथ घर रिटर्न कर ही रहा था और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर एट की शुरुआत होती है। एपिसोड के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जायोकी और फैंगलैंग आपस में बात करते हैं कि आज की पार्टी इनकी कैसे रही, कि क्या ये हो सकता है कि जायोकी ने कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करी हो, इसी के कारण इन्हें ऑर्डर नहीं मिला हो। तो फैंगलैंग कहता है कि इसमें तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है, अब मुझे मिलना होगा तो मिल जाएगा। के बाद जायोकी कहीं ना कहीं अपने सैंडल से काफी ज्यादा परेशान हो रही थी, तभी फैंगलैंग इधर उधर देखता है और उसे सीधा गोद में उठा लेता है और वहां से सारे लोगों के बीच में पार्टी से जा रहा था। सारे लोग उन्हें देख रहे थे और कह रहे थे कि कितना ज्यादा ब्यूटीफुल कपल है, इन्हें तो हमेशा साथ ही होना चाहिए। पता चलता है इन दोनों के जाने के बाद में जिस लड़की से जायोकी का झगड़ा हुआ था वो लड़की न जाने कैसे ही अपने आप ही कॉल पे बात करते करते पानी के अंदर गिर जाती है। नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि जायोकी ऑफिस के अंदर आती है तो उसे असिस्टेंट हान इन्फॉर्म करता है कि आज फैंगलैंग का मूड अच्छा नहीं है, इसी के कारण कोशिश करना कि आज दूर रहो उससे। जायोकी बेचारी छुपती छुपाती फैंगलैंग के ऑफिस में चली तो जाती है और चुपचाप कॉफी दे देती है और शांति से निकलने भी वाली थी, लेकिन उसे लग तो रहा था कि काश वो फैंगलैंग से पूछे कि आखिर हुआ क्या है, और फैंगलैंग उसे ऐसी हरकतें करते देख के पूछ लेता है कि हुआ क्या है। जहाँ पे जायोकी कहती है कि मुझे पता चला है कि आज तुम्हारा मूड अच्छा नहीं है, क्या सब कुछ ठीक तो है ना, उस डिपार्टमेंट का अप्रूवल नहीं मिला इसीलिए तुम परेशान होना। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि ये तो काम का पार्ट है, अगर ऐसी चीजें नहीं होगी या फिर डिनाइल नहीं होगा तो काम कैसे चलेगा? ये सब चीजें तो ऊपर नीचे होती रहती है और इसमें किसी की भी गलती नहीं है, इन चीजों के लिए जिम्मेदार मैं हूँ, तो आगे की चीजें मैं देख लूंगा। जहाँ पे जायो की फैंगलैंग की ऐसी बातों को और एकदम शांत दिमाग को देख के बहुत इंप्रेस हो जाती है। घर आने के बाद में वो शाबू से भी यही कहती है कि तुम्हें पता है कि फैंगलैंग कितना ज्यादा परेशान है, वो किन चीजों को लेकर परेशान है, उसने बहुत मेहनत करी थी ताकि वो इस डिपार्टमेंट को स्टैब्लिश कर पाए, लेकिन जो डायरेक्टर था उसने हमारी बात मानी ही नहीं। जहाँ पे शाबू और जायो की जिसके बाद दोनों ही मिलकर एक प्लान बनाते हैं कि क्यों ना वो डायरेक्टर की जो पूरी लाइफस्टाइल है उसे फॉलो करे और कहीं ना कहीं अब जायो की खुद जाके डायरेक्टर को मना पाए। यहाँ दूसरी तरफ फैंगलैंग भी यही कोशिश कर रहा था कि वो कुछ भी करके डायरेक्टर जाओ को अपनी बात मनवा सके, जिसके बाद हम देखते हैं कि जो जायो की है वो इन्हीं के घर पे सर्वेंट बन के चली गई थी, क्योंकि इन्हें तो कंप्यूटर से हर चीज की हैकिंग करनी आती थी, तो इनके घर पे वो एक मेड बन के जाती है। तो घर में घुसने से पहले से ही उसे आवाजें आती है कि जो डायरेक्टर है वो अपनी बीवी से बहुत ज्यादा झगड़ा कर रहे हैं, ये दोनों ही एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते और गंदी गंदी गालियां देके लड़ रहे हैं। जायोकी को लगता है कि हे भगवान अब इन चीजों को कैसे सॉर्ट आउट करेगी। वो घर के अंदर चली जाती है और जाओ की वाइफ को कह भी देती है कि वो उसकी आज के दिन की सर्वेंट है। कुछ ही देर के अंदर पता चलता है कि यहाँ पे फैंगलैंग भी आता है जो कि डायरेक्टर जाओ से पर्सनली मिलने के लिए आया था। बेचारी जायो की डर जाती है कि कहीं उसकी पोल ना खुल जाए और कुछ ही देर में होता भी ऐसा है। फैंगलैंग अंदर आता है और जायोकी को पहचान लेता है और उसके बाद उसके ऊपर चिल्लाने लगता है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। जायोकी कहती है कि मैं तो बस बात करने के लिए आई थी, हो सकता है कि शायद डायरेक्टर हमारी बात पर्सनली सुने तो शायद वो हमारी बात भी मान जाए। और उसके बाद में वो फैंगलैंग को बातों ही बातों में फंसा के उसी से वैक्यूम क्लीनर भी चलवा देती है और फैंगलैंग चिल्लाता है कि क्या मैं तुम्हारा सर्वेंट हूँ क्या, मैं क्या यहाँ पे तुम्हारी मशीन चलाने के लिए आया हूँ। उसके बाद ही ये दोनों मिसेस जाओ की बातें सुनने के लिए सीधा उनके रूम के बाहर पहुंच जाते हैं, जहाँ पे इन दोनों को ही पता चलता है कि ये दोनों मियाँ बीबी आपस में बहुत ज्यादा झगड़ा करते हैं, बिल्कुल भी बात नहीं करते, इनकी बिल्कुल भी नहीं बनती। इसी के कारण जायो की कहती है कि कैसा हो कि अगर हम इन दोनों के झगड़ों को सॉर्ट आउट करवा दे और शायद डायरेक्टर जाओ का मूड ठीक हो जाए तो वो जरूर हमारी बात सुनेंगे। मूड ठीक होने के बाद में वो हमारी बातों पे गौर भी करेंगे और शायद हमारे डिपार्टमेंट के लिए हाँ भी कर दे। फैंगलैंग को आइडिया तो अच्छा लगता है लेकिन उसे समझ में नहीं आता कि आखिर वो इन चीजों के लिए डायरेक्टर जाओ से बात कैसे करेगा। तभी ये जिस कमरे के अंदर ताका झाकी कर रहे थे उस वक्त ये दोनों काफी ज्यादा क्लोज भी आते हैं बीच बीच के अंदर, फिर वापस ये दोनों डिस्टेंस मेंटेन करते हैं और कमरे के अंदर देखने से पता चलता है कि मिसेस जाओ के पास में वही परफ्यूम है जो कि इस कंपनी का सबसे पहला परफ्यूम था, लेकिन उसका फॉर्मूला गुम हो गया था और उसके बाद से उस फ्रेग्रेंस का कभी मैन्युफैक्चरिंग हुआ ही नहीं। फैंगलैंग अंदर जाता है और मिसेस जाओ से वही बॉटल लेता है और कहता है कि क्या आप मुझे दे सकती है, क्योंकि मुझे इसका सेम फॉर्मूला वापस ही बनाना है। हम इसके ऊपर research करेंगे और कोशिश करेंगे कि इससे भी बेहतर और इससे भी अच्छा प्रोडक्ट बना के दे। जाओ भी बड़ी खुश हो जाती है, लेकिन ये भी कहती है कि जो उसका हस्बैंड है वो अभी नहीं आ पाएगा क्योंकि वो बाहर है। जिसके बाद में अब रात भर जायोकी और फैंगलैंग दोनों ही मिलकर काम कर रहे थे। जायोकी की फ्रेग्रेंस की पावर बहुत ज्यादा अच्छी थी, इसी के कारण वो उस पुरानी बॉटल को स्मेल कर करके सारे इंग्रेडिएंट्स को इकट्ठा करके मैच करके वही अच्छा खासा परफ्यूम बना देती है। बीच के अंदर वो ऑलमोस्ट पानी समझ के एक लिक्विड को पीने ही वाली थी, लेकिन फैंगलैंग ने उसे रोक लिया था और उसके लिप्स पे हाथ लगा दिए थे, जिसके बाद जायोकी खड़ी होकर एक परफ्यूम की बॉटल लेने वाली थी, लेकिन वो उसके हाथ में नहीं आ रही थी। तभी फैंगलैंग आता है और उस बॉटल को नीचे उतारता है। इस वक्त भी इनका एक अच्छा खासा मूवमेंट होता है। आखिरकार जायोकी ने काफी मेहनत के बाद में सबसे पुराने फ्रेग्रेंस को रिकवर कर लिया था। सेम टाइम पे हम शाबू को देखते हैं। एक बार वो फैंगली के साथ में इसी स्टोर के अंदर आई थी और इस कंप्यूटर के अंदर से वो काम भी करने लगी थी। ये कंप्यूटर उसकी बहुत हेल्प भी कर रहा था। शाबू ने कहीं ना कहीं अपने सिस्टम को रिस्टोर करके उस सिस्टम को वापस से बना लिया था, जिससे कि वो अपने प्लेनेट पे अपने सारे सिग्नल्स भेज सके। लेकिन इस वक्त जैसे ही वो सिग्नल को ओपन करती है तो ऐसा लग रहा था कि जैसे उसके सिग्नल को बार बार कोई ब्लॉक कर रहा है। शाबू को लगता है कि इसका मतलब है उसके खुद के सिस्टम में कोई ना कोई वायरस आया है, क्योंकि वो अपने प्लेनेट पे सिग्नल्स भेज ही नहीं पा रही है। घर आने के बाद में जायो की देखती है कि शाबू परेशान होकर कुछ भी अनशन गोलियां खा रही है और वो उसे मना कर देती है और शाबू को ये भी समझाती है कि तुम परेशान मत हो, काफी जल्दी मुझे हार्मोन्स मिल जाएंगे। अगर तुम सिग्नल्स नहीं भी भेज पाई तो हम हार्मोन्स को इकट्ठा करके तो चले ही जाएंगे, बस ये कुछ ही दिनों की तो बात है। लेकिन शाबू इन चीजों को सोच सोच के बड़ी परेशान हो रही थी। रात होने पे भी जब जायो की सो गई थी तो शाबू एक बार फिर से सिग्नल्स को भेजने की कोशिश करती है, लेकिन ऐसा लग रहा था कि बार बार में उसके सिग्नल्स को कोई ना कोई तो है जो रोक रहा है। जिसके बाद सीन एक उस लड़के पे शिफ्ट हो जाता है जिसे हमने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था, जिसने जायोकी को गिरने से बचाया था। अब जाके हमें पता चलता है कि ये लड़का और कोई नहीं बल्कि एलियन ही है और कैपटाउन प्लेनेट से ही आया है। ये उस वक्त दिखाया जाता है जिस वक्त जायोकी को किसी मिशन के लिए अर्थ पे भेजा जाना था परफ्यूमर के पास में। अब परफ्यूमर गाइस फैंगलैंग है, लेकिन प्रॉब्लम ये आ रही थी कि आखिर जायोकी को अगर भेज दिया गया है और अगर वो टाइम से पहले वापस आ गई या फिर उसे फिर से किसी तरीके की प्रॉब्लम हो गई तो ये ऐसे ही अपने किसी एलियन को अर्थ पे मरने के लिए नहीं भेज सकते, किसी न किसी को सेफ्टी के लिए तो जाना ही पड़ेगा और मिशन कंप्लीट हो इसकी भी देखरेख करनी पड़ेगी। इसी के कारण ये जो लड़का है वो अपने लीडर को अपना प्रपोजल देता है कि वो अर्थ पे खुद जाएगा, जिसके बाद में ये लड़का अब खुद अर्थ पे आ गया था और इसके पास में एडवांस से भी एडवांस टेक्नोलॉजी थी, हर तरीके का मैजिक था और इसी कारण वो जायोकी से आके उस दिन पार्टी में भी मिला और साथ ही में जब जायोकी का झगड़ा हुआ था नाना से तो उसे पानी में भी इसी लड़के ने गिराया था और साथ ही में शाबू जो बार बार के अंदर सिग्नल भेज रही थी यही लड़का उसे बार बार के अंदर रोक रहा था, उन सिग्नल्स को जाने नहीं दे रहा था कैपटाउन प्लेनेट तक। जिसके अगले सीन में हम जायोकी को देखते हैं जिसने फिर से रात के अंदर एक और कलाकारी करी। वो फैंगलैंग के पास में दो कार्ड्स लेकर आती है। असल के अंदर ये डायरेक्टर जाओ और मिसेस जाओ की हैंडराइटिंग थी जिन्हें उसने कॉपी कर करके दो इन्विटेशन लेटर बना लिए थे ताकि ये दोनों ही एक दूसरे के इन्विटेशन पे एक रेस्टोरेंट के अंदर मिल सके। असिस्टेंट हान को जब पता चलता है कि ये काम जायोकी ने किया है, क्योंकि फैंगलैंग खुद बताता है कि ये काम फैंगलैंग ने नहीं बल्कि जायोकी ने किया है, वो भी इतना परफेक्टली, तो असिस्टेंट हान भी बड़ा खुश हो जाता है। यहाँ पे जायोकी भी खुश हो रही थी, ये दोनों क्लैपिंग करते हैं, लेकिन फैंगलैंग इनको कोई क्लैप नहीं देता क्योंकि उसका एटीट्यूड तो अलग ही होता है। खैर अब डायरेक्टर जाओ के लिए एक अलग से मीटिंग तय करनी थी जिसके लिए अब ये तीनों ही प्रिपेयर्ड थे। रात होने पे फैंगलैंग और जायोकी दोनों ही उस रेस्टोरेंट के अंदर बैठ जाते, काफी दूर बैठे होते हैं जहाँ पे डायरेक्टर जाओ अपनी वाइफ के साथ बैठे थे। दस मिनट तक ये दोनों बात ही नहीं करते। फैंगलैंग और जायोकी इन्हें घूर ही रहे थे, जहाँ पे डायरेक्टर जाओ और उसकी वाइफ बात करने लगते हैं और बात करते से ही झगड़ा करने लगते हैं कि आखिर तुम्हें किसने बुलाया, आखिर मुझे किसने बुलाया, तुमने तो लेटर लिखा था। ऐसा करके इनका झगड़ा बढ़ता ही जा रहा था, बढ़ता ही जा रहा था और ये दोनों इतना ज्यादा झगड़ा कर चुके थे कि एक दूसरे के मुंह पे पानी वगैरह भी फेंक के जाने लगते हैं। अब आखिर इन्हें रोके तो कौन रोके। फैंगलैंग जाने की कोशिश भी करता है, तब तक तो जायोकी यहाँ से गायब हो गई थी और अपना आखिरी पैतरा आजमाने वाली थी। उसके पास में एक लव फॉर्मूला था कि अगर वो उस लव फॉर्मूला को अप्लाई करती है तो किसी भी इंसान को किसी से प्यार हो सकता है। कुछ एपिसोड्स पहले हमने देखा था कि जायोकी ने इसी लव फॉर्मूला को फैंगलैंग के ऊपर ट्राई करा था, लेकिन फैंगलैंग के ऊपर खैर कोई असर नहीं हुआ था। लेकिन जायोकी की बार बार इस फॉर्मूला को ट्राई करने के बाद में ये फॉर्मूला एकदम सही तरीके से निकलता है और उस मैजिक से डायरेक्टर जाओ और उसकी बीवी को एक दूसरे से बहुत गजब वाला प्यार हो जाता है। ऐसा लग रहा था कि मैजिक इन द एयर हो गया है, हर जगह मैजिकल चीजें ड्रॉप कर रही है, वक्त एकदम से रुक गया है, सारे फ्लावर्स ब्लूम कर रहे हैं, बाहर आतिशबाजियां शुरू हो गई है, ये दोनों एक दूसरे से आके गले मिल जाते हैं। फैंगलैंग को समझ नहीं आता कि आखिर एकदम से फ्लावर्स कैसे ब्लूम कर सकते हैं। जिसके बाद में सीन यहाँ शाबू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। हम देखते हैं कि शाबू बहुत ज्यादा परेशान थी, इसी के कारण वो फैंगली को मिलने के लिए बुलाती है। फैंगली उसे पूछता है कि आखिर हुआ क्या है तुम्हें, जहाँ पे शाबू उसे कुछ खास आंसर नहीं देती है। और तभी यहाँ पे इनकी बातों के बीच में फैंगली के पास उसकी मॉम का कॉल आ जाता है। फैंगली पहले तो इग्नोर करता है, लेकिन ना चाहते हुए भी उसे अपनी मॉम का कॉल उठाना पड़ता है, जिसमें शाबू उसकी मदद करती है ताकि उनकी मॉम को पता ना चल सके कि वो इस वक्त चाइना के अंदर ही है बल्कि यूएस के अंदर नहीं है। फोन रखने के बाद में फैंगली को बहुत ज्यादा बुरा लगता है और वो शाबू को कहता है कि आखिर मैं कितनी बार झूठ बोलूं, मुझे बार बार अपनी मॉम से झूठ बोलना पड़ता है। अगर मैंने उन्हें बता दिया कि मैं चाइना वापस आ गया हूँ तो वो मुझे फिर से यूएस भेज देंगे, मेरा सारा माइंड वॉश कर देगी, जो मुझे आर्टिस्ट बनना है वो मुझे कभी आर्टिस्ट नहीं बनने देगी और बल्कि कंपनी के अंदर काम करने के लिए छोड़ देगी। मेरी लाइफ में भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। जहाँ पे शाबू उसे थोड़ा सिंपैथी देती है, उसे अपनापन देती है, उसे अच्छे से बात करती है कि तुम प्रॉब्लम्स के अंदर मत आओ, कोई बात नहीं, तुम इन चीजों को फेस कर सकते हो, ऐसी काफी सारी बात बोलती है, जिससे फ्रैंकली काफी ज्यादा इंप्रेस हो जाता है और शाबू को पसंद करने लगता है। जिसके बाद वो शाबू के सर पे हाथ भी फेरता है। शाबू जैसे इन चीजों को फील करती है तो शाबू का टेम्परेचर काफी ज्यादा बढ़ जाता है। अब शाबू की बॉडी के अंदर एक प्रॉब्लम थी कि अगर उसका टेम्परेचर बढ़ा तो वो अपने ओरिजिनल फॉर्म यानी कि टॉर्टोइज में बदल जाएगी। वो फटाफट से फैंगली को कहती है कि जाओ जाओ तुम जाओ, मुझे बहुत प्यास लग रही है, पानी लेकर आओ। यहाँ फैंगली मुड़ता है पानी लेने के लिए, तभी शाबू एकदम गायब हो जाती है और फैंगली के इधर उधर ढूंढने पे पता चलता है कि उसके आसपास सिर्फ और सिर्फ एक टॉर्टोइज है जिसे वो हर बार दिखता है। इसका मतलब था कि शाबू टॉर्टोइज के अंदर बदल गई है। यहाँ दूसरी तरफ फैंगलैंग अब जायोकी से पूछता है कि तुमने ये फटाकों का अरेंजमेंट कब करवाया, जहाँ पे जायोकी कहती है कि नहीं, मैंने तो इन्हें पहले ही खरीद के सारे अरेंजमेंट्स कर लिए थे। फिर वो फ्लावर्स के बारे में कहता है तो जायोकी ज्ञान दे देती है कि नहीं नहीं ऐसा होता है, कई बार हो जाता है, यहाँ का एनवायरमेंट ही ऐसा है। जिसके बाद अब फैंगलैंग आगे बढ़कर डायरेक्टर जाओ और उसकी वाइफ के पास में आता है, क्योंकि उसकी वाइफ एक ऐसा परफ्यूम लेकर आई थी जो कि काफी समय पुराना था और वो अपने हस्बैंड को कहती है कि मैं आज से कई सालों पहले तुम्हें ये गिफ्ट देना चाहती थी, लेकिन ये परफ्यूम बनना बंद हो गया था। और फिर फैंगलैंग उसी परफ्यूम को लाके जाओ को देता है और बताता है कि हमने इसके ऊपर काफी ज्यादा research करी, डेवलपमेंट किया और उसके बाद में इसे वापस से रिकवर कर लिया। जो फॉर्मूला हमसे मिस हो गया था हमने उसे बना लिया। हम आगे भी यही चाहते हैं कि काफी अच्छे अच्छे ब्रांड्स हम बना सके, इसी के लिए हमें research and development department बनाना पड़ेगा। पहले जाओ का मूड नहीं था, लेकिन उसके बाद में जाओ की वाइफ बोल देती है कि देखिए ना फैंगलैंग कितना अच्छा लड़का है, वो इस कंपनी के लिए कितना कुछ करता है, आखिर तुम्हें भी तो सपोर्ट करना ही चाहिए। अब अपनी वाइफ की बात सुनकर डायरेक्टर जाओ फैंगलैंग को हाँ कर देता है कि चलो ठीक है, मैंने तुम्हें मौका दिया और कल हम इसके बारे में मीटिंग में बात करेंगे। वो दोनों यहाँ से चले जाते हैं। जायो की भागती हुई आती है और पूछती है कि बताओ बताओ आखिर क्या हुआ, जहाँ पे फैंगलैंग स्माइल कर रहा था और जायो की समझ जाती है कि फाइनली उसे वो ऑर्डर मिल गया है।
अब वो अच्छी तरीके से अपना जो डिपार्टमेंट है उसे स्टेब्लिश कर सकता है। इस वक्त जायोकी को जोर से भूख लगती है तो फैंगलैंग उसे खाना वाना खिलाने के लिए बाहर लेकर आता है, जहाँ पे वो अपने लोकल स्नैक या फिर कह सकते हैं जंक फूड खाती है। फैंगलैंग को ये सारी चीजें बिल्कुल पसंद नहीं थी। वो रात में असिस्टेंट हान को मैसेज करता है कल की मीटिंग के बारे में। जायोकी ने खाने के साथ साथ में पी भी बहुत ज्यादा ली थी और वो फैंगलैंग को भी कहती है कि तुम भी ट्राई करो, लेकिन फैंगलैंग इन चीजों से बहुत ज्यादा दूर रहता था। ठंड लगने पे वो जायोकी को अपना कोट भी उतार के पहना देता है। अब जायोकी ड्रंक थी, इसी के कारण जिद करने लगती है और सीधा फैंगलैंग के ऊपर चढ़ जाती है कि प्लीज खाओ प्लीज खाओ प्लीज खाओ, और इस चक्कर के अंदर वो गलती से गिर जाती है और फैंगलैंग के ऊपर इस तरीके से गिरती है कि वो हद से ज्यादा क्लोज आ जाते हैं। अब फैंगलैंग के जब जायोकी इतना ज्यादा करीब थी तो फैंगलैंग की फीलिंग्स भी बाहर आती है और जो हार्मोन्स थे वो कहीं ना कहीं जाके सारे के सारे हार्मोन्स जायोकी के रिंग के अंदर इकट्ठे हो जाते हैं। जायोकी ड्रंक थी, इसी के कारण उसे कुछ पता नहीं चलता और वो वहीं पे फैंगलैंग के ऊपर सो जाती है। यहाँ हम शाबू को देखते हैं जो कि पानी से निकल के बाहर आ गई थी और फैंगली को मैसेज करती है कि मुझे जल्दी थी, इसी के कारण मैं चली गई, क्योंकि असल के अंदर शाबू तो पानी के अंदर ठंडी होने के लिए गई थी। यहाँ पे रात में फैंगलैंग जायोकी को उठा के घर ले आता है और मिस चाय को दे देता है कि ये काफी ज्यादा ड्रंक है, इसका थोड़ा ध्यान रखिए। यहाँ पे मिस चाय कहती है कि कितना अच्छा मौका था और उसने वो मौका गवा दिया, काश मैं एक दरवाजा ही नहीं खोलती तो जायोकी अभी फैंगलैंग के पास होती। फैंगलैंग अपने कमरे में जाने के बाद में बस बार बार उसी मोमेंट को याद कर रहा था कि कैसे जायोकी और फैंगलैंग इतना ज्यादा करीब थे और अब तो जायोकी मन ही मन बहुत ज्यादा खुश होगी। वो इन चीजों के बारे में इंटरनेट के ऊपर भी सर्च करने लगता है, पूरा रात सोचता है और सोचता है कि अगला दिन जायोकी का कैसा होगा। जब जायोकी अगले दिन उठती है तो उसे पता चलता है कि उसकी रिंग काफी ज्यादा भरी हुई है, उसमें काफी सारी हार्मोन है, लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि जायोकी को कल रात का कुछ भी याद नहीं है। वो शाबू से कहती है कि पक्का यही हुआ होगा कि वो मुझे पसंद करने लगा है, उसे मुझ पे क्रश है। अब तक यहाँ पे मिस चाय भी आ गई थी जो कि जायोकी को बहुत ज्यादा ज्ञान देती है कि अगर तुम्हें पता करना है कि वो तुम्हें पसंद करता है या नहीं करता है तो बस उसे इग्नोर करो और इतना इग्नोर करो कि वो तुमसे पूछने पे मजबूर हो जाए कि आखिर तुम्हें हुआ क्या है। वो कल रात के बारे में बताती है कि जरूर उसे क्रश तो है तुम पे, तभी तो वो तुम्हें छोड़ने आया था, तुम बहुत ज्यादा ड्रंक थी। अब यहाँ अगले दिन फैंगलैंग जो था वो बस जायोकी से मिलना चाहता था, लेकिन जायोकी थी कि उसे बार बार में इग्नोर कर देती है। फैंगलैंग अपने कमरे के अंदर जाता है तो जायोकी जब उसे कॉफी देने के लिए आती है तब भी वो उसे बात नहीं करती, वहाँ से चली जाती है। तो फैंगलैंग को लगता है कि आखिर बात क्या हुई है। वो जायोकी से पूछता है और उसे ऐसा लगने लगता है कि जैसे जायोकी उसकी बहुत पास आ रही है, बहुत ज्यादा पास आ रही है और वापस उसे किस करने ही वाली है। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या जायोकी वापस से फैंगलैंग को किस करेगी, तो ये तो गाइस हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि कैसे फैंगलैंग और जायो की साथ में थे और उसके बाद में अब फैंगलैंग को लगने लगा था कि जायो की अब जरूर उससे बात करेगी, उसके पास में आएगी और बस वो हर वक्त खुशी खुश रहेगी। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर नाइन की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जायो की आती तो है पास में, फैंगलैंग को उसकी कॉफी भी देती है, लेकिन फैंगलैंग जब होश में आता है तो उसे पता चलता है कि जायोकी तो उसके पास में एक मिनट भी नहीं रही और वहां से चली गई। उसे ऐसा लग रहा था कि जैसे जायोकी उसे इग्नोर कर रही है। फैंगलैंग उससे मिलने के लिए ऑफिस के बाहर भी आता है, लेकिन तब भी जायोकी उसे बहुत ज्यादा इग्नोर कर रही थी। फैंगलैंग बुला के उसे पूछता है कि क्या तुम्हें कुछ ऐसी बात करनी है जो कि तुम मुझे कहना चाहती हो तो तुम मुझसे कह सकती हो। तो जायोकी कहती है कि हाँ मुझे काम करना है और वो वहां से चली जाती है। अब फैंगलैंग को डाउट होने लगता है, इसी के कारण वो अपने दोस्त या फिर हम कह सकते हैं कि असिस्टेंट हान को बुलाता है और सारी सिचुएशन ऐसे बताता है कि जैसे ये सिचुएशन उसकी है ही नहीं, बल्कि ये सारी सिचुएशन तो उसके दोस्त की है। जबकि असिस्टेंट हान तो समझ गया था कि ये सारी चीजें तो फैंगलैंग खुद के बारे में बता रहा है। फैंगलैंग यहाँ पे डिस्क्लोज कर देता है कि उसके दोस्त की पहली बार किस हुई है, जहाँ पे हान कहता है कि इसका मतलब है कि आपने पहली बार किस करी, लेकिन तभी हान चुप हो जाता है और कहता है कि नहीं नहीं आपकी बात थोड़ी है, ये तो आपके दोस्त के साथ में हो रहा है और इसका मतलब है कि अगर वो लड़की आपको इग्नोर कर रही है तो वो लड़की चाहती है कि आप उसे अटेंशन दे और बहुत सारा अटेंशन दे। तब जाके फैंगलैंग अपनी मनी मन में सोचने लगता है कि आखिर ऐसी भी क्या बात हो गई कि उसे अटेंशन चाहिए, कुछ तो जरूर प्रॉब्लम हुई है। जिसके बाद अब हान को सब कुछ पता चल ही गया था, इसी के कारण वो जायोकी के पास में आता है और बात करने लगता है कि जायोकी मैं सारी बात समझ गया हूँ, तुम चाहती हो ना कि फैंगलैंग तुम्हें काफी सारे अटेंशन दे और तुम बस हार्ड टू कैच वाला बनना चाहती हो। जायोकी उसी समय हंसने लग जाती है और बोलने लग जाती है कि शिट तुम्हें तो पता चल गया, हाँ मैं कर तो बिल्कुल ऐसा ही रही हूँ, लेकिन तुम्हें क्या इस चीज से प्रॉब्लम है? तो हान कहता है अरे नहीं नहीं मैं तो बिल्कुल इसमें तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें तो ऐसा करना भी चाहिए, अगर फैंगलैंग के साथ तुम ऐसा कर रही हो तो तुम्हें थोड़ा स्टाइल से करना चाहिए, तुम्हें स्टाइल मैं सिखाता हूँ। और फिर वो जायोकी को बाल पीछे करने की स्टाइल सिखाता है कि थोड़ा स्टाइल मारो, थोड़ा और ज्यादा एटीट्यूड लाओ और उससे बात तो बिल्कुल मत करना। जायोकी बिल्कुल फैंगलैंग की सिखाई हुई चीजें सुन के अंदर चली जाती है, जहाँ पे फैंगलैंग अब जाके जायोकी से पूछ लेता है कि आखिर तुम्हें हुआ क्या है, तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है, अगर तुम्हें कुछ खाना पीना है तो तुम मेरे साथ चलो, कल तक तो तुम मेरे साथ ही थी। तो जायोकी कहती है कि मैं बहुत ज्यादा ड्रंक थी, इसी के कारण मुझे कुछ भी याद नहीं है। जबकि जायोकी को थोड़ी बहुत चीजें तो याद ही थी कि आखिर कल रात उसके साथ क्या हुआ। फैंगलैंग जायोकी को कहता है कि मैं आज रात फ्री हूँ और आज रात मैं तुम्हें स्नैक्स खिलाने के लिए लेके जाऊंगा, जैसा कि तुम्हें स्ट्रीट फूड पसंद है। तो जायोकी मना कर देती है कि नहीं मुझे तो कोई स्ट्रीट फूड पसंद नहीं है और जो मेरी फेवरेट फूड है वो सारी चीजें चेंज हो गई है। तो एकदम से फैंगलैंग खड़ा हो जाता है और कहने लगता है कि तुम एक दिन के अंदर आखिर कैसी अपनी चीजों को चेंज कर सकती हो, कल तक तो तुम्हें वो फ्राइड सारी बकवास सी चीजें पसंद थी, तो आज आखिर तुम्हें क्यों नहीं पसंद है, मैं तुम्हें शहर का सबसे अच्छा चीज खिलाने के लिए लेके जाऊंगा, तो चलो फिर तुम। फैंगलैंग यहाँ पे कहीं ना कहीं खुद के बारे में बताना चाह रहा था कि जायोकी एक ही दम से उसे कैसे भूल सकती है। तो जायोकी उसे धक्का मार के ऊपर से हटा देती है और कहती है कि मुझे जो पसंद होगा मैं वही खाऊंगी और मुझे तुम्हारे साथ में नहीं जाना, कुछ भी खाने नहीं जाना। फैंगलैंग फिर से सोच में पड़ जाता है, जिसके बाद में हान उसके पास में आता है और फैंगलैंग को कहता है कि कोई बात नहीं, अब तो मुझे पता चल ही गया है कि ये सारी बातें आपकी और जायोकी के बीच की है, लेकिन मैं कभी भी किसी को कुछ नहीं कहूंगा। फैंगलैंग गुस्से के अंदर हान को भगा देता है यहाँ से कि ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है तुम्हें, मैं मेरी चीजें खुद देख लूंगा। इसके बाद हम देखते हैं कि जायोकी किसी से मिलने के लिए कंपनी के अंदर आती है, लेकिन वो जिस पर्सन से मिलने के लिए आई थी वो पर्सन अवेलेबल नहीं था, लेकिन उसे वही मिलता है जिसके बारे में हमने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था। ये भी गाइस एक एलियन ही है, लेकिन अर्थ पे आने के बाद इसकी खुद की एक बहुत बड़ी कंपनी स्टार्ट हो गई और वो बिल्कुल सही मौका देख के जायोकी से बात कर लेता है। इसी के साथ हम फैंगलैंग की वो मीटिंग देखते हैं जिसके पर्पज से उसकी research and development department की मीटिंग होनी थी। यहाँ पर भी जो अंकल कैंग थे वो अपनी टांग घुसा देते हैं और बार बार के अंदर इस प्रोजेक्ट को मना करने के लिए पूरी तरीके से रेडी थे कि कुछ भी करके फैंगलैंग को ये प्रोजेक्ट नहीं मिलना चाहिए। लेकिन जो इनके डायरेक्टर थे जाओ, वो फैंगलैंग की कल ही बातें सुन चुके थे। इसी के कारण वो फैंगलैंग को फंड्स देने के लिए तैयार हो गए थे और उसके ऊपर बिलीव भी करते हैं कि अगर फैंगलैंग काम करेगा तो अच्छा ही काम करेगा। अंकल कैंग का दिमाग खराब हो जाता है, वो बार बार सबको भड़काने की कोशिश करते हैं कि इससे कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा है, फैंगलैंग को ये डिपार्टमेंट ओपन नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं फैंगलैंग ने बाजी जीत ली थी और वो इस डिपार्टमेंट को ओपन करवाने ही वाला था। बाहर आके भी अंकल कैंग फैंगलैंग को फालतू की बातें करने लगते हैं, लेकिन असिस्टेंट हान और फैंगलैंग दोनों उसे मुंह तोड़ के जवाब देते हैं और यहाँ से उसे जाने के लिए कह देते हैं। साथ ही में ऑफिस से रिलेटेड भी कुछ बात करते हैं, क्योंकि फैंगलैंग का दिमाग खराब था, इसी के कारण हान उसे कुछ ना कुछ खाने पीने के लिए चीजें देता है। यहाँ हम देखते हैं कि जायो की किसी कंपनी में कुछ बात करने के लिए आई थी, लेकिन यहाँ का ओनर, हालांकि ये था तो एक एलियन ही, लेकिन ओनर बना हुआ था, तो वो जायोकी की सारी बात सुनता है और उसे बाहर चलने के लिए भी कहता है। पहले तो जायोकी मना करती है, लेकिन जब ये लड़का जिसका नाम जिंगशी था वो जायोकी को उसका फेवरेट फूड खाने के लिए ऑफर करता है तो जायोकी मना ही नहीं करती है, उस एक बार में चलने के लिए रेडी हो जाती है। जिसके बाद ये दोनों स्ट्रीट फूड खाने के लिए चले जाते हैं। जायोकी बड़े मन से वो चीजें सब खा रही थी। जिंगशी जब ये सारी चीजें देखता है तो जायोकी को कहता है कि अगर तुम्हें ये चीजें इतनी पसंद है तो मैं तुम्हारे घर के लिए भी पैक करवा देता हूँ, और जायोकी इस चीज के लिए भी मना नहीं करती। जिंगशी को वैसे भी जायोकी के और फैंगलैंग के बारे में चीजें पता करनी थी, इसी के कारण वो जायोकी को कहता है कि क्या वो लड़का तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? तो जायोकी कहती है कि वो लड़का बॉयफ्रेंड नहीं नहीं, हम दोनों के बीच में तो बिल्कुल नहीं बनती, वो मेरा बॉस है और हम दोनों के बीच तो हमेशा झगड़ा चलता ही रहता है, वो तो इवन मुझे जॉब से भी निकालना चाहता है, वो आखिर मेरा बॉयफ्रेंड कैसे हो सकता है? जिंगशी वापस से पूछता है कि लेकिन तुम लोगों के बीच तो बहुत सारी चीजें चल रही थी और बाय चांस फैंगलैंग इसी रास्ते से निकल रहा था और उसने जायोकी को देख लिया किसी और के साथ खाना खाते हुए, जबकि वो फैंगलैंग के साथ नहीं गई थी। जायोकी उसका कॉल उठाती है और फिर बोलती है कि ठीक है मैं वापस आती हूँ। जिंगशी पूछता भी है कि सारी चीजें ठीक तो है ना, क्या तुम्हें तुम्हारे बॉस के साथ जाना जरूरी है? और जायोकी बिना रुके अपना सारा पार्सल वार्सल लेके वहाँ से चली जाती है। फैंगलैंग जब उसे मिलता है तो भड़क जाता है और कहता है कि जब मैंने तुम्हें कहा था मेरे साथ खाना खाने के लिए तब तुमने मना कर दिया और आखिर तुम ये पार्सल लेके क्यों आई हो? फैंगलैंग जायोकी के हाथ से वो पार्सल लेता है और वहाँ पे बैठे हुए कपल को दे देता है। जब जायोकी उसके साथ जाने के लिए मना करती है तो फैंगलैंग उसे उठाता है और जबरदस्ती गाड़ी के अंदर डाल देता है। जिसके बाद सीन यहाँ मिस चाय के कैफे के अंदर शिफ्ट हो जाता है। मिस चाय हमेशा से जायोकी को बहुत सारी चीजें सिखाती रहती थी कि आखिर उसे फैंगलैंग से अगर बात करना है तो उसे क्या क्या चीजें सीखनी जरूरी है। जिसके बाद में हम देखते हैं कि जो फैंगलैंग की स्टेप मॉम है वो इस कैफे के अंदर आती है क्योंकि उसे जायोकी से कुछ पर्सनल बात करनी थी। इसी चक्कर में वो पूरे के पूरे कैफे को ही बुक करा देती है और इसके बदले चाय को बहुत सारे पैसे भी देती है। अब यहाँ पे मिस चाय और शाबू कैफे के बाहर आके बैठ जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं असिस्टेंट हान भी जायोकी से ही मिलने के लिए ही आया था। फैंगलैंग की जो मॉम थी वो जायोकी से बैठती है, मिलकर बातचीत करने लगती है। जायोकी को तो ये बात पहले समझ में आ गई थी कि उसकी मॉम जरूर ये बोलने आई होगी कि फैंगलैंग से दूर रहो, उसके बेटे से बात बात करने की जरूरत नहीं है। तो जायोकी पहले ही रेडी होकर बोल देती है कि मैं आपके बेटे से दूर बिल्कुल नहीं रहूंगी, वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, हम बात करते रहेंगे। जहाँ पे फैंगलैंग की स्टेप मॉम कहती है कि मैंने कब कहा तुम्हें उसे दूर रहने के लिए, बल्कि मैं तो तुम्हें एक ऑफर देने के लिए आई हूँ, इसके अंदर एक लाख रुपए हैं, तुम्हें जितने खर्च करने हैं तुम कर लो और इसके अलावा भी ये कार्ड अनलिमिटेड है, तुम्हें बस करना यही है कि हर वक्त तुम्हें फैंगलैंग के साथ ही रहना है और वो जो भी चीजें करता है वो सारी चीजें तुम्हें बताती रहनी होगी। अगर तुम ये सारी चीजें नहीं बताओगे तो तुम्हें आगे की चीजें भी नहीं मिल पाएगी। अब ये सारा कन्वर्सेशन करते हुए जो असिस्टेंट हान था वो देख लेता है और उसे लगता है कि जायोकी तो फैंगलैंग की स्टेप मॉम से मिली हुई है, जरूर इनके बीच कोई ना कोई तो बातचीत चल रही है और ऑफिस के अंदर जितनी भी चीजें होती है इसका मतलब है कि जायोकी सारी चीजें लीक कर रही है। जबकि यहाँ पे जायोकी पहले तो इस कार्ड को लेने से मनी मन मना करती है, लेकिन बाद में वो सोचती है कि अगर फ्री के अंदर उसे पैसे मिल रहे हैं तो आखिर इसमें बुराई ही क्या है। तो इसी के कारण वो फैंगलैंग की मॉम से उस कार्ड को ले लेती है, जिसके बाद अब असिस्टेंट हान यहाँ पे भागा भागा आता है और फैंगलैंग को सारी चीजें बता देता है। फैंगलैंग को एक बार के लिए तो बिलीव ही नहीं होता कि जायोकी आखिर ऐसा कैसे कर सकती है। इसी के कारण वो तय कर लेता है कि आज के बाद जायोकी को किसी भी ऑफिशियल मीटिंग के अंदर नहीं रखा जाएगा। इवन असिस्टेंट हान को भी बिलीव नहीं होता कि आखिर जायोकी ऐसे कैसे कर सकती है। जिसके बाद में अब फैंगलैंग यहाँ पे अपने डॉक्टर से मिलने के लिए जाता है और उसे सारी की सारी बात बताता है कि अब आखिर मुझे क्या करना चाहिए। जहाँ पे उसका डॉक्टर कहता है कि देखो ये चीजें सेंसिटिव तो है, लेकिन तुम्हें इन चीजों पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। कैसा हो कि अगर उसके बिहेवियर को तुम चेक करो, अगर उसके पास इतने पैसे आए होंगे तो वो जरूर शॉपिंग वॉपिंग जाएगी, बहुत सारे पैसे खर्च करेगी, तुम इन चीजों को नोटिस करते रहो। जिसके बाद सीन जायोकी के ऊपर ही शिफ्ट होता है, जो कि मिस चाय और शाबू दोनों को ये लेके शॉपिंग करने चल जाती है। ये इन दोनों को भर भर के शॉपिंग करवाती है क्योंकि पैसे तो ऑब्वियस सी बात है फैंगलैंग की स्टेप मॉम के लगने थे, इसी के कारण वो बहुत सारी चीजें खरीदवा देती है। लेकिन जब खुद के ऊपर बारी आती है तो वो एक एक्सपेंसिव ड्रेस पसंद तो करती है लेकिन खरीदती नहीं है क्योंकि वो हद से ज्यादा एक्सपेंसिव थी। वो उसमें सौ तरह की बुराई निकाल देती है और आखिर के अंदर सिर्फ इन दोनों के ऊपर ही खर्चा करती है। शाम को जब ये सब घर आते हैं तो फैंगलैंग देखता है कि सच में जायोकी ने आज बहुत सारी शॉपिंग करी है, यानी कि असिस्टेंट हान की बात बिल्कुल सच थी कि जायोकी ने उसकी माँ से पैसे लिए हैं सिर्फ उसके बारे में सारी चीजें बताने के लिए। जायोकी भागती हुई आती है और फैंगलैंग को एक हेयरबैंड पहनाती है, लेकिन फैंगलैंग भड़क जाता है और उसे दूर धक्का दे देता है। जायोकी को समझ ही नहीं आता कि आखिर फैंगलैंग ने उसके साथ ऐसा क्यों किया। तो मिस चाय बताती है कि तुमने इतनी सारी शॉपिंग करी और उसके लिए इतना छोटा सा गिफ्ट लेकर आई, इसी के कारण उसे गुस्सा आया होगा, तुम उसे रात के डिनर पे बुलाओ। जिसके बाद में यहाँ फैंगलैंग ये सारी बातें अपने डॉक्टर और असिस्टेंट हान को भी बता रहा था कि उनकी बातें सच निकली है, जायोकी ने बहुत सारी शॉपिंग करी है। लेकिन इसी वक्त जायोकी का मैसेज आता है फैंगलैंग को रात के डिनर पे इन्वाइट करने के लिए। फैंगलैंग यहाँ पे अपने डॉक्टर को कहता है कि तुम्हें उससे मिलना ही था ना, तो फिर ये बिल्कुल सही वक्त है, तुम आ जाओ शाम को। यहाँ पे अब सारे लोग मिलकर एक साथ में डिनर की प्लानिंग कर रहे थे। इस वक्त जायोकी के कैफे के अंदर जियांगशी आता है। जायोकी को न जाने कहाँ से ढूंढता हुआ, लेकिन जायोकी उसे कह देती है कि इस वक्त कैफे बंद हो गया है, लेकिन फिर भी वो जियांगशी को कुछ कैंस तो दे ही देती है और उसे बस यहाँ से जाने के लिए कहती है। ये चीज मिस चाय भी देखती है और जायोकी से पूछती है कि आखिर ये कौन था। जायोकी कहती है कि हाँ ये मेरा क्लाइंट है, लेकिन इसका मुझसे कोई लेना देना नहीं है। जिसके बाद अब ये सब मिलकर वापस से डिनर की प्रिपरेशन करने लग जाते हैं। शाबू के साथ यहाँ पे ली भी था। अब जैसे यहाँ पे फैंगलैंग और उसके साथ में उसका डॉक्टर आता है तो जो मिस चाय थी वो बिल्कुल पागल हो जाती है और भागती हुई आती है और जाके सीधा डॉक्टर के गले लग जाती है, उनसे चिपक पड़ती है, जोर जोर से बोलने लगती है कि तुम तो मेरे एक्स बॉयफ्रेंड हो जो कि पांच साल पहले मुझे छोड़ के चले गए थे। फैंगलैंग और जायो की सब उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि ये डॉक्टर यहाँ के नहीं है बल्कि बाहर के हैं और ये तुम्हारी बॉयफ्रेंड हो ही नहीं सकते। यहाँ पे जो मिस चाय थी वो बहुत कोशिश करती है कि कुछ भी करके वो डॉक्टर को साबित कर दे कि वो उसका एक्स बॉयफ्रेंड ही है, ताकि वो उसे बस चिपक जाए। लेकिन जब बाद में उसे पता चलता है कि कोई भी उसकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है तो मिस चाय बस नौटंकी करके रो धो के अंदर चली जाती है और कहती है कि हो सकता है कि मुझे कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई हो, तुम बस बिल्कुल मेरे बॉयफ्रेंड के जैसे ही लगते हो। मिस चाय के अंदर जाने के बाद बेचारा डॉक्टर जो कि बहुत ज्यादा डरा हुआ तो फैंगलैंग को कहता है कि आखिर हो क्या गया है इस लेडी को। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि ऐसा बिहेव तो इसने आज तक नहीं किया है, आखिर इसने आज ऐसा क्यों किया ये तो मुझे भी नहीं पता, लेकिन क्या तुमने जायोकी को देखा? जहाँ पे डॉक्टर कहता है कि हाँ मैंने जायोकी को देखा, लेकिन उसका बिहेवियर बिल्कुल नॉर्मल लग रहा है, अगर वो कुछ झूठ बोल रही होती है, चोरी कर रही होती तो किसी।
किसी से नजरें नहीं मिलाती। यहाँ पे जायो की भागते हुए मिस चाय के पास आती है, लेकिन पता चलता है ये तो सारा का सारा मिस चाय का नाटक था, सिर्फ और सिर्फ एक अमीर लड़के को फंसाने का। और अब वो जायोकी को कहती है कि तुम्हें बस कुछ भी करके मेरे पास उस डॉक्टर को बैठने देना है और तुम फैंगलैंग के पास बैठ जाना, हम दोनों का ही काम हो जाएगा। जायोकी भी कहती है कि हाँ हाँ ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं कोशिश करूंगी कि उसे तुम्हारे पास ही बैठने दूं। अब जब ये सब बाहर जाते हैं तो गलती से सबसे पहले फैंगली आके बैठ जाता है जहाँ पे उसे बिल्कुल नहीं बैठना चाहिए था। जिसके बाद अब जायोकी कुछ न कुछ तिकड़म लगाती है और उसके बाद मिस चाय को डॉक्टर के पास बिठाई देती है, लेकिन खुद फैंगलैंग के पास नहीं बैठ पाती। लेकिन ये चीज फैंगलैंग नोटिस कर लेता है और कैसे तैसे करके जायोकी को अपने पास बैठने देता है। यहाँ पे फैंगलैंग और जो डॉक्टर था वो फुल रेडी बैठे थे अच्छा खासा खाना खाने के लिए, लेकिन गलती से जायोकी यहाँ पे सी फूड ले आती है तो ये दोनों एक दूसरे की शक्ल देखते रह जाते हैं कि आखिर इन्हें खाने के लिए अच्छी चीज नहीं मिली। इसी के कारण फैंगलैंग गुस्सा होकर अंदर चला जाता है कि मैं कुछ वाइन वगैरह लेने के लिए जाता हूँ। जायोकी भी पीछे पीछे जाती है बात करने के लिए और जो वो फैंगलैंग के लिए गिफ्ट लेकर आई थी वो उसे पहना देती है एक हेयरबैंड। तो फैंगलैंग गुस्सा करता है। तब जाके जायोकी यहाँ पे सारी सच्चाई बता देती है कि कैसे फैंगलैंग की माँ ने उसे कुछ ऑफर किया था कि वो फैंगलैंग के बारे में सारी की सारी सच्चाई उसे बता दे। जायोकी भी बिल्कुल वैसा ही कर रही है। फैंगलैंग ने क्या खाया क्या पिया वो हर चीज बता रही है, क्योंकि आखिर उसने पैसे तो लिए हैं, लेकिन वो कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं दे रही है। इसी के साथ में वो बचे हुए पैसों को भी फैंगलैंग को वापस लौटा देती है कि इस कार्ड के अंदर अभी भी काफी सारे पैसे बचे हैं, आखिर है तो ये तुम्हारी मॉम के ही। तो फैंगलैंग पूछता है कि आखिर ये सारी चीजें तुम मुझे क्यों बता रही हो? जहाँ पे जायोकी कहती है कि मुझे पहले से ही पता चल गया था कि उनके इंटेंशंस गलत है और मैं कभी भी तुम्हें तो बिट्रे नहीं कर सकती, इसी के कारण मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया और अब हमें बाहर चलना चाहिए, सबके साथ में वाइन पीनी चाहिए। जहाँ पे फैंगलैंग अब जाके कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड हुआ था क्योंकि उसे सारी चीजें पता चल गई थी। यहाँ फैंगलैंग मुस्कुराता हुआ जा ही रहा था, तभी यहाँ पे मिस चाय देख लेती है उसे, तो ये दोनों ही डर जाते एकदम से। तब यहाँ पे मिस चाय बताती है कि जायो की बहुत ही अच्छी लड़की है, आज हम सब ने शॉपिंग करी लेकिन उसने बिल्कुल भी शॉपिंग नहीं करी, उसने सारा खर्चा हम पे किया। तुम्हारी माँ ने कहा था कि वो तुम पे ध्यान रखे, लेकिन तो भी उसने तुम्हें धोखा नहीं दिया, तुम उसे कभी भी डिच मत करना, हमेशा उसके ऊपर बिलीव करते रहना, ऐसी लड़कियां हर किसी को नहीं मिलती है। जिसके बाद अब ये सारे बाहर आ जाते हैं, ड्रिंक व्रिंक करने लगते हैं। शाबू इस ड्रिंक को स्कैन भी करती है कि क्या उसकी बॉडी इस चीज को एक्सेप्ट करेगी भी या नहीं करेगी, लेकिन शाबू को सारी चीजें ठीक लगती है और वो ये ड्रिंक कर लेती है। यहाँ पे ली को सी फूड खाना था, इसी के कारण वो झगड़ के सारा का सारा खाना खुद खाने लगता है। फैंगलैंग ये चीज देखता है और जायोकी के लिए पीसेस अलग से ही निकाल देता है। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगलैंग की स्टेप मॉम के ऊपर शिफ्ट हो जाती है, जो कि खुद के भाई के पास आके बैठती है और कहती है कि मैंने उस पागल लड़की को एक लाख रुपए दिए थे, कार्ड के अंदर और भी काफी सारी चीजें थी, लेकिन उस लड़की ने मुझे क्या बताया है कि आखिर फैंगलैंग क्या पहनता है, क्या खाता है, उसे स्पाइसी फूड पसंद है या नहीं है, ये सारी चीजें तो मुझे भी पता है। वो लड़की बिल्कुल भी ठीक से काम नहीं कर रही है। तो अंकल कैंग कहते हैं कि वो लड़की बहुत ज्यादा इनोसेंट है, हो सकता है कि वो यही सारी चीजें जानती हो और वो यही सारी चीजें तुम्हें बता रही हो, इसके अलावा तो मुझे भी कुछ नहीं पता। कोई बात नहीं, तुम उस पर गुस्सा मत करो, वो चीजें सीख जाएगी। फैंगलैंग की माँ तो भड़क जाती है और वहां से चली जाती है। हम देखते हैं कि जो अंकल कैंग है वो अभी भी बिल्कुल बच्चों के जैसा ही बिहेव करते हैं। जो बच्चे जिस बॉटल से पानी पीते हैं अंकल कैंग भी उसी बॉटल से पानी पिया करते हैं। जिसके बाद सीन यहाँ फैंगलैंग और जायोकी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। रात हो गई थी, ये दोनों एक साथ बैठे थे और जायोकी बताने लगती है कि आखिर उसने उसकी मॉम को क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी है। इस बात से फैंगलैंग बड़ा खुश हो जाता है कि आखिर जायोकी उसे बिल्कुल भी बिट्रे नहीं कर रही है। जायोकी यहाँ से चली जाती है और तब यहाँ पे डॉक्टर आके बैठता है और डॉक्टर फैंगलैंग से बात करता है कि मुझे तो ये लड़की ह्यूमन लगती ही नहीं है, आखिर लड़की इतनी प्योर कैसे हो सकती है, जैसी ये बाहर से है वैसी ही अंदर से है, ये झूठ बिल्कुल नहीं बोलती, बल्कि मुझे तो लगता है ये तुमसे प्यार करती है, लेकिन ऐसा दिखाना चाहती है कि तुम आगे होके से बात करो, लेकिन ये सारी चीजें तुम पे डिपेंड करती है, अगर तुम इसे पसंद करते हो तो ही चीजें आगे बढ़ पाएगी, अगर तुम पसंद करते ही नहीं हो तो चीजें फिर यहीं पे रोक दो। मिस चाई ने भी मुझे बताया है कि जायोकी तुम्हें बहुत टाइम से पसंद करती है, लेकिन बस वो बोल नहीं पा रही है। यहाँ पे शाबू अब काम अकेली कर रही थी, इसी के कारण जायोकी भी उसकी हेल्प कराने के लिए आ जाती है। तब जायोकी को पता चलता है कि शाबू का जो सिस्टम है वो धीरे धीरे करके खराब होता जा रहा है, इसी के कारण वो शाबू को उठाती है और उसके बाद में सीधा चलने के लिए कहती है। शाबू आगे जाता है तब तक फैंगली को भी होश आ जाता है और फैंगली उसे संभालने के लिए निकल जाता है। अब यहाँ पे फैंगलैंग जो था वो जायोकी के पास में वापस आता है और उसके साथ में और ज्यादा टाइम स्पेंड करना चाहता था, इसी के कारण वो जायोकी को कहता है कि चलो हम सेलिब्रेट करने के लिए मॉल में चलते हैं। तो जायोकी कहती है इस टाइम पे कौन सा मॉल खुला होगा, जिसके बाद वो जायोकी को लेके मॉल में चला ही जाता है जहाँ हर तरफ बिल्कुल अंधेरा था। लेकिन जैसे ही फैंगलैंग दो क्लैप करता है तो पूरा का पूरा मॉल जगमगा जाता है। जायोकी को तो ये सब कुछ बिल्कुल मैजिकल लगता है कि आखिर इतनी रात को भी फैंगलैंग ने उस पूरे मॉल को स्टार्ट करवा दिया। और इसी के साथ गाइज ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए tata. My girlfriend is an alien के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि फैंगलैंग को एक बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी कि कहीं ना कहीं जायोकी उसकी मॉम के साथ मिलके कुछ प्लानिंग वगैरह कर रही है, लेकिन जायोकी के समझाने पे फैंगलैंग को सारी चीजें क्लियर हो गई थी, जिसके बाद ये दोनों ही अपना एक साथ टाइम स्पेंड करने के लिए एक मॉल के अंदर आ जाते हैं। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर टेन की शुरुआत होती है, जहाँ पे हम देखते हैं कि फैंगलैंग जायोकी को अपने साथ एक मॉल में लेकर आता है, जो कि इस वक्त इतनी आधी रात में बंद था, लेकिन फैंगलैंग की क्लैपिंग करते ही पूरा मॉल जगमगा जाता है, सारी लाइट्स स्टार्ट हो जाती है। शॉप्स वगैरह ज्यादा ओपन नहीं थी, लेकिन फैंगलैंग को जायोकी को एक ही शॉप पे लेके जाना था जहाँ पे जायोकी ने जो सबसे एक्सपेंसिव वाली ड्रेस थी उसे नहीं खरीदा था। जायोकी इन चीजों को देख के बड़ी खुश हो रही थी। फैंगलैंग बताता है कि उसके पास बहुत सारे पैसे हैं, फ्यूचर ग्रुप का यानी कि जिस कंपनी को वो खुद ओन करता है ये मॉल भी उसी कंपनी के अंदर ही आता है और जायोकी को जो चाहिए वो ये सारी चीजें ले सकती है। जायोकी वहाँ से कुछ कपड़े वगैरह खरीदती है। फैंगलैंग इन सारी चीजों को देख के बड़ा खुश हो रहा था। जिसके बाद में सीन यहाँ शाबू और फैंगली के ऊपर शिफ्ट होता है। यहाँ फैंगली ने हद से ज्यादा ड्रिंक कर ली थी और शाबू का तो पहले से शॉर्ट सर्किट था। ये दोनों ही उल्टी सीधी हरकतें करने लगते हैं, जहाँ पे फैंगली को न जाने क्यों बस स्टार्स पसंद आ रहे थे, तो वो कहता है कि मैं अच्छे से स्टार्स नहीं बना पा रहा। अब शाबू के पास तो मैजिक था, इसी के कारण वो फैंगली का नेम एक अच्छे से ब्राइट वाले ग्लिटर के अंदर लिखने लगती है। फैंगली बस नशे के अंदर था, इसी के कारण उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि ये सारी चीजें रियल है या फिर फेक है। उसके हाथों से निकले हुए स्पार्कल को देख के फैंगली बस एंजॉय कर रहा था। उसके बाद वो खड़ा हो जाता है और शाबू को कहने लगता है कि देखो मुझे पता चल गया है कि तुम कौन हो, तुम नॉर्मल गर्ल हो ही नहीं, तुम बहुत ज्यादा ऑर्डिनरी हो। पहले तो शाबू डर जाती है कि कहीं फैंगली को सारी सच्चाई पता तो नहीं चल गई, लेकिन बाद में जब फैंगली इस तरीके से बातें करता है कि तुम सबसे बेस्ट हो, तुम्हें दुनिया की हर एक चीज आती है, तुम बहुत अच्छी लड़की हो, तब जाके शाबू थोड़ा रिलैक्स होती है कि बस फैंगली नशे के अंदर है इसलिए उल्टी सीधी बातें कर रहा है। कुछ ही देर के अंदर इन्हें पता चलता है कि एक लेडी इनकी तरफ बढ़ती हुई आ रही है जो कि बिल्कुल फैंगली की मॉम के जैसे दिखती है। फैंगली को लगता है कि ये उसकी मॉम के जैसे दिखने वाली कोई लेडी होगी, उसकी मॉम नहीं हो सकती है। शाबू को भी पहले लगता है कि वो नहीं होगी, लेकिन जैसे शाबू उस लेडी को स्कैन करती है तो दोनों के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि ये सच में फैंगली की मॉम ही थी और उन्होंने फैंगली को शाबू के साथ देख लिया था। अब फैंगली कवर करने के लिए तो यही बोलता है कि सरप्राइज मॉम, मैं तो आपको सरप्राइज देने आया हूँ, लेकिन जो फैंगली की मॉम थी बहुत ज्यादा भड़की हुई थी, वो फैंगली को अपने साथ लेके जाने लगती है। तो शाबू रोक लेती है और कहती है कि आप इसे ऐसे कैसे लेके जा सकती है, ये अडल्ट है, अपने डिसीजन खुद ले सकता है। तो फैंगली की मॉम कहती है कि मैं इसकी माँ हूँ और तुम कौन होती हो मुझे रोकने वाली, तुम्हें जितने पैसे चाहिए तुम पैसे लो और निकलो यहाँ से। लेकिन शाबू थी कि फैंगली को जाने ही नहीं देती। यहाँ पे फैंगली भी समझाने लगता है कि मैं आपको सब कुछ समझाने वाला था, मैं आपको बताने वाला था, मैं तो जस्ट अभी आया हूँ। लेकिन फैंगली की माँ जो थी वो बिल्कुल नहीं सुनती और फैंगली को जबरदस्ती लेके जाने लगती है। शाबू बहुत कोशिश करती है रोकने की, लेकिन फिर भी फैंगली की माँ बस उसे एक चेकबुक पकड़ा के वहां से चली जाती है और जाने से पहले वो चेकबुक भी छीन लेती है। यहाँ हम देखते हैं कि जायोकी और फैंगलैंग उस मॉल से थोड़ी बहुत शॉपिंग करके निकल ही रहे थे और तभी जायोकी के पास में कॉल आता है कि फैंगली को उसकी माँ अपने साथ ले गई है। ये बात जब फैंगलैंग को पता चलती है तो उसे लगता है कि घर पे जरूर आज कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुई होगी, क्योंकि फैंगलैंग को तो सारी बात पता थी। इसी के कारण वो जायोकी को कहता है कि तुम अपने घर जाओ, मुझे घर पे जाना पड़ेगा, चीजें देखनी पड़ेगी। उसके बाद में यहाँ पे जो फैंगली की माँ थी वो पहले ही उसके हस्बैंड को बुरी तरीके से भड़का चुकी थी कि फैंगली ये सारी चीजें इन्फ्लुएंस होकर फैंगलैंग के कारण कर रहा है, वो बिजनेस नहीं कर रहा बल्कि अपने भाई के कहने पे यहाँ आ गया है। अब तक यहाँ पे फैंगलैंग आ गया था और वो खुद भी यही कहता है कि फैंगली एक बड़ा लड़का है, उसे खुद के डिसीजन खुद लेने पड़ेंगे। जहाँ पे फैंगली की मॉम कहती है कि फैंगली अभी बच्चा है, वो इतना बड़ा भी नहीं है कि खुद के डिसीजन खुद ले सके, वो तुम्हारे पास आ गया तो तुम क्या एक बार बताना भी जरूरी नहीं समझते कि वो यहाँ पे आ गया है, तुम हमेशा से उसे जेलस हो, आखिर चाहते क्या हो तुम उस लड़के के साथ में। यानी कि इनके घर का माहौल काफी ज्यादा गर्मा गर्मी हो जाता है। फैंगलैंग और फैंगलैंग के फादर के बीच में बिल्कुल भी नहीं बनती थी, ये बात तो बहुत साफ थी गाइस। ये चीज हमने फर्स्ट सीजन के अंदर भी देखी थी, लेकिन ये कहानी तो पहले से दो साल पहले चल रही है दो हजार अठारह की, तो उस समय का भी सीन दिखाया जाता है। यहाँ फैंगलैंग अपने फादर को कहता है कि आप तो इन चीजों के बारे में बोलिए ही मत, आखिर ये कंपनी क्यों स्टार्ट हुई थी, क्या चल रहा है इस कंपनी के अंदर, कौन से डिपार्टमेंट से, आपको इनके बारे में कुछ भी नहीं पता। यहाँ पे फैंगली की माँ ने फैंगलैंग के फादर को बहुत उल्टी सीधी चीजें भड़का दी थी कि फैंगलैंग बस फालतू फालतू के खर्चे किए जा रहा है, कोई अच्छा डिपार्टमेंट स्टैब्लिश नहीं कर रहा है। तो यही बात वो फैंगलैंग को भी कहता है। जहाँ पे फैंगलैंग कहता है कि आपको याद भी है कि हमने आखिर ये ब्यूटी डिपार्टमेंट क्यों स्टार्ट किया था, फ्रेग्रेंस क्यों स्टार्ट करे थे, क्या आपको ये भी ध्यान है कि कल का दिन कौन सा है? असल के अंदर कल का दिन फैंगलैंग की माँ की डेथ एनिवर्सरी थी, जहाँ पे फैंगलैंग का फादर बस सोचता ही रह जाता है कि आखिर उसे उसका बेटा क्या कहकर चला गया। यहाँ दूसरी तरफ जायो की फैंगलैंग को ढूंढ रही थी क्योंकि वो घर का डोरबेल बजाती है लेकिन फैंगलैंग दरवाजा नहीं खोलता, तो वो हान को कॉल करती है और पूछती है कि आखिर फैंगलैंग कहाँ पर है, तुम्हें पता है क्या? तो यहाँ पे हान कहता है कि आज फैंगलैंग की माँ की डेथ एनिवर्सरी है और इस दिन वो किसी से भी नहीं मिलते, बिल्कुल अकेले ही रहते हैं। तो जायो की कहती है और रिक्वेस्ट करती है कि तुम प्लीज मुझे बता दो कि आखिर वो है कहाँ पर। सीन जिसके बाद में फैंगलैंग के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, वो एक अम्यूजमेंट पार्क के अंदर बैठा था एक बुके लेकर, वहां बस वो अपनी मॉम को याद कर रहा था, काफी ज्यादा अकेला फील हो रहा था उसे। इसी वक्त यहाँ पे जायोकी आ जाती है, वो फैंगलैंग को बहुत दूर से देख रही थी। उसका जायोकी की हिम्मत नहीं करती कि वो फैंगलैंग के पास जाए, उसके पास बैठे, कुछ बात करे। इसी के कारण वो सोचती है कि कुछ ना कुछ फनी करना चाहिए ताकि फैंगलैंग का मन लग जाए। वो एक आयरन मैन की शील्ड के पास में जाती है और उसकी कॉस्ट्यूम को पहनने वाली थी, लेकिन वो जैसे ही पलटती है तो देखती है कि फैंगलैंग तो यहाँ पे है ही नहीं और दूसरी तरफ से फैंगलैंग उसके सामने ही आ जाता है। वो जायोकी को कहता है कि तुम आखिर यहाँ पे कैसे आई? जायोकी कहती है कि मुझे पता चला कि तुम आज के दिन बिल्कुल अकेले रहते हो और तुम बहुत ज्यादा उदास थे, इसी के कारण मैं तुम्हारे पास आ गई। फैंगलैंग पहले तो जायोकी को यहाँ से जाने के लिए कहता है और कहता है कि नहीं, मुझे किसी के साथ आज के दिन में नहीं रहना। जहाँ पे जायोकी कहती है कि तुम इतने उदास मत हो, मैं तुम्हारे साथ में हूँ, देखो अब हम यहाँ पे आ गए हैं तो हमें अम्यूजमेंट पार्क में एंजॉय करना चाहिए। लेकिन ये वो टाइम आ गया था जब इस पार्क को बंद होना था। तो जायोकी कहती है बस एक मिनट के लिए रुको, और उसके बाद वो फैंगलैंग को वापस से पार्क के अंदर ही ले आती है क्योंकि उसने वहाँ पे बात कर ली थी थोड़ी देर और इसे चालू रहने की उसने बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट करी होगी, जिसके बाद वो फैंगलैंग को लाती है और इस अम्यूजमेंट पार्क के अलग अलग राइड्स करवाने लगती है। वो कहीं ना कहीं उसका ध्यान डिस्ट्रैक्ट करना चाहती थी। फैंगलैंग भी बताता है कि वो उसकी माँ के साथ में यहाँ पे आया करता था, लेकिन उसके बाद से वो बिल्कुल अकेला पड़ गया। जायो की उसे ऐसे हंसते हुए देखकर कहती है कि तुम्हें हमेशा ऐसे ही हंसते रहना चाहिए। इनके बीच में कुछ कुछ क्लोज मूवमेंट भी आते हैं, जिसके बाद ये दोनों ही हॉर्सेस के ऊपर बैठ जाते हैं और वो वाली राइड स्टार्ट हो जाती है। फैंगलैंग बहुत उदास हो जाता है और खुद की माँ के बारे में बताने लगता है कि उसकी माँ उसके साथ में रहा करती थी, वो अपनी माँ को पीछे से पकड़ने की कोशिश किया करता था, उनके साथ बैठा करता था, हर साल वो अपनी बेटी को यहाँ पे लाया करती थी। जिसके बाद में जायो की एकदम से पास्ट के अंदर चली जाती है, जहाँ पे वो शाबू के साथ बैठ के बुक पढ़ रही थी ह्यूमन इमोशन के बारे में कि जो इंसान है वो अपनी माँ से जन्म लेता है, इसी के कारण अगर इंसान का सबसे ज्यादा अटैचमेंट होता है तो वो अपनी माँ के साथ होता है और उसे कोई भी रिप्लेस नहीं कर पाता। जिसके बाद जायो की इसी थॉट को सोच के फैंगलैंग को कहती है कि मैं तुम्हारी माँ की जगह तो नहीं ले सकती, वो सबसे स्पेशल रही होंगी, लेकिन मैं तुम्हें ये जरूर कह सकती हूँ कि कोई तुम्हें छोड़ के नहीं जाएगा, सब तुम्हें बहुत प्यार करते हैं, तुम बस ऐसे खुश रहो और सोचो कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। ये सारी चीजें सुन के फैंगलैंग बड़ा अच्छा फील करता है। जायोकी अब उसके पास आके बैठ जाती है। फैंगलैंग को समझ नहीं आता कि आखिर वो इतना पास कैसे आ गई, क्योंकि जायोकी के पास तो मैजिक था। इसके बाद जायोकी खुद के हाथ फैला के उड़ने लगती है। फैंगलैंग भी इन सारी चीजों को एंजॉय करने लगता है। जिसके बाद इन दोनों ने हद से ज्यादा ड्रिंक कर ली थी। दोनों आलतू फालतू की बातें कर रहे थे और रोड के ऊपर बस जाके बैठ जाते हैं और इमेजिन करने लगते हैं कि आखिर इन्हें अब और क्या क्या करना चाहिए, क्योंकि इनके सामने एक इमेजिनरी वाली स्टोर थी जहाँ पे आप अलग अलग तरीके के कॉस्ट्यूम पहन सकते थे और इमेजिन कर सकते थे कि आप कहाँ पर है। ये फर्स्ट रोल के अंदर तो सीधा टाइटैनिक में पहुंच जाते हैं, जहाँ पे दोनों ने अजीब ही तरीके का ड्रेसअप कर रखा था। जायो की तो बिल्कुल भी सूट नहीं कर रही थी इतने गंदे बालों में, लेकिन फिर भी ठीक है। वो दोनों ही शिप के ऊपर खड़े थे। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है, दोनों रोबोट्स बन जाते हैं और वहाँ पे रोबोट वाला थोड़ा डांस करते हैं, एक दूसरे के क्लोज आते हैं। बारिश का टाइम था, फैंगलैंग छाता लेकर आता है जायोकी को ढकने के लिए, लेकिन फिर बेचारे फैंगलैंग के ऊपर ही बारिश गिर जाती है और बिजली गिरने से उसका अम्ब्रेला पूरा जल जाता है। और तीसरे रोल के अंदर ये दोनों ही बिल्कुल प्रॉपर चाइनीज वाले एक ड्रामा के अंदर पहुंच जाते हैं, जहाँ पे दोनों ही समुराई जैसे लग रहे थे। दोनों एक दूसरे के क्लोज आते जा रहे थे, एक दूसरे के पास आते ऑलमोस्ट किस करने वाले थे कि तभी रियल वर्ल्ड के अंदर इनके ऊपर पिचकारी आती है। एक छोटा सा बच्चा आके बड़ा परेशान कर रहा था इन्हें और हो हो कर रहा था कि ओ माय गॉड तुम दोनों क्या कर रहे हो। जायोकी को फील होता है कि वो बस फैंगलैंग को किस करने ही वाली थी, आखिर उसे क्या हो गया है, वो तो फैंगलैंग के लिए कुछ भी फील नहीं करती। लेकिन यहाँ पे फैंगलैंग इतना ज्यादा ड्रंक था कि वो जायोकी के ऊपर ही सो जाता है। जिसके बाद अगले दिन जब फैंगलैंग की आंखें खुलती है तो वो हर जगह पिंक पिंक कलर की चीजें देखता है। उसे समझ में आता है कि वो खुद के घर में नहीं है बल्कि जायोकी के रूम में है। वो उठता है, इधर उधर चीजों को देखता है तो उसे जायोकी की ड्रेसिंग पे हर जगह खुद की और जायोकी की पिक्चर्स दिखाई देती है और काफी सारी चीजें भी लिखी हुई दिखाई देती है। वो एक पिक्चर को निकाल के पढ़ने ही वाला था, लेकिन गलती से वो पिक्चर नीचे गिर जाती है। फैंगलैंग उस पिक्चर को उठाने के चक्कर में जायोकी का टॉप भी उठा लेता है। अब तक यहाँ पे जायोकी आ गई थी और डर के मारे फटाफट से पिक्चर ले लेती है कि कहीं फैंगलैंग इन चीजों को ज्यादा न देख ले। और उसके बाद फैंगलैंग को कहती है कि बाहर चलो, नाश्ता रेडी है। फैंगलैंग को बाहर भेज के जायोकी डर जाती है कि कहीं इसके पीछे लिखे हुए नोट्स ना पढ़ लियो उसने, क्योंकि इसके पीछे तो लिखा हुआ था कि अगर वो हार्मोन्स इकट्ठे कर लेगी तो जल्दी से अपने प्लेनेट पे चली जाएगी। अच्छा हुआ कि फैंगलैंग ने वो चीजें नहीं पढ़ी। बाहर आके फैंगलैंग भी मनी मन खुश हो रहा था।
क्योंकि वो सोचता है कि जायोकी तो उसे कितने टाइम से प्यार करती है, बहुत टाइम से उसे पसंद करती है, लेकिन जरूर वो उसे बता नहीं पा रही है। लेकिन वो इस बात से बहुत खुश था कि जायोकी उसे पहले से ही प्यार करती थी। जिसके बाद अब ये सभी डाइनिंग टेबल पे आ गए थे और हंसी मजाक करके काफी सारी बातें वगैरह करने लगते हैं। यहाँ पे जो मिस चाय थी वो फैंगलैंग से पूछती है कि आखिर तुम दोनों इतना साथ रहते हो, तुम बताओ कि आखिर तुम्हें जायोकी कैसी लगती है। जहाँ पे फैंगलैंग बताने लगता है कि जायोकी तो बड़ी शैतान लड़की है, एक तरीके से वाइल्ड स्पिरिट है, बहुत ज्यादा मस्ती करती है, लेकिन इसी के साथ में थोड़ी सी स्टबन भी है। जायोकी की यहाँ पे तारीफ नहीं हो रही थी बल्कि थोड़ी बहुत इंसल्ट भी हो रही थी, लेकिन फिर भी जायोकी इन चीजों को लेकर बड़ी खुश थी। मिस चाय इन चीजों को कवर करने लगती है और बताती है कि जायोकी सच में बहुत प्यारी लड़की है, वो हर एक चीजों को समझती है। इतनी ही देर में हान के पास में कॉल आता है जो कि ऑफिस से था कि इनके डिपार्टमेंट से एक नया फ्रेग्रेंस बना लिया गया है और उसकी टेस्टिंग के लिए नहीं जाना है। इसी के कारण फैंगलैंग और हान जल्दी से चले जाते हैं, जबकि जायोकी ने तो इनके लिए भर भर के ब्रेकफास्ट बनाया था, लेकिन फिर भी चाय खुश थी कि कहीं ना कहीं फैंगलैंग अब उसके साथ में नजदीकियां बढ़ा रहा है। अब ये सब एक साथ बैठ के खाना खाने लगते हैं और मिस चाय हमेशा की तरह जायोकी को अलग अलग तरीके के नुस्खे बताने लगती है। यहाँ पे फैंगलैंग और हान अपने ऑफिस के अंदर पहुंच गए थे और जो नया प्रोडक्ट इनका बना था उसे टेस्ट करने लगते हैं। प्रोडक्ट सबको पसंद आता है, उसकी स्मेल अच्छी लगती है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा फील हो रहा था कि अभी भी कुछ तो ऐसा है जो कि मिसिंग है। फैंगलैंग भी उसे स्मेल करता है और कहता है कि अब तक का मेरा सबसे बेस्ट प्रोडक्ट होने वाला है, तो मुझे लग रहा है कि हमें इस पे थोड़ी सी और research करनी चाहिए और कुछ तो ऐसी चीज है जो कि मिसिंग है, कोशिश करो इसे पूरा करने की। जिसके बाद हम देखते हैं कि जो अंकल कैंग है वो हर वक्त इधर उधर घुमा करते हैं और बस कोशिश किया करते थे हान के मुंह से कोई तो चीज निकलने की कि जैसे उसके मुंह से कोई चीज निकले तो वो कुछ ना कुछ चीजें लीक कर दे। लेकिन हान कहता है कि इस बार मैं कोई गलती नहीं करूंगा, आप हर बार ऐसा ही करते हैं और इस बार कोशिश हो तो आप अपना काम ही करिए। जिसके बाद में सीन यहाँ फैंगली के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। फैंगली से मिलने के लिए उसकी माँ आती है और खाने पीने के लिए ब्रेकफास्ट वगैरह भी लाती है, लेकिन फैंगली कहता है कि मुझे खाना नहीं खाना, मैं भूख हड़ताल पे हूँ, आप मुझे यहाँ से जाने दीजिए। जबकि फैंगली की माँ का कहना था कि मैं तुझे जाने तो दूंगी लेकिन तुझे बिल्कुल यूएसए जाना पड़ेगा, अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर और यहाँ पे आके जो ये इतनी बड़ी कंपनी तुझे मिली है ना खैरात में, उसे ज्वाइन कर। इतनी बड़ी कंपनी हर किसी को नहीं मिलती है और तुम बैठे हो अपना सपना लेके पेंटिंग का, इन चीजों में कोई फ्यूचर नहीं है। लेकिन फैंगली था कि उसे इन चीजों से कोई मतलब नहीं था, उसे तो चाहिए था कि बस वो पेंटिंग करे, शांति से अपनी लाइफ जिए, उसे इस पैसे वैसे से कोई लेना देना नहीं था। फैंगली की माँ कहती है कि आखिर तुम्हारा वो भाई तुम्हें क्या क्या चीजें भड़का देता है, तुम्हें खुद को भी नहीं पता, उठ के बैठो मेरे सामने। लेकिन फैंगली कहता है कि नहीं मैं बिल्कुल नहीं उठूंगा, मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मैंने इतने दिनों से कुछ भी नहीं खाया और अगर आपने मुझे बाहर नहीं जाने दिया तो मैं कुछ भी नहीं खाऊंगा। तो फैंगली की माँ उसकी बेडशीट हटाने की कोशिश करती है, तो फैंगली कहता है कि मैंने कपड़े नहीं पहने हैं, आप मेरी बेडशीट ऐसे नहीं हटा सकती। लेकिन फैंगली की माँ नहीं सुनती और फैंगली की पूरी की पूरी बेडशीट हटा देती है। पता चलता है कि फैंगली झूठ बोल रहा था, उसने तो भर भर के स्नैक्स छुपा रखे थे। तो फैंगली की माँ सारे स्नैक्स को उठा के अपने साथ ले जाती है और कहती है कि अब असलियत में तुम भूखे मरो। फैंगली जिसके बाद में खुद की बुक उठाता है और उसके अंदर उसने शाबू की पिक्चर बनाई थी, ड्रॉइंग करी थी। इतनी ही देर में दरवाजे पे वो देखता है कि सच में शाबू आ गई उससे मिलने के लिए, न जाने कैसे इतनी ऊंची बैल्कनी को पार करते हुए घर तक वो पहुंच गई है। फैंगली उसे देख के बहुत इमोशनल हो रहा था। जिसके बाद शाबू कहती है कि देखो मैं तुम्हारे लिए क्या क्या चीजें लाई। शाबू बैग भर के उसके लिए स्नैक्स लाई थी।
फैंगली बहुत अच्छा फील कर रहा था, लेकिन रो भी रहा था। तो शाबू कहती है तुम्हें हुआ क्या है? तो फैंगली कहता है कि नहीं, मैं इस घर में सेफ तो हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे बहुत अकेलापन फील हो रहा है। शाबू कहती है तो कोई बात नहीं, मैं तुमसे मिलने के लिए रोज आऊंगी, आओ चलो मैं तुम्हें स्नैक्स वगैरह दिखाती हूँ। जिसके बाद में सीन यहाँ जायोकी के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि अब तक भी रात के अंदर काम ही कर रही थी। कहीं ना कहीं उसे भी लग रहा था कि कोई तो फ्रेग्रेंस की कमी है, इसी के कारण वो उस कमरे के अंदर जाके सारी की सारी बॉटल्स को चेक करने लगती है, सारे बॉटल्स के ढक्कन खोल देती है। वो किसी फ्रेग्रेंस को मिक्स कर ही रही थी, लेकिन गलती से उसका पैर स्लिप हो जाता है और वो गिर जाती है और एक बॉटल सीधा उसके ऊपर आके गिरती है। लेकिन जब जायोकी गिरती है तो उसके हाथ में पहनी हुई रिंग के अंदर जो हार्मोन थे वो जमीन पे गिरे हुए फ्रेग्रेंस से मिल जाते हैं और उसके अंदर से एक नया फ्रेग्रेंस बनता है। इसकी आवाज फैंगलैंग को आ जाती है और वो जायोकी को चेक करने के लिए आता है। तो हर जगह बहुत ही गजब वाला फ्रेग्रेंस उड़ रहा था। वो फ्रेग्रेंस तो ऐसा लग रहा था मानो कि बिल्कुल कंप्लीट फ्रेग्रेंस है, लेकिन आखिर वो किस बॉटल से मिलकर बना होगा। जायोकी तो डर गई थी कि उसने जो ये गड़बड़ करी है इस चक्कर में फैंगलैंग उसे डांटेगा, तो वो मना करती कि मुझे माफ कर दो, मैंने कुछ नहीं किया, मैं सब चीजें ठीक कर दूंगी। लेकिन फैंगलैंग उसे मारने के लिए नहीं आया था, बल्कि वो अपने हाथ पे उस फ्रेग्रेंस को लगाता है और जायोकी को स्मेल करवाता है कि इसे सूंघो, ये बिल्कुल अलग है, आखिर ये किस बॉटल से निकला होगा। जायोकी भी उसे स्मेल करती है और उसे समझ ही नहीं आता कि आखिर ये फ्रेग्रेंस कहाँ से आया, उसने तो सारी बॉटल्स पहले स्मेल कर ली थी। लेकिन वो जो फ्रेग्रेंस था वो इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था कि वो जायोकी को उसके पास लाने से रोक ही नहीं सका। फैंगलैंग जायोकी की बहुत ज्यादा क्लोज आ चुका था, बहुत ज्यादा। और इसी के साथ गाइस ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।